कर परमाणू मुसाइलें लडाकु जहाजों में रखी जाती हैं लेकिन जार बम इतना बड़ा था कि उसे विमान से पैराशूट के जरीए लटका कर रखा गया था 30 अक्तूबर 1961 को जार बम का टेस्ट किया गया लडाकु जहाज टोपलोव 95 ने तरीफ 10 किलोमीटर की उचाई से पैराशूट से जार बम को नुवाया जैमलिया दूइद पर गिराया ताकि विस्पोट से पहले गिराने वाला और तस्वीरे ले रहा विमान सुरक्षित दूरी तक पहुँच जाएं रूस के मताबिक दोनों विमान 50 किलोमीटर दूर ही पहुँचेते कि भेंकर विस्पोट हुआ विस्पोट इतना भेंकर था कि पूरी दुनिया दहल हुई दावा किया जाता है कि अमेरिका के लिटल बॉई परमानू बम से 3,333 गुना शक्तिशाली है रूस का जार बम रूस का जार बम अमेरिका के लिटल बॉई और फैट मैन जैसा ही है लेकिन उनसे बहुत बड़ा है और पल भर में बड़े से बड़े शहर को खाक कर सकता है जापान के हिरोशिमा शहर पर गिराए गए परमानू बम लिटिल बॉई 14 किलो टन ताकत वाला था जबकि नागसाकी पर गिराए गए फैट मैन जिसने लाखों लोगों की जान पल भर में ले ली उसकी ताकत थी 18 किलो टन वहीं अमेरिका के सबसे शक्तिशाली परमानू बम B83 की पावर 1.2 मेगा टन की है वहीं रूस के जार बम की ताकत 50 से 58 मेगा टन है यानि अमेरिका के सबसे बड़े परमानू बम से करीब 48 गुना अधिक शक्तिशाली यही वज़ा है कि रूस ने जार बम का परिक्षन आक्टिक समुदर में नुवाया जैमलिया के उपर बर्थ में गिराया था का जाता है कि रूस ने जिस इलाके में दुनिया के सबसे शक्तिशाली बम का परिक्षन किया वो इलाका धमाके के बाद पूरी तरहां से बदल गया दुनिया ने उस वक्ट जापान में परमानू बम की तबाही भी देख ली थी लेकिन रूस ने इस परिक्षन से साबित कर दिया कि दोबारा कभी परमानू युद छिड़ा तो दुनिया से मानपता का खात्मा भी हो सकता है यही वज़ा है कि परमानू युद की आशंका से अमेरिका के राश्चपती खौफ में है इसी वज़ा से बाइडन ने दुनिया को चेताया है कि पुतिन परमानू हतियार लॉंच कर सकते हैं युक्रेन युद पर बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है युक्रेन की सेना पूरी ताकत के साथ काउंटर अटाक में लगी है युक्रेन ने दावा ये किया है कि उसने अब कई इलाकों पर कबजे की रन्नीती अपना ली है इसके साथ ही रूस की सेना का कबजा भी लगतार जारी है जापूरीजिया के पास एक इलाका है जहां पर कबजा किया गया है इसके साथ ही जापूरीजिया इलाके में मिली जीत को युक्रेन बहुत बड़ी जीत करार दे रहा है जापुरीजिया इलाके में यूक्रेन को मिली जीत इसलिए भी जादा बड़ी हो जाती है क्योंकि जापुरीजिया में यूरोप का सबसे बड़ा न्यूक्लिया पावर प्लांट है और इस न्यूक्लिया पावर प्लांट पर रूस का कपसा है वही रूस ने बेलरूस में परमाणू खत्यार उतार दिया है वही नाचो रूस के परमाणू युद के काट खोजने में लगा हुआ है पुदीन का बढ़ा परमाणू फीवर नैटो कैंप में फैला फीवर पुदीन के परमाणू बुखार को तोड़ने के लिए क्या करेगा नैटो कैसे टूटेगा पुदीन का परमाणू बुखार क्या रूस के खिलाफ अमेरिका लेने वाला है नियुकेलियर एक्शन यह सवाल इसलिए खड़े हो गए हैं क्योंकि रूस ने ले लिया है सबसे बड़ा रिस्क तीसरे विश्वयुद्ध को कर दिया है फिक्स तैयारी देख पेंटागॉन हुआ परेशान विजन हुआ हैरान नैचो देशों में खल बली दुनिया परमाणू युद्ध के खौब से डरी अब मुश्किल है पुतिन को मनाना बन गया नया ठीकाना शुरू हुआ परमाणू बंपो लगाना बेलारुस पहुच गया एचम पंप परमाणू बंके नये सेंटर से ने जो हुआ बेदम क्या थीसरे वेशो युद का एपी सेंचर फेलारुस परने वाला है क्या रूस और नैटो के बीच युद बेलारुस की धर्ती पर होने वाला है क्या महीनों से परमाणू हत्यारों की धमकी देते आ रहे है पुतिन अब वाकई उन्हें चलाने के मुड में लग रहे है रूस नहीं उक्रेण के उत्तर में बेलारुस में परमाणू हत्यार उदार दिया है रूस परमाणू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ उक्रेण के पुर्म में खुद बैचा है वही उक्रेण के दक्षण में काला सागर में भी पुदिर की परमाणू पंटूविया तैना थी वही इसके उत्तरपश्रिम में पॉलेंड के पास रूस के कलिन रात में भी परमाणू हत्यार मौजूद है 1991 में सोवियत संग के पतन के बाद ऐसा पहली बार हुआ है जब रूस का परमाणू बम रूस से बाहर पहुच रहा है ऐसा पहली बार है जब दुनिया भर में सबसे अधिक परमाणू बम रखने वाले देश ने अपने बॉर्डर के बाहर परमाणू हत्यारों की तैनाती की है बेलारूस में रूस की मिसाईले तनी हुई है बेलारूस में रूस के लड़ाकों विमान गरज रहे हैं बेलारूस में रूस के टैंक दोड़ रहे हैं बेलारूस में रूस के सैनिक मोर्चा बनाकर जटे हुए हैं बेलारूस में रूसी मिसाईलों की तैनाती से नैटों में पहले से ही खलबली बची थी अब बेलारूस में रूस के परमाणू हत्यार भी फिट हो गए हैं बेला रूस में परमालू बम फिट करने के कदम को नैटो देश क्यों पुतिन का परमालू फीवर करार दे रहे हैं इसे आगे बताएंगे लेकिर रूस के पहले ये देखनी जे कि रूस की किस परमालू तयारी ने नैटो को डरा रखा है एक, दो, तीर, चार, 40 सेकंड में चार हमले, चारों दिशाओं में चार छिकाने दहले पुतिन हुए कृत, समंदर में रूस का परमालू युथ, नैजो हुआ हलकान, अमेरिका परेशान, भिटेन का मिट सकता है नामू निशान दीन में समंदर के अंदर से परमालू हमला रात के अंधेरे में समंदर से परमालू हमला ये रूस का परमालू युद्धा भ्यास है, ये नैचो को डराने का पुतिन का प्रयास है, जेलिंस्की इसे देख अताश है पाल्टिक देश रन होनी के खतरे से उदास है, आखिर रूस के इस परमालू युद्धा भ्यास में क्या खास है इसे युद्धा भ्यास को रूस अपने लड़ा को श्रमता का विस्तार करार दिया है इसे युद्धा भ्यास में रूस के उतरी बेड़े के पंडूवी रोधी युद्ध जहाजों ने हिस्सा लिया ना सिर्फ हिस्सा लिया बल्कि एक काल्पनिक दुश्मन के पंडूवियों को समंदर के अंदर ही जुवो दिया पहला हमला दूसरा हमला तीसरा हमला चौथा हमला पांचवा हमला यह हमले तो कुछ भी नहीं है रूस के युद्ध पूदों को बाता ही रूस समंदर को नियुक्लियर वार का एपी सेंटर मुटइ हमएं समंदर में परमाडू बम का जाल बिछा का रूस नैटो को निशाना बनाने की तयार है रूस ने अपनी नौसीना के चारो बेड़ों को हाई अलर्ट पर रख दिया है। रूस ने उत्री बेड़े को सुपर अलर्ट मोड में रखा है। रूस ने अलर्ट पर रख दिया है। रूस का प्रशान्त बेड़ा भी रूस के पूर्वी किनारे पर प्रशान्त महा सागर में सुपर अक्टिव है। बड़ा सवाल है कि पूरब से लेकर पश्रिम तक और उत्र से लेकर दक्षिन तक अपनी नोसेना को अलर्ट मोड मिलाकर रूस क्या संदेश देना चाहता है। खासकर उत्तर में अपने युद्धपोतों से मिसाइल बरसा कर क्या रूस अमेरिका को चेतावरी देने की कोशश में है। यही वज़य है कि प्रशान्त बेड़े के साथ साथ रूस का उत्री बेड़ा भी सूपर एक्टिव है। टेक्टिकल नुकलियर हत्यारों से लैस युद्धपोत और पंडूवियों को रूस ने आर्कटिक सागर और बाल्टिक सागर में एक साथ उतार दिया है। सीधा खत्रा नौर्वे, स्वेडन, फिल्लेंड और अमेरिका तक को है। दावा किया गया है कि रूस की नौसेना ने अपने युद्धपोत एड्मिरल गोशको को परमाणू हत्यारों से लैस करके आर्कटिक सागर में उतार दिया है। दरसल आर्कटिक शेतर की जिम्यदारी रूस के उतरी बेड़े के पास है। नौर्वे के खुफिया एजेंसी का दावा है कि रूस ने परमाणू युद्ध के सिक्रेट प्लैन को समंदर में आगे बढ़ा दिया है। नौर्वे के इंटेलिजन्स सर्विस ने अपनी सलाना खुफिया रिपोर्ट में कहा है कि रूस की नौस सेना के उतरी बेड़े में युद्ध पोतों को टेक्टिकल निूकलियर हत्यारों से लैस किया गया है। रिपोर्ट में जहाजों पर लगाए गए परमानू हत्यारों के बारे में बताया गया है। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि 30 साल में ये पहली बार है जब रूस का बेड़ा परमानू हत्यारों के साथ समंदर में उतरा है। अमेरिका और रूस की बरसो पुरानी जानी दुश्मनी को यूक्रेनी युद्ध ने नई धार दे दी है रही सही कसर फिल लेंड को नैटो में मिला कर अमेरिका ने पूरा कर दिया यही वज़ा है कि रूस ने आर्कटिक सागर के साथ साथ अमेरिका के वर्चस्वाले प्रशान्त महसागर में शक्ती प्रदर्शन पर उतर आया है रूस के प्रशान्त बेडे में 46 युद्ध पोत हैं प्रशांत बेडे में युद्धपोतों में एंटी सम्मरीन मिसाइल शिप भी है और एमफेबियस युद्धपोत भी साथ ही साथ रूस के प्रशांत बेडे में 24 से 26 बंडूबियां है प्रशांत बेडे के युद्धा भ्यास का मकसद दुश्मन के मिसाइल और हवाई हमलों से रूस को सुरक्षित करना है जिसके लिए रूस की नेवी दुश्मन के पंडूबियों को पता लगा कर उन्हें समंदर के अंदर ही तबाह करने का युद्धा भ्यास कर रही है फेडेरेशन आफ अमेरिकन साइंटिस्ट की एक हालिया रिपोर्ट बताती है के फिल्लेंड के पास मौझूद कोला प्रायवदीप में भी रूस ने पंडूबियों पर तैनाद 350 परमाडू बम लगा रखे हैं सभी परमाडू बम 150 किलो टन की ताकत के हैं यानि कोला प्रायवदीप में मौझूद रूस के एक परमाडू बम हिरोश्मा पर गिरे बम से दस गुनाधिक शक्तिशाली है फिल्लेंड के नैटों में शामिल होने के बाद अब दावा किया जा रहा है कि पुतिन ने नैटों से भिडने की पूरी तैयारी कर ली है कोला प्रायवदीप में रूस ने बड़े पैमाने पर परमाडू हत्यार जमा कर रखे हैं कोला प्रायवदीप का एक छोटा सा इलागा रूस की परमाडू मिसाइल से लाइस सम्मरिट का पावरफुल सेंटर है यहीं से आर्गटिक के गष्ट भी की जाती है रूस की ये तैयारिया बता रही है कि उक्रेइन युद्ध अभी खत भी नहीं हुआ रूस को मनमाफिक जीत भी नहीं मिली उससे पहले ही पुतिर युद्ध के कई मोची एक साथ पुलने की तैयारी में है वहाया त्रिवोगा, पुन्से, इफ्रोपुएज रूस, बेलारूस की सेना को इसकंदर बलिस्टिक मिसाइल की चेरिंग दे चुका है इस ट्रेंग का मतलब है कि बेलारूस के सेनी का पुतिन की परमालू मिसाइल को फायर करना से गए है और अब रूस का परबालू बम ही बेलारूस पहुँच गया है अब ऐसे में ओर्डर पुतिन का होगा या फिर बेलारूस के राष्टपती अलेक्सेंडर लुकाश्रेंको का ये बड़ा सवाल है लेकिन अगर मिसाइल बेलारूस में है तो इस पर लुकाशेंको के ओर्डर से कौन इंकार करेगा? आखिर दुनिया के सबसे बड़ी सुपर पावर के प्रेजडेंट यू डरे हुए है? बाइडन के सपने में किस बटन के डरावने सपने आ रहे हैं? जवाब है बाइडन को डर है कि पुतिन परमानू हत्यारों का इस्तिमाल करने वाले हैं बाइडन का कहना है कि पुतिन के परमानू हत्यारों के इस्तिमाल का खत्रा वास्तविक है परमानू यूद को लेकर पुतिन क्या सोचते हैं? यह उनकी धमकियों से साफ हो जाता है पुतिन साफ साफ शब्दों में नेटो देश को चिता चुके हैं यूकरेन को जितिनी लंबी दूरी की मिसाइले मिलेंगी रूस खत्रे को अपनी सीमा से उतना ही दूर कर देगा रूस ने यूकरेन के उत्तर में बेला रूस में परमानू हत्यार उतार दिया है रूस परमानू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ यूकरेन के पूर्व में खुद बैठा है वहीं उक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी पुतिन की पर्माणू पंडुप्या तैनात और उनके उत्तर पश्चिम में पोलेंड के पास रूस के किलिनिन ग्राथ में भी पर्माणू हत्यार मौजूद है पश्चिमी मीडिया के दावों को माने तो अमेरिका के राश्चपती बाइडन को धर सताने लगा है कि पुतिन कभी भी पर्माणू हमला कर सकते हैं इसलिए पुतिन ने पडोसी देश बेलरूस में पर्माणू हत्यारों को तैनात किया है ताकि वो आसानी से योरप के किसी भी देश पर पर्माणू हमला कर सके पुतिन का बढ़ा पर्माणू फिवर पश्चिवी मीडिया के मताबिक बाइडन को लगता है कि पुतिन की सेना हत्यारों की कमी से जूज रही है और वो युक्रेन के कई लाकों से पीछे हट रही है जिससे बौकलाए पुतिन युद्ध खतम करने के लिए युक्रेन पर पर्माणू हमला कर सकते हैं पर्माणू हमले का विकल्प नमबर एग पर्माणू हमले का विकल्प नमबर दू पर्माणू हमले का विकल्प नमबर तीन पर्माणू हमले का विकल्प नमबर चार पर्माणू हमले के इन चार विकल्प में से किसी भी एक विकल्प का इस्तिमाल हुआ तो वो होगा जिसे देखकर पूरी दुनिया दहल जाएगी अगर नूक्लियर वार का नमबर आया तो दुनिया की तस्वीर पूरी तरह से बदल जाएगी पर्माणू बम दुनिया के जिस हिस्से पर गिरेगा वो वीरान हो जाएगा वहाँ की धर्ती बंजर हो जाएगी उस पर्माणू युद के आगे युक्रेन युद के ये धमाके भी बहुत छोटे सावित होंगे ऐसा एक भी दिन नहीं है जब अमेरिका के वाइट हाउस में नुक्लियर बम पर सीक्रिट मीटिंग नहीं होती एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरता जब बाइडन प्रशासन अपने अटम बम वाले दुश्मनों पर मन्थन नहीं करता बाइडन के ऑफिस में रूस के राष्टपती पुतिन की रणनीती पर चर्चा तो होती है पश्चिमी मीडिया की एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अगर पुतिन परमानू युद्ध करेंगे तो उसे तीन चरण में अन्जाम देंगे पुतिन के परमानू युद्ध का स्टेप पन परमानू परिक्षन युक्रेन को डराने के लिए पुतिन सबसे पहले वो करेंगे जो रूस ने पिछले 33 साल में नहीं किया है परमानू परिक्षन पर्मानु विज्ञानिकों का कहना है कि फुतिन यूक्रेन की सेना में खौफ भढ़ने के लिए एक बार फिर नियूक्लियर टेस्ट कर सकते हैं रूस ने अपना पहला पर्मानु परिक्षन 29 अगस्त 1990 को किया था रूस ने आखरी बार 24 अक्तूबर 1990 को नियूक्लियर टेस्ट किया था रूस ने अब तक कुल 715 पर्मानु परिक्षन किये हैं जिन में 496 अंडर ग्राउंड रहे हैं पर्मानु परिक्षन करने वाला रूस दुनिया का दूसरा देश बना था जानकारों का मानना है कि पुतिन दुनिया को दिखाने के लिए एक बार फिर पर्मानु परिक्षन के तौर पर नया धमाका कर सकते हैं दुनिया में अब तक 2069 परमानु परिक्षन हुए हैं इन में सबसे अधिक 2030 परमानु परिक्षन अमेरिका ने किये 715 न्यूकले टेस्ट करने वाला रूस दुनिया का दूसरा सबसे अधिक परमानु परिक्षन करने वाला देश है दावा किया जा रहा है कि युक्रेन युद्ध के दोरान पश्चिमी देशों पर दबाव बनाने के लिए रूस एक बार भी नुकलियर टेस्ट कर सकता है अगर रूस का ये दाव काम कर गया और जेलंस की हत्यार रखने को मान गए तो ठीक नहीं तो रूस परमानु युद्ध के दूसरे स्टेप की ओर बढ़ जाएगा पुतिन के परमानु युद्ध का स्टेप टू टैक्टिकल नुकलियर बम युक्रेन युद्ध में पुतिन की सेना अपने टैक्टिकल नुकलियर हत्यारों का इस्तिमाल कर सकती है tactical nuclear हत्यार छोटे परमानु बम होते हैं जो बड़े परमानु बम के मुकाबले कम दाइरे में radiation पहलाते हैं लेकिन एक सच ये भी है कि tactical nuclear बम जहां गिरेगा वहां with once बड़े परमानु बम की तरह ही करेगा ठीक वैसे ही आग बरसेगी, ठीक वैसे ही रेडियेशन फैलेगा लेकिन बड़े परमानू बम के मुकाबले टैक्टिकल न्यूकलियर बम की रेंज कम होगी रूस के पास करीब 2000 टैक्टिकल न्यूकलियर बम है सबसे छोटे टैक्टिकल न्यूक्लियर बम की भी शमता एक किलो टन या उससे भी कम है जो एक हजार टन विस्पोटक TNT के बराबर तबाहिलाएगा दावा किया जा रहा है कि रूस इसलिए भी टैक्टिकल न्यूक्लियर बम को खोणने का फैसला ले सकता है क्योंकि उनका ये कदम एक तरफ यूक्रेन की हिम्मत को तोड़ देगा तो वहीं दूसरी तरफ अमेरिका तक भी सीधा और कड़ा संदेश पहुँच जाएगा लेकिन अगर इतने पर भी यूक्रेन नहीं माना युद ही ढाना तो फिर पुतिन परमानु युद के आखरी स्टेप की ओर बढ़ जाएंगे पुतिन के परमानु युद का स्टेप तीन परमानु बम से हमला रूस का परमानु बम युक्रेन के जिस हिस्से पर गिरेगा वो विरान हो जाएगा वहां की धरती बंजर हो जाएगी, आस्मान काली हो जाएगी यहां तक की सूरज की किर्णे धरती पर नहीं पहुँच पाएंगी अगर पुतिन युक्रेन पर बड़े परमानु बम से हमला करते हैं तो ये जंग कीव और मौस्को तक ही सिमित नहीं रहेगी युक्रेन तो तबा होगा ही, परमानु हमले की आच नेटो देशों तक पहुँचेगी परमानु हमले के जवाब में नेटो को आक्शन में आना होगा ऐसे में परमानु युद्ध में गूदना अमेरिका की मजबूरी बन जाएगी जिसका सीधा मतलब होगा तीसरा विश्व्यूद एक सच ये भी है कि रूस के पास दुनिया का सबसे शक्तिशाली आटम बम है ऐसा बम जिसका तोड़ दुनिया के किसी भी देश के पास नहीं है पुतिन के इस परमानु बम का नाम है जार बम जार नाम का ये रूस का हाइड्रोजन बम है इसे दुनिया का सबसे बड़ा परमानु बम माना जाता है जार रूस के राजाओं की उपाती रही है इसलिए इसे जार बम नाम दिया गया और इस बम को परमानु बमों के महराजा की तरह पेश किया गया कहते हैं कि अगर रूस का जार बम गिरा तो धर्ती का जर्रा जर्रा फर्रा जाएगा यह हाइडरोजन बम अगर अपनी पूरी ताकत के साथ भड़ गया तो पूरी दुनिया का खात्मा कर सकता है रूस ने इस बम को 1961 में बनाया था लेकिन इसके टेस्ट का वीडियो रूस ने साथ बरस बाद दुनिया को दिखाया यह वही वीडियो है जार बम इतना बड़ा था कि इसके लिए खास लड़ापू जहाज बनाया गया परमाणू हत्यार खास कर परमाणू मुसाईले लड़ापू जहाजों में रखी जाती है लेकिन जार बम इतना बड़ा था कि उसे विमान से पैराशूट के जरिये लटका कर रखा गया था 30 अक्तूबर 1961 को जार बम का टेस्ट किया गया लड़ाकू जहाज टोपुलॉव 95 ने अरीब 10 किलूमेटर के उचाई से पैराशूट से जार बम को नुवाया जैमलिया दूइब पर गिराया ताकि विस्पोट से पहले गिराने वाला और तस्वीरे ले रहा विमान सुरक्षित दूरी तक पहुँच जाएं रूस के मताविक दोनों विमान 50 किलूमेटर दूर ही पहुँचे थे कि भेंकर विस्पोट हुआ विस्पोट इतना भेंकर था कि पूरी दुनिया दहल हुई दावा किया जाता है कि अमेरिका के लिटल बॉई परमानु बम से 3333 गुना शक्तिशाली है रूस का जार बम रूस का जार बम अमेरिका के लिटल बॉई और फैट मैन जैसा ही है लेकिन उन से बहुत बड़ा है और पल भर में बड़े से बड़े शहर को खाग कर सकता है जापान के हिरोशिमा शहर पर गिराए गए परमानु बम लिटल बॉई 14 किलो टन ताकत वाला था जबकि नागसाकी पर गिराए गए फैट मैन जिसने लाखों लोगों की जान पल भर में ले ली उसकी ताकत थी 18 किलो टन वहीं अमेरिका के सबसे शक्तिशाली परमानु बम B83 की पावर 1.2 मेगा टन की है वहीं रूस के जार बम की ताकत 50 से 58 मेगा टन है यानि अमेरिका के सबसे बड़े परमानु बम से करीब 48 गुना अधिक शक्तिशाली यही वज़ा है कि रूस ने जार बम का परिक्षन आक्तिक समुदर में नुवाया जैमलिया के उपर बर्थ में गिराया था का जाता है कि रूस ने जिस इलाके में दुनिया के सबसे शक्तिशाली बम का परिक्षन किया वो इलाका धमाके के बाद पूरी तरहां से बदल गया दुनिया ने उस वक्त जापान में परमानु बम की तबाही भी देख ली थी लेकिन रूस ने इस परिक्षन से साबित कर दिया कि दोबारा कभी परमानु युद छिड़ा तो दुनिया से मानपता का खात्मा भी हो सकता है यही वज़ा है कि परमानु युद की आशंका से अमेरिका के राश्चपती खौफ में है इसी वज़ा से बाइडन ने दुनिया को चेताया है कि पुतिन परमानु हतियार लॉंच कर सकते हैं युक्रेन युद पर बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है युक्रेन की सेना पूरी ताकत के साथ काउंटर अटाक में लगी है युक्रेन ने दावा ये किया है कि उसने अब कई इलाकों पर कबजे की रन्नीती अपना ली है इसके साथ ही रूस की सेना का कबजा भी लगतार जारी है जापूरीजिया के पास एक इलाका है जहां पर कबजा किया गया है इसके साथ ही जापूरीजिया इलाके में मिली जीत को युक्रेन बहुत बड़ी जीत करार दे रहा है जापुरीजिया इलाके में यूक्रेन को मिली जीत इसलिए भी जादा बड़ी हो जाती है क्योंकि जापुरीजिया में यूरोप का सबसे बड़ा न्यूक्लिया पावर प्लांट है और इस न्यूक्लिया पावर प्लांट पर रूस का कपसा है वही रूस ने बेलरूस में परमाणू खत्यार उतार दिया है वही नाचो रूस के परमाणू युद्ध के काट खोजने में लगा हुआ है पुद्धिन का बढ़ा परमाणू फीवर नाचो कैंप में फैला फियर पुद्धिन के परमाणू बुखार को तोड़ने के लिए क्या करेगा नाचो कैसे टूटेगा पुद्धिन का परमाणू बुखार क्या रूस के खिलाफ अमेरिका लेने वाला है निउकेलियर एक्शन ये सवाल इसलिए खड़े हो गए हैं क्योंकि रूस ने ले लिया है सबसे बड़ा रिस्क तीसरे विश्वयुद्ध को कर दिया है फिक्स तैयारी देख पेंटागॉन हुआ परेशान विजन हुआ हैरान नैचो देशों में खलबली दुनिया परमाणू युद्ध के खौप से जरी अब मुश्किल है पुतिन को मनाना बन गया नया ठीकाना शुरू हुआ परमाणू बंपो लगाना बेलारूस पोँच गया एचंप परमाणू बंके नये सेंटर से ने चो हुआ बेदम इंच conse Sergei कि उन्या मनाना थे उन्धूह झाना montra युद्ध को म bereits हो us Voice of you Ev ऐध पे लह में आप एक पैलारूस परन्या बंप लगा है क्या रूस और नैटों के बीच युद्ध बेलारूस की धर्ती पर होने वाला है क्या महीनों से परमालू हत्यारों की धमकी देते आ रहे है पुतिन अब वाकई उन्हें चलाने के मूड में लग रहे है रूस नहीं उक्रेन के उत्तर में बेलारूस में परमालू हत्यार उदार दिया है रूस परमालू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ उक्रेन के पुर्व में खुद बैचा है वही उक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी पुदिर की परमाणू पंटूविया तैना थी वही इसके उत्तरपश्रिम में पॉलेंड के पास रूस के कलिन रात में भी परमाणू हत्यार मौजूद है 1991 में सोवियत संग के पतन के बाद ऐसा पहली बार हुआ है जब रूस का परमाणू बम रूस से बाहर पहुच रहा है ऐसा पहली बार है जब दुनिया भर में सबसे अधिक परमाणू बम रखने वाले देश ने अपने बॉर्डर के बाहर परमाणू हत्यारों की तैनाती की है बेलारुस में रूस की मिसाईले तनी हुई हैं बेलारुस में रूस के लड़ाकों विमान गरज रहे हैं बेलारुस में रूस के टैंक तोड़ रहे हैं बेलारुस में रूस के सैनिक मोर्चा बनाकर जटे हुए हैं बेलारुस में रूसी मिसाईलों की तैनाती से नेटों में पहले से ही खलबली मची थी अब बेलारुस में रूस के परमाणू हत्यार भी फिट हो गए हैं बेलारूस में परमालू बम फिट करने के कदम को नैटो देश क्यों पुतिन का परमालू फीवर करार दे रहे हैं इसे आगे बताएंगे लेकिर रूस के पहले ये देख नीचे कि रूस की किस परमालू तयारी ने नैटो को डरा रखा है एक, दो, तीर, चार, 40 सेकंड में चार हमले, चारो दिशाओं में चार छिकाने दहले पुतिन हुए कृत, समंदर में रूस का परमालू युद्थ, नैजो हुआ हलकान, अमेरिका परेशान, भिटेन का मिट सकता है नामू निशान दीन में समंदर के अंदर से परमालू हमला रात के अंधेरे में समंदर से परमालू हमला ये रूस का परमालू युद्धा भ्यास है, ये नैजो को डराने का पुतिन का प्रियास है, जेलिंस्की इसे देख अताश है पाल्टिक देश रन होनी के खतरे से उदास है, आखिर रूस के इस परमालू युद्धा भ्यास में क्या खास है इसे युद्धा भ्यास को रूस अपने लड़ाको श्रमता का विस्तार करार दिया है इसे युद्धा भ्यास में रूस के उतरी बेड़े के पंडूवी रोधी युद्ध जहाजों ने हिस्सा लिया ना सिर्फ हिस्सा लिया बल्कि एक काल्पनिक दुश्मन की पंडूवियों को समंदर के अंदर ही जुवो दिया पहला हमला दूसरा हमला तीसरा हमला चौथा हमला पांचवा हमला यह हमले तो कुछ भी नहीं है रूस के युद्ध पोतों ने जलजला ला दिया है रूस समंदर को निकलियर वार का एपी सेंटर बनाने की तैयारी में है समंदर में परमालू बम का जाल बिछा कर रूस नैटों को निशाना बनाने की तैयारी में है रूस ने अपनी नौसीना के चारो बेड़ों को हाई अलर्ट पर रख दिया है रूस के चारो बेड़े के युद्ध पोद मोर्चा पर टटे हाई अलर्ट पर रूस की परमाडू पंडू भियां समंदर में निकुलियर बॉमर की गर्जना समंदर के रास्ते परमाडू पंडू गिराने का अप्भ्यास रूस के राष्टपती वला दिमिर पुती ने उतरी बेड़े को सुपर अलर्ट मोड में रखा है पैसिफिक फ्लिट को सचिक परमाडू हमलों के लिए अपनी तैयारियों को परखने का काम सौपा है उत्तर और परशांत के बेड़े की मारक श्रमता को सोवियत दौर से ही जवावी हमलों में मौस्को के मुख्यार के रूप में देखा गया है इस बेड़े का इस्तिमाल रूस जवावी हमले के लिए करता आया है रूस की नौसेना काला सागर में यूक्रेन पर नजर गड़ाए हुए है हाल ही में नैटो में शामिल हुए फिल्लेंड के रास्ते आने वाले खतों से निपटने के लिए रूस के युधपोत बाल्टिक सागर में डटे हुए है नैटो की हरकतों का जवाब देने के लिए रूस ने अपनी नैवी को आर्क्टिक सागर में भी उतार रखा है रूस का प्रशान्त बेड़ा भी रूस के पुर्वी किनारे पर प्रशान्त महा सागर में सुपर एक्टिव है बड़ा सवाल है कि पूरब से लेकर पश्शिम तक और उत्तर से लेकर दक्षिन तक अपनी नोसेना को अलर्ट मोट मिलाकर रूस क्या संदेश देना चाहता है खासकर उत्तर में अपने युद्धपोतों से मिसाइल बरसाकर क्या रूस अमेरिका को चेतावरी देने की कोशश में है यही वज़य है कि प्रशान्त बेड़े के साथ साथ रूस का उत्री बेड़ा भी सूपर एक्टिव है टेक्टिकल न्यूकलियर हत्यारों से लैस युद्धपोत और पंडूवियों को रूस ने आर्कटिक सागर और बाल्टिक सागर में एक साथ उतार दिया है आर्किटिक सागर और बाल्टिक सागर में टेक्टिकल नुकलियर हत्यारों की मौजूदगी को नैटो देशों के लिए एक गंभीर खत्रा बताया गया है जेनमाल्क, स्वीडन, फिल्लेंड, एस्टोनिया, लात्विया, लिथुआनिया, पोलेंड और जर्मनी की सिमा बाल्टिक सागर से जुड़ी हुई है वही आर्किटिक सागर में परमालू हत्यारों से लैस, युद्धपोत और पंडुबियों से सीधा खत्रा नौर्वे, स्वीडन, फिल्लेंड और अमेरिका तक को है दावा किया गया है कि रूस की नौसेना ने अपने युद्धपोत एड्मिरल गोशको को परमालू हत्यारों से लैस करके आर्किटिक सागर में उतार दिया है दरसल आर्किटिक शेत्र की जिम्यदारी रूस के उतरी बेड़े के पास है नौर्वे के खुफिया एजेंसी का दावा है कि रूस ने परमालू युद्ध के सिक्रेट प्लैन को समंदर में आगे बढ़ा दिया है नौर्वे के इंटेलिजन्स सर्विस ने अपनी सलाना खुफिया रिपोर्ट में कहा है कि रूस की नौस सेना के उतरी बेढ़े में युद्ध पोतों को टैक्चिकल नूकलियर हत्यारों से लैस किया गیا है रिपोर्ट में जहादों पर लगाए गए परमालू हत्यारों के बारे में बताया गया है रिपोर्ट में दावा किया गया है कि 30 साल में ये पहली बार है जब रूस का बेड़ा परमाणू हत्यारों के साथ समंदर में उत्रा है अमेरिका और रूस की बरसो पुरानी जानी दुश्मनी को यूकरेनी युद्ध ने नई धार दे दी है रही सही कसर फिल लेंड को नैटो में मिला कर अमेरिका ने पूरा कर दिया यही वज़ा है कि रूस ने आर्किटिक सागर के साथ साथ अमेरिका के वर्चस्वाले प्रशान्त महसागर में शक्ति प्रदर्शन पर उतर आया है रूस के प्रशान्त बेड़े में 46 युद्ध पोत है प्रशान्त बेड़े के युद्ध अभयास का मकसद दुषमन के मिसाइल और हवाई हमलों से रूस को सुरक्षित करना है जिसके लिए रूस की नेवी दुश्मन की पंडूवियों को पता लगा कर उन्हें समंदर के अंदर ही तबाह करने का युद्धा भ्यास कर रही है फेडेरेशन आफ अमेरिकन साइंटिस्ट की एक हालिया रिपोर्ट बताती है के फिल्लेंड के पास मौझूद कोला प्रायोदीप में भी रूस ने पंडूवियों पर तैनाद 350 परमाडू बम लगा रखे हैं सभी परमाडू बम 150 किलो टन की ताकत के हैं यानि कोला प्रायोदीप में मौझूद रूस के एक परमाडू बम हिरोश्मा पर गिरे बम से 10 गुनाधिक शक्तिशाली है फिल्लेंड के नैटों में शामिल होने के बाद अब दावा किया जा रहा है कि पुतिन ने नैटों से भिडने की पूरी तैयारी कर ली है कोला प्रायोदीप में रूस ने बड़े पैमाने पर परमाडू हत्यार जमा कर रखे हैं कोला प्रायोदीप का एक छोटा सा इलाका रूस की परमाडू मिसाल से लाइस सम्मरिट का पावरफुल सेंटर है यहीं से आर्गटिक के गष्ट भी की जाती है रूस की यह तैयारिया बता रही है कि उप्रायन युद्ध अभी खक भी नहीं हुआ रूस को मनमाफिक जीत भी नहीं मिली उससे पहले ही पुतिर युद्ध के कई मोची एक साथ खोले की तैयारी में है वेवाया प्रिवोगा, कॉंपिक्स, इजोर कुई रूस, बेलारूस की सेना को इसकंदर बलिस्टिक मिसाइल की चेरिंग दे चुका है इस टेरिंग का मतलब है कि बेलारूस के सेनी का पुतिर की परमालू मिसाइल को फायर करना से गय है और अब रूस का परबालू बम ही बेलारूस पहुँच गया है अब ऐसे में आउडर पुतिन का होगा या फिर बेलारूस के राश्टपती अलेक्सेंडर लुकाश्रेंको का ये बड़ा सवाल है लेकिन अगर मिसाल बेलारूस में है तो इसमें लुकाश्रेंको के आउडर से कौन इनकार करेगा अमेरिका के राश्टपती को क्या डर सता रहा है वाइट हाउस में खौफ का क्यों प्रसारू हो रहा है वाइड हाउस के टीवी स्क्रीन पर बाइडन को क्या दिखाया जा रहा है बाइडन को ये क्यों दिखाया जा रहा है क्या अमेरिका पर कोई बड़ा खत्रा आने वाला है क्या अमेरिका पर हमला होने वाला है आखिर दुनिया के सबसे बड़ी सुपर पावर के प्रेजिडेंट यू डरे हुए है बाइडन के सपने में किस बटन के डरावने सपने आ रहे है जवाब है बाइडन को डर है कि पुतिन पर मानू हत्यारों का इस्तिमाल करने वाले है बाइडन का कहना है कि पुतिन के पर मानू हत्यारों के इस्तिमाल का खत्रा वास्तविक है पर मानू युद को लेकर पुतिन क्या सोचते हैं यहों की धमकियों से साफ हो जाता है पुतिन साफ साफ शब्दों में नेटो देश को चिता चुके हैं युक्रेन को जितिनी लंबी दूरी की मिसाईले मिलेंगी रूस खत्रे को अपनी सीमा से उतना ही दूर कर देगा रूस ने युक्रेन के उत्तर में बेला रूस में परमानू हत्यार उतार दिया है रूस परमानू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ युक्रेन के पूर्व में खुद बैठा है वहीं उक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी पुतिन की पर्माणू पड़ुप्या तैना थे और उनके उत्तर पश्चिम में पोलन के पास रूस के किलिनिन ग्राथ में भी पर्माणू हत्यार मौजू है पश्चिमी मीडिया के दावों को माने तो अमेरिका के राश्च्पती बाइडन को डर सताने लगा है कि पुतिन कभी भी पर्माणू हमला कर सकते हैं इसलिए पुतिन ने पडोसी देश बेलरूस में पर्माणू हत्यारों को तैनाद किया है ताकि वो आसानी से योरप के किसी भी देश पर पर्माणू हमला कर सके पुतिन का बढ़ा पर्माणू फीवर पश्यवी मीडिया के मताबिक बाइडन को लगता है कि पुतिन की सेना हत्यारों की कमी से जूज रही है और वो युक्रेन के कई लाकों से पीछे हट रही है जिससे वौकलाए पुतिन युद्ध खतम करने के लिए युक्रेन पर पर्माणू हमला कर सकते हैं पर्माणू हमले का विकल्प नम्बर एक पर्माणू हमले का विकल्प नम्बर दू पर्माणू हमले का विकल्प नम्बर तीन पर्माणू हमले का विकल्प नम्बर चार पर्माणू हमले के इन चार विकल्प में से किसी भी एक विकल्प का इस्तिमाल हुआ तो वो होगा जिसे देखकर पूरी दुनिया दहल जाए अगर न्यूक्लियर वार का नम्बर आया तो दुनिया की तस्वीर पूरी दरह से बदल जाएगी पर्माणू बम दुनिया के जिस हिस्से पर इरेगा वो वीरान हो जाएगा वहाँ की धर्ती बंजर हो जाएगी उस पर्माणू युद के आगे युक्रेन युद के ये धमाके भी बहुत छोटे साबित होंगे ऐसा एक भी दिन नहीं है जब अमेरिका के वाइट हाउज में न्यूक्लियर बम पर सीक्रिट मीटिंग नहीं होती एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरता जब बाइडन प्रशासन अपने अटम बम वाले दुश्मनों पर मन्थन नहीं करता बाइडन के ओफिस में रूस के राष्टपती पुतिन की रणनीती पर चर्चा तो होती है पश्चिमी मीडिया की एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अगर पुतिन परमानू युद्ध करेंगे तो उसे तीन चरण में अन्जाम देंगे पुतिन के परमानू युद्ध का स्टेप वन परमानू परिक्षण युक्रेन को डराने के लिए पुतिन सबसे पहले वो करेंगे जो रूस ने पिछले 33 साल में नहीं किया है परमानू परिक्षण परमाणू विज्ञानिकों का कहना है कि फुतिन यूक्रेन की सेना में खौफ भणने के लिए एक बार फिर नियूक्लियर टेस्ट कर सकते हैं रूस ने अपना पहला परमाणू परिक्षन 29 अगस्त 1990 को किया था रूस ने आखरी बार 24 अक्तूबर 1990 को नियूक्लियर टेस्ट किया था रूस ने अब तक कुल 715 परमाणू परिक्षन किये हैं जिन में 496 अंडरग्राउंड रहे हैं परमाणू परिक्षन करने वाला रूस दुनिया का दूसरा देश बना था जानकारों का मानना है कि पुतिन दुनिया को दिखाने के लिए एक बार फिर परमाणू परिक्षन के तौर पर नया धमाका कर सकते हैं दुनिया में अब तक 2069 परमाणू परिक्षन हुए हैं इन में सबसे अधिक 2030 परमाणू परिक्षन अमेरिका ने किये 715 न्यूक्लिय टेस्ट करने वाला रूस दुनिया का दूसरा सबसे अधिक परमाणू परिक्षन करने वाला देश है दावा किया जा रहा है कि युक्रेन युद्ध के दोरान पश्चिमी देशों पर दबाव बनाने के लिए रूस एक बार फिर न्यूक्लिय टेस्ट कर सकता है अगर रूस का ये दाव काम कर गया और जेलंस की हत्यार रखने को मान गए तो ठी नहीं तो रूस परमानु युद्ध के दूसरे स्टेप की ओर बढ़ जाएगा पुतिन के परमानु युद्ध का स्टेप टू टैक्टिकल न्यूक्लियर बम युक्रेन युद में पुतिन की सेना अपने टैक्टिकल नूकलियर हत्यारों का इस्तिमाल कर सकती है टैक्टिकल नूकलियर हत्यार छोटे परमानू बम होते हैं जो बड़े परमानू बम के मुकाबले कम दाइरे में रेडियेशन पहलाते हैं लेकिन एक सच ये भी है कि टैक्टिकल नूकलियर बम जहां गिरेगा वहाँ विद्वन्स बड़े परमानू बम की तरह ही करेगा ठीक वैसे ही आग बरसेगी, ठीक वैसे ही रेडियेशन फैलेगा लेकिन बड़े परमाणू बम के मुकाबले टैक्टिकल निूकलियर बम की रेंज कम होगी रूस के पास करीब 2,000 टैक्टिकल निूकलियर बम है सबसे छोटे टैक्टिकल निूकलियर बम की भी शमता 1 किलो टन या उस से भी कम है जो एक हजार टन विस्पोटक TNT के बराबर तबाहि लाएगा दावा किया जा रहा है कि रूस इसलिए भी टैक्टिकल न्यूक्लियर बम को खोणने का फैसला ले सकता है क्योंकि उनका ये कदम एक तरफ यूक्रेन की हिम्मत को तोड़ देगा तो वहीं दूसरी तरफ अमेरिका तक भी सीधा और कड़ा संदेश पहुँच जाएगा लेकिन अगर इतने पर भी यूक्रेन नहीं माना, युद ही ढाना तो फिर पुतिन परमानु युद के आखरी स्टेप की ओर बढ़ जाएंगे पुतिन के परमानु युद का स्टेप तीन, परमानु बम से हमला रूस का परमानु बम युक्रेन के जिस हिस्से पर गिरेगा वो विरान हो जाएगा वहां की धरती बंजर हो जाएगी, आस्मान काली हो जाएगी यहां तक की सूरज की किरणे धरती पर नहीं पहुँच पाएगी अगर पुतिन युक्रेन पर बड़े परमानु बम से हमला करते हैं तो ये जंग कीव और मॉस्खों तक ही सिमित नहीं रहेगी युक्रेन तो तबा होगा ही परमानु हमले की आच नेटो देशों तक पहुचेगी परमानु हमले के जवाब में नेटो को आक्शन में आना होगा ऐसे में परमानु युद्ध में कूदना अमेरिका की मजबूरी बन जाएगी जिसका सीधा मतलब होगा तीसरा विश्वियूद एक सच ये भी है कि रूस के पास दुनिया का सबसे शक्तिशाली आटम बम है ऐसा बम जिसका तोड़ दुनिया के किसी भी देश के पास नहीं है पुतिन के इस परमानु बम का नाम है जार बम जार नाम का ये रूस का हाइड्रोजन बम है इसे दुनिया का सबसे बड़ा परमानु बम माना जाता है जार रूस के राजाओं की उपादी रही है इसलिए इससे जार बम नाम दिया गया और इस बम को परमानु बमों के महराजा की तरह पेश किया गया कहते हैं कि अगर रूस का जार बम गिरा तो धर्ती का जर्रा जर्रा ठर्रा जाएगा यह हाइडरोजन बम अगर अपनी पूरी ताकत के साथ भड़ गया तो पूरी दुनिया का खात्मा कर सकता है रूस ने इस बम को 1961 में बनाया था लेकिन इसके टेस्ट का वीडियो रूस ने साथ बरस बाद दुनिया को दिखाया ये वही वीडियो है जार बम इतना बड़ा था कि इसके लिए खास लड़ाकू जहाज बनाया गया परमाणू हत्यार खास कर परमाणू मुसाईले लड़ाकू जहाजों में रखी जाती है लेकिन जार बम इतना बड़ा था कि उसे विमान से पैराशूट के जरिये लटका कर रखा गया था 30 अक्तूबर 1961 को जार बम का टेस्ट किया गया लडाकु जहाज टोपुलॉव 95 ने अरीब 10 किलुमीटर की उचाई से पैराशूट से जार बम को नुवाया जैमलिया दूइद पर गिराया ताकि विस्पोट से पहले गिराने वाला और तस्वीरे ले रहा विमान सुरक्षित दूरी तक पहुँच जाएं रूस के मताविक दोनों विमान 50 किलुमीटर दूर ही पहुँचे थे कि भेंकर विस्पोट हुआ विस्पोट इतना भेंकर था जि पूरी दुनिया दहल हुई दावा किया जाता है कि अमेरिका के लिटिल बॉई परमानू बम से 3333 गुना शक्तिशाली है रूस का जार बम रूस का जार बम अमेरिका के लिटिल बॉई और फैट मैन जैसा ही है लेकिन उनसे बहुत बड़ा है और पल भर में बड़े से बड़े शहर को खाक कर सकता है जापान के हिरोशिमा शहर पर गिराए गए परमानू बम लिटिल बॉई 14 किलो टन ताकत वाला था जबकि नागसाकी पर गिराए गए फैट मैन जिसने लाखों लोगों की जान पल भर में ले ली उसकी ताकत थी 18 किलो टन वहीं अमेरिका के सबसे शक्तिशाली परमानू बम V83 की पावर 1.2 मेगा टन की है वहीं रूस के जार बम की ताकत 50 से 58 मेगा टन है यानि अमेरिका के सबसे बड़े परमानू बम से करीब 48 गुना अधिक शक्तिशाली यही वज़ा है कि रूस ने जार बम का परिक्षन आक्टिक समुदर में नुवाया जैमलिया के उपर बर्थ में गिराया था ताकि किसी भी तरह की आबादी से धमाके वाली जगा सैक्डों हजारों किलुमिटर तूरी कहा जाता है कि रूस ने जिस इलाके में दुनिया के सबसे शक्तिशाली बम का परिक्षन किया वो इलाका धमाके के बाद पूरी तरहां से बदल गया दुनिया ने उस वकट जापान में पर्मानू बम की तबाही भी देख ली थी लेकिन रूस ने इस परिक्षन से साबित कर दिया कि दोबारा कभी पर्मानू युद छिडा तो दुनिया से मानपता का खात्मा भी हो सकता है यही वज़ा है कि परमाणू युद्ध की आशंका से अमेरिका के राश्चपती खौफ में है। इसी वज़ा से बाइडन ने दुनिया को चेताया है कि पुतिन परमाणू हतियार लॉंच कर सकते हैं। युक्रेन युद्ध पर बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। युक्रेन की सेना पूरी ताकत के साथ काउंटर अटाक में लगी है। और इस नुकलिया पावर प्लान्ट पर रूस का कपसा है। वही रूस ने बेलरूस में परमाणू खत्यार उतार दिया है। वही नाचो रूस के परमाणू युद्ध के काट खुजने में लगा हुआ है। पुदिन का बढ़ा परमाणू फीवर। नाचो कैंप में फैला फियर। पुदिन के परमाणू बुखार को तोड़ने के लिए क्या करेगा नाचो। कैसे टूटेगा पुदिन का परमाणू बुखार। क्या रूस के खिलाफ अमेरिका लेने वाला है नुकेलियर एक्शन। ये सवाल इसलिए खड़े हो गए हैं क्योंकि रूस ने ले लिया है सबसे बड़ा रिस्क। तीसरे विश्वयुद को कर दिया है फिक्स। तैयारी देख पेंटागॉन हुआ परेशान विजेन हुआ हैरान। नैजो देशों में खल्बली दुनिया परमाणू युद के खौब से जरी। अब मुश्किल है पुतिन को मनाना बन गया नया ठिकाना शुरू हुआ परमाणू बंपो लगाना। वेलारी पुछ गया एचाम परमाणू परमाणू परम थाने चैनल अब तो प्रक्तिन तो प्रक्तिन प्रक्तिन प्रव टर्वें शेहें एकार को लिए प्रविस्टा में भी होगा। तो तका है वजमों से इस वसी एपनिमाइट वसी पर जब आपको नज़ाएंगा ने तको ने नहीं है क्या थीसरे विशो यूद का एपी सेंटर बेलारूस परने वाला है? क्या रूस और नैटो के भीच यूद बेलारूस की धर्टी पर होने वाला है? क्या महीनों से परमालू हत्यारों की धमकी देते आ रहे पुतिन अब वाकई उन्हें चलाने के मुड में लग रहे हैं? रूस नहीं उक्रेन के उत्तर में बेलारूस में परमालू हत्यार उदार दिया है रूस परमाणू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ ही उक्रेन के पुर्व में खुद बैचा है वही उक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी पुदिर की परमाणू पंटूविया तैना थी वही इसके उक्तरपश्रिम में पुलेंड के पास रूस के कलिन रात में भी परमाणू हत्यार मौझूद है 1991 में सोवियत संग के पतन के बाद ऐसा पहली बार हुआ है जब रूस का परमाणू बम रूस से बाहर पहुच़ा है ऐसा पहली बार है जब दुनिया भर में सबसे अधिक परमाणू बम रखने वाले देश ने अपने बॉर्डर के बाहर परमाणू हत्यारों की तैनाती की है बेलारुस में रूस की मिसाईले तनी हुई है बेलारुस में रूस के लड़ाकों विमान गरज रहे हैं बेलारुस में रूस के टैंक तोड़ रहे हैं बेलारुस में रूस के सैनिक मोर्चा बनाकर जटे हुए हैं बेलारुस में रूसी मिसाईलों की तैनाती से नैटों में पहले से ही खलबली मची थी अब बेलारुस में रूस के परमाणू हत्यार भी फिट हो गए है बेला रूस में परमालू बम फिट करने के कदम को नैटो देश क्यों पुतिन का परमालू फीवर करार दे रहे हैं इसे आगे बताएंगे लेकिर रूस के पहले ये देख लिजे कि रूस की किस परमालू तयारी ने नैटो को डरा रखा है एक, दो, तीर, चार, 40 सेकंड में चार हमले, चारों दिशाओं में चार छिकाने दहले पुतिन हुए कृत, समंदर में रूस का परमालू युत, नैजो हुआ हलकान, अमेरिका परेशान, भिटेन का मिट सकता है नामू निशान दीन में समंदर के अंदर से परमालू हमला रात के अंधिरे में समंदर से परमालू हमला ये रूस का परमालू युद्धा भ्यास है, ये नैजो को डराने का पुतिन का प्रयास है, जेलेंस्की इसे देख अताश है पाल्टिक देश रन होनी के खतरे से उदास है, आखिर रूस के इस परमालू युद्धा भ्यास में क्या खास है इसे युद्धा भ्यास को रूस अपने लड़ा को श्रमता का विस्तार करार दिया है इसे युद्धा भ्यास में रूस के उतरी बेड़े के पंडूवी रोधी युद्ध जहाजों ने हिस्सा लिया ना सिर्फ हिस्सा लिया बलकि एक काल्पनिक दुश्मन की पंडुबियों को समंदर के अंदर ही जुबो दिया पहला हमला दूसरा हमला तीसरा हमला चौधा हमला पांचवा हमला यह हमले तो कुछ भी नहीं है रूस के युद्धुपोतों ने जलजला ला दिया है रूस समंदर को निकलियर वार का एपी सेंटर बनाने की तैयारी में है समंदर में परमाडु बम का जाल बिछा कर रूस नैटों को निशाना बनाने की तैयारी में है रूस ने अपनी नौसीना के चारो बेड़ों को हाई अलर्ट पर रख दिया है रूस के चारो बेड़े के युद्ध पोद मोर्चा पर टटे हाई अलर्ट पर रूस की परमाडू पंडूबियां समंदर में निकुलियर बॉमर की गर्जना समंदर के रास्ते परमाडू पंडूबियांने का अप्ध्यास रूस के राष्टपती वला दिमिर पुती ने उतरी बेड़े को सुपर अलर्ट मोड में रखा है पैसिफिक फिलिट को सचिक परमाडू हमलों के लिए अपनी तैयारियों को परखने का काम सौपा है उत्तर और परशांद के बेड़े की मारक श्रमता को सोवियत दोर से ही जवावी हमलों में मौस्को के मुख्यार के रूप में देखा गया है इस बेड़े का इस्तिमाल रूस जवावी हमले के लिए करता आया है रूस की नौसेना काला सागर में यूक्रेन पर नजर गड़ाए हुए है हाल ही में नैटो में शामिल हुए फिल्लेंड के रास्ते आने वाले खतों से निपटने के लिए रूस के युदपोत बाल्टिक सागर में डटे हुए है नैटो की हरकतों का जवाब देने के लिए रूस ने अपनी नैवी को आर्किटिक सागर में भी उतार रखा है रूस का प्रशानत बेड़ा भी रूस के पुर्वी किनारे पर प्रशानत महा सागर में सुपर एक्टिव है बड़ा सवाल है कि पूरब से लेकर पश्रिम तक और उत्तर से लेकर दक्षिन तक अपनी नोसेना को अलर्ट मोट मिलाकर रूस क्या संदेश देना चाहता है खासकर उत्तर में अपने युद्धपोतों से मिसाइल बरसा कर क्या रूस अमेरिका को चेतावरी देने की कोशश में है यही वज़य है कि प्रशानत बेड़े के साथ साथ रूस का उत्री बेड़ा भी सूपर एक्टिव है ट्रीकल निउकलियर हत्यारों से लह से युद्पोत और पंडूबियों को रूस ने आर्कटिक सागर और बाल्टिक सागर में तेक्टिकल निउकलियर हत्यारों की मौजूदगी को नैटो देशों के लिए एक गंभीर खतरा बताया गया है जेनमाल्क, स्वीडन, फिल्लेंड, एस्टोनिया, लात्विया, लिथुआनिया, पोलेंड और जर्मनी की सिमा बाल्टिक सागर से जुड़ी हुई है वही आर्किटिक सागर में परमालू हत्यारों से लैस युद्धपोत और पंडुबियों से सीधा खत्रा नौर्वे, स्वीडन, फिल्लेंड और अमेरिका तक को है दावा किया गया है कि रूस की नौसेना ने अपने युद्धपोत एड्मिरल गोशको को परमालू हत्यारों से लैस करके आर्किटिक सागर में उतार दिया है दरसल आर्किटिक शेत्र की जिम्यदारी रूस के उतरी बेड़े के पास है नौर्वे के खुफिया एजेंसी का दावा है कि रूस ने परमालू युद्ध के सिक्रेट प्लैन को समंदर में आगे बढ़ा दिया है नौर्वे के इंटेलिजन्स सर्विस ने अपनी सलाना खुफिया रिपोर्ट में कहा है कि रूस की नौस सेना के उतरी बेड़े में युद्ध पोतों को टेक्टिकल नुकलियर हत्यारों से लैस किया गया है रिपोर्ट में जहाजों पर लगाए गए परमालू हत्यारों के बारे में बताया गया है रिपोर्ट में दावा किया गया है कि 30 साल में ये पहली बार है जब रूस का बेड़ा परमाणू हत्यारों के साथ समंदर में उत्रा है अमेरिका और रूस की बरसो पुरानी जानी दुश्मनी को यूकरेनी युद्ध ने नई धार दे दी है रही सही कसर फिल लेंड को नैटो में मिला कर अमेरिका ने पूरा कर दिया यही वज़ा है कि रूस ने आर्कटिक सागर के साथ साथ अमेरिका के वर्चस्वाले प्रशान्त महसागर में शक्ति प्रदर्शन पर उतर आया है रूस के प्रशान्त बेड़े में 46 युद्ध पोत हैं प्रशान्त बेड़े में युद्ध पोतों में एंटी सम्मरीन मिसाइल शिप भी हैं और एमफेबियस युद्ध पोत भी साथ ही साथ रूस के प्रशान्त बेड़े में 24 से 26 पंडूबियां है प्रशांत बेडे के युद्धा भ्यास का मकसद दुश्मन के मिसाइल और हवाई हमलों से रूस को सुरक्षित करना है जिसके लिए रूस की नेवी दुश्मन के पंडूबियों को पता लगा कर उन्हें समंदर के अंदर ही तबाह करने का युद्धा भ्यास कर रही है फेडेरेशन आफ अमेरिकन साइंटिस्ट की एक हालिया रिपोर्ट बताती है के फिल्लेंड के पास मौझूद कोला प्रायवदीप में भी रूस ने पंडूबियों पर तैनाद 350 परमाडू बम लगा रखे हैं सभी परमाडू बम 150 किलो टन की ताकत के हैं यानि कोला प्रायवदीप में मौझूद रूस के एक परमाडू बम हिरोश्मा पर गिरे बम से 10 गुनाधिक शक्तिशाली है फिल्लेंड के नैटों में शामिल होने के बाद अब दावा किया जा रहा है कि पुतिन ने नैटों से फिडने की पूरी तैयारी कर ली है प्रायवदीप में रूस ने बड़े पैमाने पर परमाडू हत्यार जमा कर रखे हैं प्रायवदीप का एक छोटा सा इलाका रूस की परमाडू मिसाल से लाइस सम्मरिट का पावरफुल सेंटर है यहीं से आर्गटिक के गष्ट भी की जाती है रूस की यह तैयारिया बता रही है कि उप्रायन युद्ध अभी खत भी नहीं हुआ रूस को मनमाफिक जीत भी नहीं मिली उससे पहले ही पुतिल युद्ध के कई मोची एक साथ खोले की तैयारी में है वैवाया त्रिवोगा पॉन्टिक से इजोर कोई रूस बेलारूस की सेना को इसकंदर बलिस्टिक मिसाइल की चेरिनिंग दे चुका है इस ट्रेनिंग का मतलब है कि बेलारूस के सेनी का पुतिन की परमालू मिसाइल को फायर करना सी कहे है और अब रूस का परमालू बम ही बेलारूस पहुँच गया है अब ऐसे में ओर्डर पुतिन का होगा या फिर बेलारूस के राष्टपती अलेक्सेंडर लुकाश्रेंको का ये बड़ा सवाल है लेकिन अगर मिसाइल बेलारूस में है तो इसमें लुकाश्रेंको के ओर्डर से कौन इंकार करेगा अमेरिका के राष्ट्रपती को क्या डर सता रहा है वाइट हाउस में खौफ का क्यूं प्रसारण हो रहा है वाइट हाउस के टीवी स्क्रीन पर बाइडन को क्या दिखाया जा रहा है बाइडन को ये क्यूं दिखाया जा रहा है क्या अमेरिका पर कोई बड़ा खत्रा आने वाला है क्या अमेरिका पर हमला होने वाला है आखिर दुनिया के सबसे बड़ी सुपर पावर के प्रेजिडेंट यू डरे हुए बाइडन के सपने में किस बटन के डरावने सपने आ रहे है जवाब है बाइडन को डर है कि पुतिन परमानू हत्यारों का इस्तिमाल करने वाले है बाइडन का कहना है कि पुतिन के परमानू हत्यारों के इस्तिमाल का खत्रा वास्तविक है परमानू युद्ध को लेकर पुतिन क्या सोचते हैं यहों की धमकियों से साफ हो जाता है पुतिन साफ साफ शब्दों में नेटो देश को चिता चुके हैं यूक्रेन को जितनी लंबी दूरी की मिसाइले मिलेंगी रूस खत्रे को अपनी सीमा से उतना ही दूर कर देगा रूस ने यूक्रेन के उत्तर में बेला रूस में परमानु हत्यार उतार दिया है रूस परमाणू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ युक्रेन के पूर्व में खुद बैठा है वहीं युक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी पुतिन की परमाणू पड़ुप्या तैनात है और उनके उत्तर पश्चिम में पोलन के पास रूस के किलिनिन में भी परमाणू हत्यार मतुद है पुदिन पश्चिमी मीडिया के दावों को माने तो अमेरिका के राश्च्ठपती बाइडन को दर सताने लगा है कि फुतिन कभी भी परमाणू हमला कर सकते हैं इसलिए पुतिन ने पडोसी देश बेलरूस में परमाणू हत्यारों को तैनाद किया है ताकि वो आसानी से योरप के किसी भी देश पर परमाणू हमला कर सके पुतिन का बढ़ा परमाणू फीवर पश्वी मीडिया के मताबिक बाइडन को लगता है कि पुतिन की सेना हत्यारों की कमी से जूज रही है और वो युक्रेन के कई लाकों से पीछे हट रही है जिससे वौकलाए पुतिन युद्ध खतम करने के लिए युक्रेन पर परमाणू हमला कर सकते हैं परमाणू हमले का विकल्प नमबर एग परमाणू हमले का विकल्प नमबर दू परमाणू हमले का विकल्प नमबर तीन परमाणू हमले का विकल्प नमबर चार परमाणू हमले के इन चार विकल्प में से किसी भी एक विकल्प का इस्तिमाल हुआ तो वो होगा जिसे देखकर पूरी दुनिया दहल जाए अगर न्यूक्लियर वार का नमबर आया तो दुनिया की तस्वीर पूरी दरह से बदल जाएगी परमाणू बम दुनिया के जिस हिस्से पर इरेगा वो वीरान हो जाएगा वहाँ की धर्ती बंजर हो जाएगी उस परमाणू युद के आगे युक्रेन युद के ये धमाके भी बहुत छोटे साबित होंगे ऐसा एक भी दिन नहीं है जब अमेरिका के वाइट हाउज में न्यूक्लियर बम पर सीक्रिट मीटिंग नहीं होती एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरता जब बाइडन प्रशासन अपने अटम बम वाले दुश्मनों पर मन्थन नहीं करता बाइडन के ओफिस में रूस के राष्टपती पुतिन की रणनीती पर चर्चा तो होती है पश्चिमी मीडिया की एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अगर पुतिन परमानू युद्ध करेंगे तो उसे तीन चरण में अन्जाम देंगे पुतिन के परमानू युद्ध का स्टेप वन परमानू परिक्षन युक्रेन को डराने के लिए पुतिन सबसे पहले वो करेंगे जो रूस ने पिछले 33 साल में नहीं किया है परमानू परिक्षन परमाणू विज्ञानिकों का कहना है कि फुतिन यूक्रेन की सेना में खौफ भणने के लिए एक बार फिर नियूक्लियर टेस्ट कर सकते हैं रूस ने अपना पहला परमाणू परिक्षन 29 अगस्त 1990 को किया था रूस ने आखरी बार 24 अक्तूबर 1990 को नियूक्लियर टेस्ट किया था रूस ने अब तक कुल 715 परमाणू परिक्षन किये हैं जिन में 496 अंडरग्राउंड रहे हैं परमाणू परिक्षन करने वाला रूस दुनिया का दूसरा देश बना था जानकारों का मानना है कि पुतिन दुनिया को दिखाने के लिए एक बार फिर परमाणू परिक्षन के तौर पर नया धमाका कर सकते हैं दुनिया में अब तक 2069 परमाणू परिक्षन हुए हैं इन में सबसे अधिक 2030 परमाणू परिक्षन अमेरिका ने किये 715 न्यूकले टेस्ट करने वाला रूस दुनिया का दूसरा सबसे अधिक परमाणू परिक्षन करने वाला देश है दावा किया जा रहा है कि युक्रेन युद्ध के दोरान पश्चिमी देशों पर दबाव बनाने के लिए रूस एक बार फिर न्यूक्लियर टेस्ट कर सकता है अगर रूस का ये दाव काम कर गया और जेलेंस की हत्यार रखने को मान गए तो ठी नहीं तो रूस परमानु युद्ध के दूसरे स्टेप की ओर बढ़ जाएगा पुतिन के परमानु युद्ध का स्टेप टू टैक्टिकल न्यूक्लियर बम युक्रेन युद्ध में पुतिन की सेना अपने टैक्टिकल न्यूक्लियर हत्यारों का इस्तिमाल कर सकती है न्यूक्लियर बम जहां गिरेगा. वहाँ विद्वंस बड़े पर्मानू बम की तरह ही करेगा. ठीक वैसे ही आग बरसेगी, ठीक वैसे ही रेडियेशन फैलेगा, लेकिन बड़े पर्मानू बम के मुकाबले टैक्टिकल न्यूकलियर बम की रेंज कम होगी. रूस के पास करीब 2000 टैक्टिकल नूक्लियर बं है सबसे छोटे टैक्टिकल नूक्लियर बं की भी शम्ता- एक किलो तन या उससे भी कम है जो एक हजार तन विस्पोटक T&T के बराबर तबाही लाएगा दावा किया जा रहा है कि रूस इसलिए भी टैक्टिकल न्यूक्लियर बम को खोणने का फैसला ले सकता है क्योंकि उनका ये कदम एक तरफ यूक्रेन की हिम्मत को तोड़ देगा तो वहीं दूसरी तरफ अमेरिका तक भी सीधा और कड़ा संदेश पहुँच जाएगा पुतिन के परमानु युद का स्टेप 3 परमानु बम से हमला रूस का परमानु बम यूक्रेन के जिस हिस्से पर गिरेगा वो विरान हो जाएगा वहाँ की धरती बंजर हो जाएगी आसमान काली हो जाएगी यहां तक की सूरज की किरणे धर्ती पर नहीं बहुंच पाएंगी अगर पुतिन युक्रेन पर बड़े परमाणू बम से हमला करते हैं तो ये जंग कीव और मौस्खों तक ही सिमित नहीं रहेगी युक्रेन तो तबा होगा ही परमाणू हमले की आँच नेटो देशों तक पहुँचेगी परमाणू हमले के जवाब में नेटो को आक्शन में आना होगा ऐसे में परमाणू युद्ध में गूदना अमेरिका की मजबूरी बन जाएगी जिसका सीधा मतलब होगा तीसरा विश्वियूद एक सच ये भी है कि रूस के पास दुनिया का सबसे शक्तिशाली आटम बम है ऐसा बम जिसका तोड़ दुनिया के किसी भी देश के पास नहीं है पुतिन के इस परमाणू बम का नाम है जार बम जार नाम का ये रूस का हाइड्रोजन बम है इसे दुनिया का सबसे बड़ा परमाणू बम माना जाता है जार रूस के राजाओं की उपादी रही है इसलिए इसे जार बम नाम दिया गया और इस बम को परमाणू बमों के महराजा की तरह पेश किया गया कहते हैं कि अगर रूस का जार बम गिरा तो धर्ती का जर्रा जर्रा ठरा जाएगा यह हाइडरोजन बम अगर अपनी पूरी ताकत के साथ भड़ गया तो पूरी दुनिया का खात्मा कर सकता है रूस ने इस बम को 1961 में बनाया था लेकिन इसके टेस्ट का वीडियो रूस ने साथ बरस बाद दुनिया को दिखाया यह वही वीडियो है जार बम इतना बड़ा था कि इसके लिए खास लड़ाकू जहाज बनाये गया परमाणू हत्यार खास कर परमाणू मुसाईले लड़ाकू जहाजों में रखी जाती है लेकिन जार बम इतना बड़ा था कि उसे विमान से पैराशूट के जरिये लटका कर रखा गया था 30 अक्तूबर 1961 को जार बम का टेस्ट किया गया लड़ाकू जहाज टोपुलॉव 95 ने अरीफ 10 किलोमीटर के उचाई से पैराशूट से जार बम को नुवाया जैमलिया दूइद पर गिराया ताकि विसपोट से पहले गिराने वाला और तस्वीरे ले रहा विमान सुरक्षित दूरी तक पहुँच जाएं रूस के मताविक दोनों विमान 50 किलोमीटर दूर ही पहुँचे थे कि भेंकर विसपोट हुआ विसपोट इतना भेंकर था जिप पूरी दुनिया दहल हुँई दावा किया जाता है कि अमेरिका के लिटल बॉई परमानू बम से 3333 गुना शक्तिशाली है रूस का जार बम रूस का जार बम अमेरिका के लिटल बॉई और फैट मैन जैसा ही है लेकर उन से बहुत बड़ा है और पल भर में बड़े से बड़े शहर को खाग कर सकता है जापान के हिरोशिमा शहर पर गिराए गए परमानू बम लिटल बॉई 14 किलो टन ताकत वाला था जबकि नागसाकी पर गिराए गए फैट मैन जिसने लाखों लोगों की जान पल भर में ले ली उसकी ताकत थी 18 किलो टन वहीं अमेरिका के सबसे शक्तिशाली परमानू बम V83 की पावर 1.2 मेगा टन की है वहीं रूस के जार बम की ताकत 50 से 58 मेगा टन है यानि अमेरिका के सबसे बड़े परमानू बम से करीब 48 गुना अधिक शक्तिशाली यही वज़ा है कि रूस ने जार बम का परिक्षन आक्टिक समुदर में नुवाया जैमलिया के उपर बर्थ में गिराया था ताकि किसी भी तरह की आबादी से धमाके वाली जगा सैक्डों हजारों किलुमिटर तूँ नुवाया कहा जाता है कि रूस ने जिस इलाके में दुनिया के सबसे शक्तिशाली बम का परिक्षन किया वो इलाका धमाके के बाद पूरी तरहां से बदल गया दुनिया ने उस वक्त जापान में पर्मानु बम की तबाही भी देख ली थी लेकिन रूस ने इस परिक्षन से साबित कर दिया कि दोबारा कभी पर्मानु युद छिडा तो दुनिया से मानपता का खात्मा भी हो सकता है यही वज़ा है कि परमाणू युद्ध की आशंका से अमेरिका के राश्चपती खौफ में है। इसी वज़ा से बाइडन ने दुनिया को चेताया है कि पुतिन परमाणू हतियार लॉंच कर सकते हैं। युक्रेन युद्ध पर बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। युक्रेन की सेना पूरी ताकत के साथ काउंटर अटाक में लगी है। और इस नुकलिया पावर प्लांट पर रूस का कपसा है। वही रूस ने बेलरूस में परमाणू खत्यार उतार दिया है। वही नाचो रूस के परमाणू युद्ध के काट खुजने में लगा हुआ है। पुदिन का बढ़ा परमाणू फीवर। नाचो कैंप में फैला फियर। पुदिन के परमाणू बुखार को तोड़ने के लिए क्या करेगा नाचो। कैसे टूटेगा पुदिन का परमाणू बुखार। क्या रूस के खिलाफ अमेरिका लेने वाला है निूकेलियर एक्शन। ये सवाल इसलिए खड़े हो गए हैं क्योंकि रूस ने ले लिया है सबसे बड़ा रिस्क। तीसरे विश्व युद्ध को कर दिया है फिक्स। तैयारी देख पेंटागॉन हुआ परेशान विजन हुआ हैरान। नैचो देशों में खलबली दुनिया परमाणू युद्ध के खौप से जरी। अब मुश्किल है पुतिन को मनाना बन गया नया ठीकाना शुरू हुआ परमाणू बंप लगाना बेलार उस पहुच गया एचंप परमाणू बंक नये सेंटर से ने जो हुआ बेदम क्या थीसरे विशो युद का एपी सेंचर फेलारूस परने बाला है क्या रूस और नैटों के बीच युद बेलारूस की धर्ती पर होने वाला है क्या महीनों से परमाणू हत्यारों की धमकी देते आ रहे पुतिन अब वाकई उन्हें चलाने के मुड में लग रहे हैं रूस नहीं उक्रेन के उत्तर में बेलारूस में परमाणू हत्यार उतार दिया है रूस परमाणू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ ही उक्रेन के पुर्व में खुद बैचा है वही उक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी पुतिन की परमाणू पंटूविया तैना थी वही इसके उत्तर परश्रिम में पॉलेंड के पास रूस के कलिन रात में भी परमाणू हत्यार मौझूद है 1991 में सोवियत संग के पतन के बाद ऐसा पहली बार हुआ है जब रूस का परमाणू बम रूस से बाहर पहुचा है ऐसा पहली बार है जब दुनिया भर में सबसे अधिक परमाणू बम रखने वाले देश ने अपने बॉर्डर के बाहर परमाणू हत्यारों की तैनाती की है बेलारुस में रूस की मिसाईले तनी हुई है बेलारुस में रूस के लड़ाकों विमान गरज रहे हैं बेलारुस में रूस के टैंक तोड़ रहे हैं बेलारुस में रूस के सैनिक मोर्चा बनाकर जटे हुए हैं बेलारुस में रूसी मिसाईलों की तैनाती से नैटों में पहले से ही खलबली मची थी अब बेलारुस में रूस के परमाणू हत्यार भी फिट हो गए है बेला रूस में परमालू बम फिट करने के कदम को नैटो देश क्यों पुतिन का परमालू फीवर करार दे रहे हैं इसे आगे बताएंगे लेकिर रूस के पहले ये देख लिजे कि रूस की किस परमालू तयारी ने नैटो को डरा रखा है एक, दो, तीर, चार, 40 सेकंड में चार हमले, चारों दिशाओं में चार छिकाने दहले पुतिन हुए कृत, समंदर में रूस का परमालू युथ, नैजो हुआ हलकान, अमेरिका परेशान, भिटेन का मिट सकता है नामू निशान दीन में समंदर के अंदर से परमालू हमला रात के अंधिरे में समंदर से परमालू हमला ये रूस का परमालू युद्धा भ्यास है, ये नैजो को डराने का पुतिन का प्रयास है, जेलेंस्की इसे देख अताश है पाल्टिक देश रन होनी के खतरे से उदास है, आखिर रूस के इस परमालू युद्धा भ्यास में क्या खास है इसे युद्धा भ्यास को रूस अपने लड़ाको श्रमता का विस्तार करार दिया है इसे युद्धा भ्यास में रूस के उतरी बेडे के पंडूवी रोधी युद्ध जहाजों ने हिصसा लिया ना सिर्फ हिस्सा लिया बलकि एक काल्पनिक दुश्मन की पंडुबियों को समंदर के अंदर ही जुबो दिया पहला हमला दूसरा हमला तीसरा हमला चौधा हमला पांचवा हमला यह हमले तो कुछ भी नहीं है रूस के युद्धुपोतों ने जलजला ला दिया है रूस समंदर को निकलियर वार का एपी सेंटर बनाने की तैयारी में है समंदर में परमाडु बम का जाल बिछा कर रूस नैटों को निशाना बनाने की तैयारी में है रूस ने अपनी नौसीना के चारो बेड़ों को हाई अलर्ट पर रख दिया है रूस के चारो बेड़े के युद्ध पोद मोर्चा पर टटी हाई अलर्ट पर रूस की परमाडु पंडू भीया समंदर में निकुलियर बॉमर की गरजना समंदर के रास्ते परमालू बब गिराने का अप्ध्यास रूस के राष्टपती वला दिमीर पुती ने उतरी बेड़े को सुपर अलर्ट मोड में रखा है पैसिफिक फिलिट को सचिक परमालू हमलों के लिए अपनी तैयारियों को परखने का काम सौपा है उतर और परशांद के बेड़े की मारक श्रमता को सोवियत दोर से ही जवावी हमलों में मौस्को के मुक्च हत्यार के रूप में देखा गया है इस बेड़े का इस्तिमाल रूस जवावी हमले के लिए करता आया है रूस की नौसेना काला सागर में यूक्रेन पर नजर गड़ाए हुए है हाल ही में नैटो में शामिल हुए फिल्लेंड के रास्ते आने वाले खतों से निपटने के लिए रूस के युदपोत बाल्टिक सागर में डटे हुए है नैटो की हरकतों का जवाब देने के लिए रूस ने अपनी नैवी को आर्किटिक सागर में भी उतार रखा है रूस का प्रशानत बेड़ा भी रूस के पुर्वी किनारे पर प्रशानत महा सागर में सुपर एक्टिव है बड़ा सवाल है कि पूरब से लेकर पश्रिम तक और उत्तर से लेकर दक्षिन तक अपनी नोसेना को अलट मोट मिलाकर रूस क्या संदेश देना चाहता है खासकर उत्तर में अपने युद्धपोतों से मिसाइल बरसा कर क्या रूस अमेरिका को चेतावरी देने की कोशश में है यही वज़य है कि प्रशानत बेड़े के साथ साथ रूस का उत्री बेड़ा भी सूपर एक्टिव है टेक्टिकल नुकलियर हत्यारों से लैस युद्धपोत और पंडूवियों को रूस ने आर्कटिक सागर और बाल्टिक सागर में एक साथ उतार दिया है आर्किटिक सागर और बाल्टिक सागर में टेक्टिकल नुकलियर हत्यारों की मौजूदगी को नैटो देशों के लिए एक गंभीर खत्रा बताया गया है जेनमाल्क, स्वीडन, फिल्लेंड, एस्टोनिया, लात्विया, लिथुआनिया, पोलेंड और जर्मनी की सिमा बाल्टिक सागर से जुड़ी हुई है वही आर्किटिक सागर में परमालू हत्यारों से लैस युद्धपोत और पंडुबियों से सीधा खत्रा नौर्वे, स्वीडन, फिल्लेंड और अमेरिका तक को है दावा किया गया है कि रूस की नौसेना ने अपने युद्धपोत एड्मिरल गोशको को परमालू हत्यारों से लैस करके आर्किटिक सागर में उतार दिया है दरसल आर्किटिक शेत्र की जिम्यदारी रूस के उतरी बेड़े के पास है नौर्वे के खुफिया एजेंसी का दावा है कि रूस ने परमालू युद्ध के सिक्रेट प्लैन को समंदर में आगे बढ़ा दिया है नौर्वे के इंटेलिजन्स सर्विस ने अपनी सलाना खुफिया रिपोर्ट में कहा है कि रूस की नौस सेना के उतरी बेड़े में युद्ध पोतों को टेक्टिकल नुकलियर हत्यारों से लैस किया गया है रिपोर्ट में जहाजों पर लगाए गए परमालू हत्यारों के बारे में बताया गया है रिपोर्ट में दावा किया गया है कि 30 साल में ये पहली बार है जब रूस का बेड़ा परमालू हत्यारों के साथ समंदर में उत्रा है अमेरिका और रूस की बरसो पुरानी जानी दुश्मनी को युक्रेनी युद्ध ने नई धार दे दी है रही सही कसर फिल लेंड को नैटो में मिला कर अमेरिका ने पूरा कर दिया यही वज़ा है कि रूस ने आर्किटिक सागर के साथ साथ अमेरिका के वर्चस्वाले प्रशांत महसागर में शक्ति प्रदर्शन पर उतर आया है रूस के प्रशांत बेड़े में 46 युद्ध पोत हैं प्रशांत बेड़े में युद्ध पोतों में एंटी सम्मरीन मिसाइल शिप भी हैं और एमफेबियस युद्ध पोत भी साथ ही साथ रूस के प्रशांत बेड़े में 24 से 26 पंडूबियां है प्रशांत बेडे के युद्धा भ्यास का मकसद दुश्मन के मिसाइल और हवाई हमलों से रूस को सुरक्षित करना है जिसके लिए रूस की नेवी दुश्मन के पंडूबियों को पता लगा कर उन्हें समंदर के अंदर ही तबाह करने का युद्धा भ्यास कर रही है फेडेरेशन आफ अमेरिकन साइंटिस्ट की एक हालिया रिपोर्ट बताती है के फिल्लेंड के पास मौझूद कोला प्रायोदीप में भी रूस ने पंडूबियों पर तैनाद 350 परमाडू बम लगा रखे हैं सभी परमाडू बम 150 किलो टन की ताकत के हैं यानि कोला प्रायोदीप में मौझूद रूस के एक परमाडू बम हिरोश्मा पर गिरे बम से 10 गुनाधिक शक्तिशाली है फिल्लेंड के नैटों में शामिल होने के बाद अब दावा किया जा रहा है कि पुतिन ने नैटों से भिडने की पूरी तैयारी कर ली है पूला प्रायोदीप में रूस ने बड़े पैमाने पर परमाडू हत्यार जमा कर रखे हैं पूला प्रायोदीप का एक छोटा सा इलाका रूस की परमाडू मिसाईल से लाइस सम्मरिट का पावरफुल सेंटर है यहीं से आर्गटिक के गष्ट भी की जाती है रूस की यह तैयारिया बता रही है कि उप्रायन युद्ध अभी हक भी नहीं हुआ रूस को मनमाफिक जीत भी नहीं मिली उससे पहले ही पुतिर युद्ध के कई मोची एक साथ खोले की तैयारी में है वैवाया त्रिवोगा पॉन्टिक से इजोर कोई रूस बेलारूस की सेना को इसकंदर बलिस्टिक मिसाइल की चेनिंग दे चुका है इस ट्रेनिंग का मतलब है कि बेलारूस के सेनी का पुतिन की परमालू मिसाइल को फायर करना सी कहे है और अब रूस का परमालू बम ही बेलारूस पहुँच गया है अब ऐसे में ऑर्डर पुतिन का होगा या फिर बेलारूस के राश्ठपती अलेकसेंडर लुकाश्रेंको का ये बड़ा सवाल है लेकिन अगर मिसाइल बेलारूस में है तो इसमें लुकाश्रेंको के आर्डर से कौन इंकार करेगा अमेरिका के राष्ट्रपती को क्या डर सता रहा है वाइट हाउस में खौफ का क्यूं प्रसारण हो रहा है वाइट हाउस के टीवी स्क्रीन पर बाइडन को क्या दिखाया जा रहा है बाइडन को ये क्यूं दिखाया जा रहा है क्या अमेरिका पर कोई बड़ा खत्रा आने वाला है क्या अमेरिका पर हमला होने वाला है आखिर दुनिया के सबसे बड़ी सुपर पावर के प्रेजिडेंट यू डरे हुए है बाइडन के सपने में किस बटन के डरावने सपने आ रहे है जवाब है बाइडन को डर है कि पुतिन परमानू हत्यारों का इस्तिमाल करने वाले है बाइडन का कहना है कि पुतिन के परमानू हत्यारों के इस्तिमाल का खत्रा वास्तविक है परमानू युद्ध को लेकर पुतिन क्या सोचते हैं यहों की धमकियों से साफ हो जाता है पुतिन साफ साफ शब्दों में नेटो देश को चिता चुके हैं युक्रेन को जितनी लंबी दूरी की मिसाइले मिलेंगी रूस खत्रे को अपनी सीमा से उतना ही दूर कर देगा रूस ने युक्रेन के उत्तर में बेला रूस में परमानु हत्यार उतार दिया है रूस परमाणू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ युक्रेन के पूर्व में खुद बैठा है वहीं युक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी पुतिंग की परमाणू पंडुप्या तैना थे और उनके उत्तर पश्चिम में पोलन के पास रूस के किलिनिन ग्रा में भी परमाणू हत्यार मौझू है पश्चिमी मीडिया के दावों को माने तो अमेरिका के राष्टपती बाइडन को डर सताने लगा है कि पुतिन कभी भी परमाणू हमला कर सकते हैं इसलिए पुतिन ने पडोसी देश बेलरूस में परमाणू हत्यारों को तैनात किया है ताकि वो आसानी से यौरप के किसी भी देश में परमाणू हमला कर सके पुटीन का बढ़ा परमाणू फिवर पुटीन की सेना हत्यारों की कमी से जूज रही है और वो युक्रेन के कई लाकों से पीछे हट रही है जिससे वौकलाए पुटीन युद्ध खतम करने के लिए युक्रेन पर परमाणू हमला कर सकते हैं परमाणू हमले का विकल्प नमबर एक परमाणू हमले का विकल्प नमबर दू परमाणू हमले का विकल्प नमबर तीन परमाणू हमले का विकल्प नमबर चार परमाणू हमले के इन चार विकल्प में से किसी भी एक विकल्प का इस्तिमाल हुआ तो वो होगा जिसे देखकर पूरी दुनिया दहल जाए अगर न्यूक्लियर वार का नमबर आया तो दुनिया की तस्वीर पूरी दरह से बदल जाएगी परमाणू बम दुनिया के जिस हिस्से पर इरेगा वो वीरान हो जाएगा वहाँ की धर्ती बंजर हो जाएगी उस परमाणू युद के आगे युक्रेन युद के ये धमाके भी बहुत छोटे साबित होंगे ऐसा एक भी दिन नहीं है जब अमेरिका के वाइट हाउज में न्यूक्लियर बम पर सीक्रिट मीटिंग नहीं होती एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरता जब बाइडन प्रशासन अपने अटम बम वाले दुश्मनों पर मन्थन नहीं करता बाइडन के ओफिस में रूस के राष्टपती पुतिन की रणनीती पर चर्चा तो होती है पश्चिमी मीडिया की एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अगर पुतिन परमानू युद्ध करेंगे तो उसे तीन चरण में अन्जाम देंगे पुतिन के परमानू युद्ध का स्टेप वन परमानू परिक्षन युक्रेन को डराने के लिए पुतिन सबसे पहले वो करेंगे जो रूस ने पिछले 33 साल में नहीं किया है परमानू परिक्षन पर्माणू विज्ञानिकों का कहना है कि फुतिन यूक्रेन की सेना में खौफ भणने के लिए एक बार फिर निूकलियर टेस्ट कर सकते हैं रूस ने अपना पहला पर्माणू परिक्षन 29 अगस्त 1990 को किया था रूस ने आखरी बार 24 अक्तूबर 1990 को निूकलियर टेस्ट किया था रूस ने अब तक कुल 715 पर्माणू परिक्षन किये हैं जिन में 496 अंडरग्राउंड रहे हैं पर्माणू परिक्षन करने वाला रूस दुनिया का दूसरा देश बना था जानकारों का मानना है कि पुतिन दुनिया को दिखाने के लिए एक बार फिर पर्माणू परिक्षन के तौर पर नया धमाका कर सकते हैं दुनिया में अब तक 2069 पर्माणू परिक्षन हुए हैं इन में सबसे अधिक 2030 पर्माणू परिक्षन अमेरिका ने किये 715 न्यूकले टेस्ट करने वाला रूस दुनिया का दूसरा सबसे अधिक पर्माणू परिक्षन करने वाला देश है दावा किया जा रहा है कि युक्रेन युद्ध के दोरान पश्चिमी देशों पर दबाव बनाने के लिए रूस एक बार फिर न्यूक्लियर टेस्ट कर सकता है अगर रूस का ये दाव काम कर गया और जेलेंस की हत्यार रखने को मान गए तो ठी नहीं तो रूस परमानु युद्ध के दूसरे स्टेप की ओर बढ़ जाएगा युक्रेन युद्ध में पुतिन की सेना अपने तक्टिकल नूक्लियर हत्यारों का इस्तिमाल कर सकती है टैक्टिकल न्यूक्लियर हत्यार छोटे पर्मानू बम होते हैं जो बड़े पर्मानू बम के मुकाबले कम दाइरे में रेडियेशन पहलाते हैं लेकिन एक सच ये भी है कि टैक्टिकल न्यूक्लियर बम जहां गिरेगा वहाँ विद्वन्स बड़े पर्मानू बम की तरह ही करेगा ठीक वैसे ही आग बरसेगी, ठीक वैसे ही रेडियेशन फैलेगा लेकिन बड़े पर्मानू बम के मुकाबले टैक्टिकलिकल नुक्लियर बम की रेंज कम होगी रूज के पास करीब 2000 टैक्टिकलिकल नुक्लियर बम है सबसे छोटे टैक्टिकलियर बम की भी शमता एक किलो टन या उससे भी कम है जो एक हजार टन विस्पोटक TNT के बराबर तबाहि लाएगा दावा किया जा रहा है कि रूस इसलिए भी टैक्टिकल न्यूक्लियर बम को खोणने का फैसला ले सकता है क्योंकि उनका ये कदम एक तरफ यूक्रेन की हिम्मत को तोड़ देगा तो वहीं दूसरी तरफ अमेरिका तक भी सीधा और कड़ा संदेश पहुँच जाएगा लेकिन अगर इतने पर भी यूक्रेन नहीं माना, युद ही ढाना तो फिर पुतिन परमानु युद के आखरी स्टेप की ओर बढ़ जाएंगे पुतिन के परमानु युद का स्टेप तीन, परमानु बम से हमला रूस का परमानु बम युक्रेन के जिस हिस्से पर गिरेगा वो विरान हो जाएगा वहां की धर्ती बंजर हो जाएगी, आस्मान काली हो जाएगी यहां तक की सूरज की किरणे धर्ती पर नहीं पहुँच पाएगी अगर पुतिन युक्रेन पर बड़े परमानु बम से हमला करते हैं तो ये जंग कीव और मॉस्खों तक ही सिमित नहीं रहेगी युक्रेन तो तबा होगा ही परमानु हमले की आच नेटो देशों तक पहुचेगी परमानु हमले के जवाब में नेटो को आक्शन में आना होगा ऐसे में परमानु युद्ध में गूदना अमेरिका की मजबूरी बन जाएगी जिसका सीधा मतलब होगा तीसरा विश्वियुद एक सच ये भी है कि रूस के पास दुनिया का सबसे शक्तिशाली आटम बम है ऐसा बम जिसका तोड़ दुनिया के किसी भी देश के पास नहीं है पुतिन के इस परमानु बम का नाम है जार बम जार नाम का ये रूस का हाइड्रोजन बम है इसे दुनिया का सबसे बड़ा परमानु बम माना जाता है जार रूस के राजाओं की उपादी रही है इसलिए इसे जार बम नाम दिया गया और इस बम को परमानु बमों के महराजा की तरह पेश किया गया कहते हैं कि अगर रूस का जार बम गिरा तो धर्ती का जर्रा जर्रा ठर्रा जाएगा यह हाइडरोजन बम अगर अपनी पूरी ताकत के साथ भड़ गया तो पूरी दुनिया का खात्मा कर सकता है रूस ने इस बम को 1961 में बनाया था लेकिन इसके टेस्ट का वीडियो रूस ने साथ बरस बाद दुनिया को दिखाया ये वही वीडियो है जार बम इतना बड़ा था कि इसके लिए खास लडाकू जहाज बनाया गया परमाणू हत्यार खास कर परमाणू मुसाईले लडाकू जहाजों में रखी जाती है लेकिन जार बम इतना बड़ा था कि उसे विमान से पैराशूट के जरिये लटका कर रखा गया था 30 अक्तूबर 1961 को जार बम का टेस्ट किया गया लडाकू जहाज टोपोलोव 95 ने तरीब 10 किलोमीटर के उचाई से पैराशूट से जार बम को नुवाया जैमलिया दूइद पर गिराया ताकि विसपोट से पहले गिराने वाला और तस्वीरे ले रहा विमान सुरक्षित दूरी तक पहुँच जाएं रूस के मताविक दोनों विमान 50 किलोमीटर दूर ही पहुँचे थे कि भेंकर विसपोट हुआ विसपोट इतना भेंकर था कि पूरी दुनिया दहल ही दावा किया जाता है कि अमेरिका के लिटल बॉई परमानु बम से 3333 गुना शक्तिशाली है रूस का जार बम रूस का जार बम अमेरिका के लिटल बॉई और फैट मैन जैसा ही है लेगन उन से बहुत बड़ा है और पल भर में बड़े से बड़े शहर को खाक कर सकता है जापान के हिरोशिमा शहर पर गिराए गए परमानु बम लिटल बॉई 14 किलो टन ताकत वाला था जबकि नागसाकी पर गिराए गए फैट मैन जिसने लाखों लोगों की जान पल भर में ले ली उसकी ताकत थी 18 किलो टन वहीं अमेरिका के सबसे शक्तिशाली परमानु बम वी-83 की पावर 1.2 मे टन की है वहीं रूस के जार बम की ताकत 50 से 58 मेगा टन है यानि अमेरिका के सबसे बड़े परमानु बम से قریب 48 गुना अधिक शक्तिशाली यही वज़ा है कि रूस ने जार बम का परिक्षन आक्टिक समुद्र में नुवाया जैमलिया के उपर बर्थ में गिराया था ताकि किसी भी तरह की आबादी से धमाके वाली जगा सैक्डों हजारों किलुमिटर तूँए कहा जाता है कि रूस ने जिस इलाके में दुनिया के सबसे शक्तिशाली बम का परिक्षन किया वो इलाका धमाके के बाद पूरी तरहां से बदल गया दुनिया ने उस वक्त जापान में परमानु बम की तबाही भी देख ली थी लेकिन रूस ने इस परिक्षन से साबित कर दिया कि दोबारा कभी परमानु युद छिड़ा तो दुनिया से मानपता का खात्मा भी हो सकता है यही वज़ा है कि परमानु युद की आशंका से अमेरिका के राश्चपती खौफ में है इसी वज़ा से बाइडन ने दुनिया को चेताया है कि पुतिन परमानु हतियार लाउंच कर सकते हैं युक्रेणी युद पर बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है युक्रेणी की सेना पूरी ताकत के साथ काउंटर अटाक में लगी है युक्रेणी ने दावा ये किया है कि उसने अब कई इलाकों पर कभजे की रन्नीती अपना ली है इसके साथ ही रूस की सेना का कभजा भी लगतार जारी है जापुरीजिया के पास एक इलाका है जहांपर कबजा किया गया है इसके साथ ही जापुरीजिया इलाके में मिली जीत को यूकरेन बहुत बड़ी जीत करार दे रहा है जापुरीजिया इलाके में यूकरेन को मिली जीत इसलिए भी जादा बड़ी हो जाती है क्योंकि जापुरीजिया में यूरोप का सबसे बड़ा न्यूक्लिया पावर प्लांट है और इस न्यूक्लिया पावर प्लांट पर रूस का कपसा है वही रूस ने बेलरूस में परमाणू खत्यार उतार दिया है वही नाटो रूस के परमाणू युद्ध के काट खुजने में लगा हुआ है पुदीन का बढ़ा परमाणू फीवर नाटो कैम्प में फैला फीर पुदीन के परमाणू बुखार को तोड़ने के लिए क्या करेगा नाटो कैसे तूटेगा पुदीन का परमाणू बुखार क्या रूस के खिलाफ अमेरिका लेने वाला है नियूकिलियर एक्शन ये सवाल इसलिए खड़े हो गए हैं क्योंकि रूस ने ले लिया है सबसे बड़ा रिस्क तीसरे विश्व युद्ध को कर दिया है फिक्स तैयारी देख पेंटागॉन हुआ परेशान विजन हुआ हैरान नैचो देशों में खल बली दुनिया परमाणू युद्ध के खौप से जरी अब मुश्किल है पुतिन को मनाना बन गया नया ठीकाना शुरू हुआ परमाणू बबब को लगाना बेलारुस पहुच गया एचंप परमाणू बब कर नये सेंटर से ने जो हुआ बेदम क्या थीसरे वेशो युद का एपी सेंचर फेलारुस परने वाला है क्या रूस और नयटों के बीच युद बेलारुस की धर्ती पर होने वाला है क्या महीनों से परमाणू हत्यारों की धमकी देते आ रहे पुतिन अब वाकई उन्हें चलाने के मुड में लग रहे है रूस नहीं उक्रेन के उत्तर में बेलारुस में परमाणू हत्यार उतार दिया है रूस परमाणू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ ही उक्रेन के पुर्म में खुद बैचा है वही उक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी पुतिन की परमाणू पंटूविया तैना थी वही इसके उत्तर परश्रिम में पोलेंड के पास रूस के कलिन रात में भी परमाणू हत्यार मुझूद है 1991 में सोवियत संग के पतन के बाद ऐसा पहली बार हुआ है जब रूस का परमाणू बम रूस से बाहर पहुच रहे है ऐसा पहली बार है जब दुनिया भर में सबसे अधिक परमाणू बम रखने वाले देश ने अपने बॉर्डर के बाहर परमाणू हत्यारों की तैनाती की है बेलारूस में रूस की मिसाईले तनी हुई है बेलारूस में रूस के लड़ाकों विमान गरज रहे हैं बेलारूस में रूस के टैंक तोड़ रहे हैं बेलारूस में रूस के सैनिक मोर्चा बनाकर जटे हुए हैं बेलारूस में रूसी मिसाईलों की तैनाती से नैटो में पहले से ही खलबली मची थी। अब बेलारूस में रूस के परमालू हत्यार भी फिट हो गए हैं। बेला रूस में परमालू बम फिट करने के कदम को नैटो देश क्यों पुतिन का परमालू फीवर करार दे रहे हैं इसे आगे बताएंगे लेकिर रूस के पहले ये देख लीजे कि रूस की किस परमालू तयारी ने नैटो को डरा रखा है एक, दो, तीर, चार, 40 सेकंड में चार हमले, चारों दिशाओं में चार छिकाने दहले पुतिन हुए कृत, समंदर में रूस का परमालू युथ, नैजो हुआ हलकान, अमेरिका परेशान, भिटेन का मिट सकता है नामू निशान दीन में समंदर के अंदर से परमालू हमला रात के अंधेरे में समंदर से परमालू हमला ये रूस का परमालू युद्धा भ्यास है, ये नैजो को डराने का पुतिन का प्रयास है, जेलिंस्की इसे देख अताश है पाल्टिक देश रन होनी के खतरे से उदास है, आखिर रूस के इस परमालू युद्धा भ्यास में क्या खास है इसे युद्धा भ्यास को रूस अपने लड़ा को श्रमता का विस्तार करार दिया है इसे युद्धा भ्यास में रूस के उतरी बेड़े के पंडूवी रोधी युद्ध जहाजों ने हिस्सा लिया ना सिर्फ हिस्सा लिया बलकि एक काल्पनिक दुश्मन के पंडूवियों को समंदर के अंदर ही जुवो दिया पहला हमला दूसरा हमला तीसरा हमला चौधा हमला पांचवा हमला यह हमले तो कुछ भी नहीं है रूस के युद्ध पोतों ने जलजला ला दिया है रूस समंदर को निकलियर वार का एपी सेंटर बनाने की तैयारी में है समंदर में परमाडू बम का जाल बिछा कर रूस नैटों को निशाना बनाने की तैयारी में है रूस ने अपनी नौसीना के चारों बेड़ों को हाई अलर्ट पर रख दिया है रूस के चारों बेड़े के युद्ध पोद मोर्चा पर टटे हाई अलर्ट पर रूस की परमाडू पंडूबियां समंदर में निकुलियर बॉमर की गर्जना समंदर के रास्ते परमालू बब गिराने का अप्ध्यास रूस के राष्टपती वला दिमीर पुती ने उतरी बेड़े को सुपर अलर्ट मोड में रखा है पैसिफिक फिलिट को सचिक परमालू हमलों के लिए अपनी तैयारियों को परखने का काम सौपा है उत्तर और परशांत के बेड़े की मारक श्रमता को सोवियत दौर से ही जवावी हमलों में मौस्को के मुख्यार के रूप में देखा गया है इस बेड़े का इस्तिमाल रूस जवावी हमले के लिए करता आया है रूस की नौसेना काला सागर में यूक्रेन पर नजर गड़ाए हुए है हाल ही में नैटो में शामिल हुए फिल्लेंड के रास्ते आने वाले खतों से निपटने के लिए रूस के युधपोत बाल्टिक सागर में डटे हुए है नैटो की हरकतों का जवाब देने के लिए रूस ने अपनी नैवी को आर्किटिक सागर में भी उतार रखा है रूस का प्रशानत बेड़ा भी रूस के पुर्वी किनारे पर प्रशानत महा सागर में सुपर एक्टिव है बड़ा सवाल है कि पूरब से लेकर पश्रिम तक और उत्तर से लेकर दक्षिन तक अपनी नोसेना को अलर्ट मोट मिलाकर रूस क्या संदेश देना चाहता है खासकर उत्तर में अपने युद्धपोतों से मिसाइल बरसा कर क्या रूस अमेरिका को चेतावरी देने की कोशश में है यही वज़य है कि प्रशानत बेड़े के साथ साथ रूस का उत्री बेड़ा भी सूपर एक्टिव है टेक्टिकल नुकलियर हत्यारों से लैस युद्धपोत और पंडूवियों को रूस ने आर्कटिक सागर और बाल्टिक सागर में एक साथ उतार दिया है आर्किटिक सागर और बाल्टिक सागर में टेक्टिकल नुकलियर हत्यारों की मौजूदगी को नैटो देशों के लिए एक गंभीर खतरा बताया गया है जेनमाल्क, स्वीडन, फिल्लेंड, एस्टोनिया, लात्विया, लिथुआनिया, पोलेंड और जर्मनी की सिमा बाल्टिक सागर से जुड़ी हुई है वही आर्किटिक सागर में परमालु हत्यारों से लैस, युद्धपोत और पंडुबियों से सीधा खतरा नौर्वे, स्वीडन, फिल्लेंड और अमेरिका तक को है दावा किया गया है कि रूस की नौसेना ने अपने युद्धपोत एड्मिरल गोशको को परमालु हत्यारों से लैस करके आर्किटिक सागर में उतार दिया है दरसल आर्किटिक शेत्र की जिम्यदारी रूस के उतरी बेड़े के पास है नौर्वे के खुफिया एजेंसी का दावा है कि रूस ने परमालु युद्ध के सिक्रेट प्लैन को समंदर में आगे बढ़ा दिया है नौर्वे के इंटेलिजन्स सर्विस ने अपनी सलाना खुफिया रिपोर्ट में कहा है कि रूस की नौस सेना के उतरी बेड़े में युद्ध पोतों को टेक्टिकल नुकलियर हत्यारों से लैस किया गया है रिपोर्ट में जहाजों पर लगाए गए परमालु हत्यारों के बारे में बताया गया है रिपोर्ट में दावा किया गया है कि 30 साल में ये पहली बार है जब रूस का बेड़ा परमाणू हत्यारों के साथ समंदर में उत्रा है अमेरिका और रूस की बरसो पुरानी जानी दुश्मनी को यूकरेनी युद्ध ने नई धार दे दी है रही सही कसर फिल लेंड को नैटो में मिला कर अमेरिका ने पूरा कर दिया यही वज़ा है कि रूस ने आर्किटिक सागर के साथ साथ अमेरिका के वर्चस्वाले प्रशांत महसागर में शक्ति प्रदर्शन पर उतर आया है रूस के प्रशांत बेड़े में 46 युद्ध पोत हैं प्रशांत बेड़े में युद्ध पोतों में एंटी सम्मरीन मिसाइल शिप भी हैं और एमफेबियस युद्ध पोत भी साथ ही साथ रूस के प्रशांत बेड़े में 24 से 26 पंडूबियां है प्रशांत बेडे के युद्धा भ्यास का मकसद दुश्मन के मिसाइल और हवाई हमलों से रूस को सुरक्षित करना है जिसके लिए रूस की नेवी दुश्मन के पंडूबियों को पता लगा कर उन्हें समंदर के अंदर ही तबाह करने का युद्धा भ्यास कर रही है फेडेरेशन आफ अमेरिकन साइंटिस्ट की एक हालिया रिपोर्ट बताती है के फिल्लेंड के पास मौझूद कोला प्रायोदीप में भी रूस ने पंडूबियों पर तैनाद 350 परमाडू बम लगा रखे हैं सभी परमाडू बम 150 किलो टन की ताकत के हैं यानि कोला प्रायोदीप में मौझूद रूस के एक परमाडू बम हिरोश्मा पर गिरे बम से 10 गुनाधिक शक्तिशाली है फिल्लेंड के नैटों में शामिल होने के बाद अब दावा किया जा रहा है कि पुतिन ने नैटों से भिडने की पूरी तैयारी कर ली है कोला प्रायोदीप में रूस ने बड़े पैमाने पर परमाडू हत्यार जमा कर रखे हैं कोला प्रायोदीप का एक छोटा सा इलाका रूस की परमाडू मिसाल से लाइस सम्मरिट का पावरफुल सेंटर है यहीं से आर्गटिक के गष्ट भी की जाती है रूस की यह तैयारिया बता रही है कि उप्रायन युद्ध अभी हक भी नहीं हुआ रूस को मनमाफिक जीत भी नहीं मिली उससे पहले ही पुतिर युद्ध के कई मोची एक साथ खोले की तैयारी में है वहाया त्रिवोगा पुतिक्स एफ्ट रूस की सेना को इसकंदर बलिस्टिक मिसाइल की चेरिंग दे चुका है इस ट्रेंग का मतलब है कि बेलारूस के सेनी का पुतिन की परमाडू मिसाइल को फायर करना से गहें अब रूस का परमाडू बम ही बेलारूस पहुच गया है अब ऐसे में आउडर पुतिन का होगा या फिर बेलारूस के राश्टपती अलेकसेंडर लुकाशेंको का ये बड़ा सवाल है लेकिन अगर मिसाइल बेलारूस में है तो इस पर लुकाशेंको के ओडर से कौन इंकार करेगा होने वाला है आखिर दुनिया के सबसे बड़ी सुपर पावर के प्रेजिडेंट यू डरे हुए बाइडन के सपने में किस बटन के डरावने सपने आ रहे हैं जवाब है बाइडन को डर है कि पुतिन परमानू हत्यारों का इस्तिमाल करने वाले हैं बाइडन का कहना है कि पुतिन के परमानू हत्यारों के इस्तिमाल का खत्रा वास्तविक है परमानू युद को लेकर पुतिन क्या सोचते हैं यहों की धमकियों से साफ हो जाता है पुतिन साफ साफ शब्दों में नेटो देश को चिता चुके हैं युक्रेन को जितिनी लंबी दूरी की मिसाइले मिलेंगी रूस खत्रे को अपनी सीमा से उतना ही दूर कर देगा रूस ने युक्रेन के उत्तर में बेला रूस में परमानू हत्यार उतार दिया है रूस परमानू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ युक्रेन के पूर्व में खुद बैठा है वहीं युक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी पुतिन की परमाणू पड़ुप्या तैना थे और उनके उत्तर पश्चिम में पोलन के पास रूस के किलिनिन ग्राथ में भी परमाणू हत्यार मौजूर है पश्चिमी मीडिया के दावों को माने तो अमेरिका के राष्टपती बाइडन को डर सताने लगा है कि पुतिन कभी भी परमाणू हमला कर सकते हैं इसलिए पुतिन ने पडोसी देश बेलरूस में परमाणू हत्यारों को तैनाद किया है ताकि वो आसानी से योरप के किसी भी देश पर परमाणू हमला कर सके पुतिन का बढ़ा परमाणू फीवर पश्यवी मीडिया के मताबिक बाइडन को लगता है कि पुतिन की सेना हत्यारों की कमी से जूज रही है और वो युक्रेन के कई लाकों से पीछे हट रही है जिससे वौकलाए पुतिन युद्ध खतम करने के लिए युक्रेन पर परमाणू हमला कर सकते हैं परमाणू हमले का विकल्प नमबर एग परमाणू हमले का विकल्प नमबर दू परमाणू हमले का विकल्प नमबर तीन परमाणू हमले का विकल्प नमबर चार परमाणू हमले के इन चार विकल्प में से किसी भी एक विकल्प का इस्तिमाल हुआ तो वो होगा जिसे देखकर पूरी दुनिया दहल जाए अगर न्यूक्लियर वार का नमबर आया तो दुनिया की तस्वीर पूरी तरह से बदल जाएगी परमाणू बम दुनिया के जिस हिस्से पर इरेगा वो वीरान हो जाएगा वहाँ की धर्ती बंजर हो जाएगी उस परमाणू युद के आगे युक्रेन युद के ये धमाके भी बहुत छोटे साबित होंगे ऐसा एक भी दिन नहीं है जब अमेरिका के वाइट हाउज में न्यूक्लियर बम पर सीक्रिट मीटिंग नहीं होती एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरता जब बाइडन प्रशासन अपने अटम बम वाले दुश्मनों पर मन्थन नहीं करता बाइडन के ऑफिस में रूस के राष्टपती पुतिन की रणनीती पर चर्चा तो होती है पश्चिमी मीडिया की एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अगर पुतिन परमानू युद्ध करेंगे तो उसे तीन चरण में अन्जाम देंगे पुतिन के परमानू युद्ध का स्टेप वन परमानू परिक्षन युक्रेन को डराने के लिए पुतिन सबसे पहले वो करेंगे जो रूस ने पिछले 33 साल में नहीं किया है परमानू परिक्षन परमाणू विज्ञानिकों का कहना है कि फुतिन यूक्रेन की सेना में खौफ भणने के लिए एक बार फिर निूकलियर टेस्ट कर सकते हैं रूस ने अपना पहला परमाणू परिक्षण 29 अगस्त 1990 को किया था रूस ने आखरी बार 24 अक्तूबर 1990 को निूकलियर टेस्ट किया था रूस ने अब तक कुल 715 परमाणू परिक्षण किये हैं जिन में 496 अंडरग्राउंड रहे हैं परमाणू परिक्षण करने वाला रूस दुनिया का दूसरा देश बना था जानकारों का मानना है कि पुतिन दुनिया को दिखाने के लिए एक बार फिर परमाणू परिक्षण के तौर पर नया धमाका कर सकते हैं दुनिया में अब तक 2069 परमाणू परिक्षण हुए हैं इन में सबसे अधिक 2030 परमाणू परिक्षण अमेरिका ने किये 715 न्यूकले टेस्ट करने वाला रूस दुनिया का दूसरा सबसे अधिक परमाणू परिक्षण करने वाला देश है दावा किया जा रहा है कि युक्रेन युद्ध के दोरान पश्चिमी देशों पर दबाव बनाने के लिए रूस एक बार फिर न्यूक्लियर टेस्ट कर सकता है अगर रूस का ये दाव काम कर गया और जेलेंस की हत्यार रखने को मान गए तो ठीक नहीं तो रूस परमानु युद्ध के दूसरे स्टेप की ओर बढ़ जाएगा पुतिन के परमानु युद्ध का स्टेप टू टैक्टिकल न्यूक्लियर बम युक्रेन युद्ध में पुतिन की सेना अपने टैक्टिकल न्यूक्लियर हत्यारों का इस्तिमाल कर सकती है जहां गिरेगा, वहाँ विद्वन्स बड़े पर्मानू बम की तरह ही करेगा, ठीक वैसे ही आग बरसेगी, ठीक वैसे ही रेडियेशन फैलेगा, लेकिन बड़े पर्मानू बम के मुकाबले टैक्टिकल न्यूकलियर बम की रेंज कम होगी। दावा किया जा रहा है कि रूस इसलिए भी टैक्टिकल न्यूकलियर बम को खोणने का फैसला ले सकता है, क्योंकि उनका ये कदम एक तरफ यूकरेन की हिम्मत को तोड़ देगा, तो वहीं दूसरी तरफ अमेरिका तक भी सीधा और कड़ा संदेश पहुँच जाएगा, लेक पुतिन के परमानु युद का स्टेप 3 परमानु बम से हमला रूस का परमानु बम यूकरेन के जिस हिस्से पर गिरेगा वो विरान हो जाएगा, वहां की धर्ती बंजर हो जाएगी, आसमान काली हो जाएगी यहां तक की सूरज की किरणे धर्ती पर नहीं बहुंच पाएंगी अगर पुतिन युक्रेन पर बड़े परमाणू बम से हमला करते हैं तो ये जंग कीव और मौस्खों तक ही सिमित नहीं रहेगी युक्रेन तो तबा होगा ही परमाणू हमले की आँच नेटो देशों तक पहुँचेगी परमाणू हमले के जवाब में नेटो को आक्शन में आना होगा ऐसे में परमाणू युद्ध में गूदना अमेरिका की मजबूरी बन जाएगी जिसका सीधा मतलब होगा तीसरा विश्मियुद एक सच ये भी है कि रूस के पास दुनिया का सबसे शक्तिशाली आटम बम है ऐसा बम जिसका तोड़ दुनिया के किसी भी देश के पास नहीं है पुतिन के इस परमाणू बम का नाम है जार बम जार नाम का ये रूस का हाइड्रोजन बम है इसे दुनिया का सबसे बड़ा परमाणू बम माना जाता है जार रूस के राजाओं की उपादी रही है इसलिए इसे जार बम नाम दिया गया और इस बम को परमाणू बमों के महराजा की तरह पेश किया गया कहते हैं कि अगर रूस का जार बम गिरा तो धर्ती का जर्रा जर्रा ठरा जाएगा यह हाइडरोजन बम अगर अपनी पूरी ताकत के साथ भड़ गया तो पूरी दुनिया का खात्मा कर सकता है रूस ने इस बम को 1961 में बनाया था लेकिन इसके टेस्ट का वीडियो रूस ने साट वरंस बाद दुनिया को दिखाया यह वही वीडियो है जार बम इतना बड़ा था कि इसके लिए खास लड़ातु जहाज बनाया गया परमाणू हतियार खास कर परमाणू नुसाइले लड़ातु जहाजों में रखी जाती है लेकिन जार बम इतना बड़ा था कि उसे विमान से पैराशूट के जरिये लटका कर रखा गया था 30 अक्तूबर 1961 को जार बम का टेस्ट किया गया लडाकु जहाज टोफुलॉव 95 ने अरीब 10 किलुमीटर की उचाई से पैराशूट से जार बम को नुवाया जैमलिया दूइद पर गिराया ताकि विस्पोट से पहले गिराने वाला और तस्वीरे ले रहा विमान सुरक्षित दूरी तक पहुँच जाएं रूस के मताविक दोनों विमान 50 किलुमीटर दूर ही पहुँचेते कि भेंकर विस्पोट हुआ विस्पोट इतना भेंकर था जिपूरी दुनिया दहल हुई दावा किया जाता है कि अमेरिका के लिटिल बॉई परमानू बम से 3333 गुना शक्तिशाली है रूस का जार बम रूस का जार बम अमेरिका के लिटिल बॉई और फैट मैन जैसा ही है लेकिन उनसे बहुत बड़ा है और पल भर में बड़े से बड़े शहर को खाक कर सकता है जापान के हिरोशिमा शहर पर गिराए गए परमानू बम लिटिल बॉई 14 किलो टन ताकत वाला था जबकि नागसाकी पर गिराए गए फैट मैन जिसने लाखों लोगों की जान पल भर में ले ली उसकी ताकत थी 18 किलो टन वहीं अमेरिका के सबसे शक्तिशाली परमानू बम V83 की पावर 1.2 मेगा टन की है वहीं रूस के जार बम की ताकत 50 से 58 मेगा टन है यानि अमेरिका के सबसे बड़े परमानू बम से करीब 48 गुना अधिक शक्तिशाली यही वज़ा है कि रूस ने जार बम का परिक्षन आक्टिक समुदर में नुवाया जैमलिया के उपर बर्थ में गिराया था ताकि किसी भी तरह की आबादी से धमाके वाली जगा सैक्डो हजारों किलुमिटर दूरू कहा जाता है कि रूस ने जिस इलाके में दुनिया के सबसे शक्तिशाली बम का परिक्षन किया वो इलाका धमाके के बाद पूरी तरहां से बदल गया दुनिया ने उस वक्ट जापान में परमानु वम की तबाही भी देख ली थी लेकिन रूस ने इस परिक्षन से साबित कर दिया कि दोबारा कभी परमानु युद छिड़ा तो दुनिया से मानपता का खात्मा भी हो सकता है यही वज़ा है कि परमाणू युद्ध की आशंका से अमेरिका के राश्चपती खौफ में है। इसी वज़ा से बाइडन ने दुनिया को चेताया है कि पुतिन परमाणू हतियार लॉंच कर सकते हैं। युक्रेन युद्ध पर बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। युक्रेन की सेना पूरी ताकत के साथ काउंटे अटाक में लगी है। और इस नुकलिया पावर प्लांट पर रूस का कपसा है। वही रूस ने बेलरूस में परमाणू खत्यार उतार दिया है। वही नाचो रूस के परमाणू युद्ध के काट खोजने में लगा हुआ है। पुदिन का बढ़ा परमाणू फीवर। नैटो कैंप में फैला फियर। पुदिन के परमाणू बुखार को तोड़ने के लिए क्या करेगा नैटो। कैसे टूटेगा पुदिन का परमाणू बुखार। क्या रूस के खिलाफ अमेरिका लेने वाला है निूकिलियर एक्शन। ये सवाल इसलिए खड़े हो गए हैं क्योंकि रूस ने ले लिया है सबसे बड़ा रिस्क। तीसरे विश्व युद्ध को कर दिया है फिक्स। तैयारी देख पेंटागॉन हुआ परेशान विजन हुआ हैरान। नैजो देशों में खलबली दुनिया परमाणू युद्ध के खौप से जरी। अब मुश्किल है पुतिन को मनाना बन गया नया ठीकाना शुरू हुआ परमाणू बंको लगाना बेलार उस पहुच गया एटम परमाणू बंक के नये सेंटर से ने जो हुआ बेदम क्या तीसरे वेशो युद का एपी सेंटर लारूस परने वाला है क्या रूस और नयटों के बीच युद बेलारूस के धर्ती पर होने वाला है क्या महीनों से परमाणू हत्यारों की धमकी देते आ रहे पुतिन अब वाकई उन्हें चलाने के मूड में लग रहे हैं रूस नहीं उक्रेन के उत्तर में बेलारूस में परमाणू हत्यार उदार दिया है रूस परमाणू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ ही उक्रेन के पुर्व में खुद बैचा है वही उक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी पुतिन की परमाणू पंटूविया तैना थी वही इसके उत्तर परश्रिम में पॉलेंड के पास रूस के कलिन रात में भी परमाणू हत्यार मौजूद है 1991 में सोवियत संग के पतन के बाद ऐसा पहली बार हुआ है जब रूस का परमाणू बम रूस से बाहर पहुचछा है ऐसा पहली बार है जब दुनिया भर में सबसे अधिक परमाणू बम रखने वाले देश ने अपने बॉर्डर के बाहर परमाणू हत्यारों की तैनाती की है बेलारुस में रूस की मिसाईले तनी हुई है बेलारुस में रूस के लड़ाकों विमान गरज रहे हैं बेलारुस में रूस के टैंक तोड़ रहे हैं बेलारुस में रूस के सैनिक मोर्चा बनाकर जटे हुए हैं बेलारुस में रूसी मिसाईलों की तैनाती से नेटों में पहले से ही खलबली बची थी अब बेलारुस में रूस के परमाणू हत्यार भी फिट हो गए है बेलारूस में परमालू बम फिट करने के कदम को नैटो देश क्यों पुतिन का परमालू फीवर करार दे रहे हैं इसे आगे बताएंगे लेकिर रूस के पहले ये देख लीजे कि रूस की किस परमालू तयारी ने नैटो को डरा रखा है एक दो तीन चार 40 सेकंड में चार हमले, चारो दिशाओं में चार छिकाने दहले पुतिन हुए कृत, समंदर में रूस का परमालू युद्ध, नैजो हुआ हलकान, अमेरिका परेशान, भिटेन का मिट सकता है नामू निशान तीन में समंदर के अंदर से परमालू हमला रात के अंधिरे में समंदर से परमालू हमला ये रूस का परमालू युद्ध, भियास है ये नैचो को डराने का पुतिन का प्रयास है जेलेंस्की इसे देख अताश है पाल्टिक देशरन होनी के खतरे से उदास है आखिर रूस के इस परमालू युद्ध, भियास में क्या खास है इसे युद्ध, भियास को रूस अपने लड़ाको श्रमता का विस्तार करार दिया है इसे युद्ध, भियास में रूस के उत्री बेडे के पंडूवी रोधी युद्ध, जहाजों ने हिस्सा लिया ना सिर्फ हिस्सा लिया बलकि एक काल्पनिक दुश्मन की पंडुवियों को समंदर के अंदर ही जुवो दिया पहला हमला दूसरा हमला तीसरा हमला चौधा हमला पांचवा हमला यह हमले तो कुछ भी नहीं है रूस के युद्धपोतों ने जलजला ला दिया है रूस समंदर को निउकलियर वार का एपी सेंटर बनाने की तैयारी में है समंदर में परमाडु बम का जाल बिछा कर रूस नैटों को निशाना बनाने की तैयारी में है रूस ने अपनी नौसीना के चारो बेड़ों को हाई अलर्ट पर रख दिया है रूस के चारो बेड़े के युद्ध पोद मोर्चा पर टटे हाई अलर्ट पर रूस की परमाडू पंडूबियां समंदर में निकुलियर बॉमर की गर्जना समंदर के रास्ते परमाडू बम गिराने का अप्ध्यास रूस के राष्टपती व्लादीमिर पुती ने उतरी बेड़े को सुपर अलर्ट मोड में रखा है पैसिफिक फिलिट को सचिक परमाडू हमलों के लिए अपनी तैयारियों को परखने का काम सौपा है उत्तर और परशांद के बेड़े की मारक श्रमता को सोवियत दोर से ही जवावी हमलों में मौस्को के मुख्यार के रूप में देखा गया है इस बेड़े का इस्तिमाल रूस जवावी हमले के लिए करता आया है रूस की नौसेना काला सागर में यूक्रेन पर नजर गड़ाए हुए है हाल ही में नैटो में शामिल हुए फिल लेंड के रास्ते आने वाले खतोरों से निपटने के लिए रूस के युधपोत बाल्टिक सागर में डटे हुए है नैटो की हरकतों का जवाब देने के लिए रूस ने अपनी नैवी को आर्किटिक सागर में भी उतार रखा है रूस का प्रशान्त बेड़ा भी रूस के पुर्वी किनारे पर प्रशान्त महा सागर में सुपर एक्टिव है बड़ा सवाल है कि पूरब से लेकर पश्रिम तक और उत्तर से लेकर दक्षिन तक अपनी नोसेना को अलर्ट मोड मिलाकर रूस क्या संदेश देना चाहता है खासकर उत्तर में अपने युद्धपोतों से मिसाइल बरसा कर क्या रूस अमेरिका को चेतावरी देने की कोशश में है यही वज़य है कि प्रशान्त बेड़े के साथ साथ रूस का उत्री बेड़ा भी सूपर एक्टिव है चेक्टिकल नुकलियर हत्यारों से लैस युद्धपोत और पंडूवियों को रूस ने आर्कटिक सागर और बाल्टिक सागर में चेक्टिकल नुकलियर हत्यारों की मौझूदगी को नेटो देशों के लिए एक गंभीर खतरा बताया गया है जेनमाल्क, स्वीडन, फिल्लेंड, एस्टोनिया, लात्विया, लिथुआनिया, पोलेंड और जर्मनी की सिमा बाल्टिक सागर से जुड़ी हुई है वही आर्किटिक सागर में परमालू हत्यारों से लैस युद्धपोत और पंडुबियों से सीधा खत्रा नौर्वे, स्वीडन, फिल्लेंड और अमेरिका तक को है दावा किया गया है कि रूस की नौसेना ने अपने युद्धपोत एड्मिरल गोशको को परमालू हत्यारों से लैस करके आर्किटिक सागर में उतार दिया है दरसल आर्किटिक शेत्र की जिमेदारी रूस के उतरी बेड़े के पास है नौर्वे के खुफिया एजेंसी का दावा है कि रूस ने परमालू युद्ध के सिक्रेट प्लैन को समंदर में आगे बढ़ा दिया है नौर्वे के इंटेलिजन्स सर्विस ने अपनी सलाना खुफिया रिपोर्ट में कहा है कि रूस की नौस सेना के उतरी बेड़े में युद्ध फोतों को टेक्टिकल नुकलियर हत्यारों से लैस किया गया है रिपोर्ट में जहाजों पर लगाए गए परमालू हत्यारों के बारे में बताया गया है रिपोर्ट में दावा किया गया है कि 30 साल में ये पहली बार है जब रूस का बेड़ा परवालू हत्यारों के साथ समंदर में उत्रा है अमेरिका और रूस की बरसो पुरानी जानी दुश्मनी को यूकरेनी युद्ध ने नई धार दे दी है रही सही कसर फिल लेंड को नैटो में मिला कर अमेरिका ने पूरा कर दिया यही वज़ा है कि रूस ने आर्कटिक सागर के साथ साथ अमेरिका के वर्चस्वाले प्रशान्त महसागर में शक्ति प्रदर्शन पर उतर आया है रूस के प्रशान्त बेडे में 46 युद्ध पोत हैं प्रशान्त बेडे में युद्ध पोतों में एंटी सम्मरीन मिसाइल शिप भी हैं और एमफेबियस युद्ध पोत भी साथ ही साथ रूस के प्रशान्त बेडे में 24 से 26 पंडूबियां है प्रशान्त बेडे के युद्धा भ्यास का मकसद दुश्मन के मिसाइल और हवाई हमलों से रूस को सुरक्षित करना है जिसके लिए रूस की नेवी दुश्मन के पंडूबियों को पता लगा कर उन्हें समंदर के अंदर ही तबाह करने का युद्धा भ्यास कर रही है फेडेरेशन आफ अमेरिकन साइंटिस्ट की एक हालिया रिपोर्ट बताती है के फिल्लेंड के पास मौझूद कोला प्रायवदीप में भी रूस ने पंडूबियों पर तैनाथ 350 परमाडू बम लगा रखे हैं सभी परमाडू बम 150 किलो टन की ताकत के हैं यानि कोला प्रायवदीप में मौझूद रूस के एक परमाडू बम हिरोश्मा पर गिरे बंग से दस गुनाधिक शक्तिशाली है फिल्लेंड के नैटों में शामिल होने के बाद अब दावा किया जा रहा है कि पुतिन ने नैटों से फिडने की पूरी तैयारी कर ली है रूस की ये तैयारिया बता रही है कि उप्रेइन युद्ध अभी खत भी नहीं हुआ रूस को मनमाफिक जीत भी नहीं मिली उससे पहले ही फुतिन युद्ध के कई मोची एक साथ पुले की तैयारी में है वहाया त्रिवोगा, कॉंटिक्स, एजोर कोई रूस, बेलारूस की सेना को इसकंदर बलिस्टिक मिसाइल की चेरिनिंग दे चुका है इस ट्रेनिंग का मतलब है कि बेलारूस के सेनी का पुतिन की परमालू मिसाइल को फायर करना से गहें अब रूस का परमालू बम ही बेलारूस पहुच गया है अब ऐसे में ओर्डर पुतिन का होगा या फिर बेलारूस के राष्टपती अलेक्सेंडर लुकाश्रेंको का ये बड़ा सवाल है लेकिन अगर मिसाइल बेलारूस में है तो इस पर लुकाशेंको के ओर्डर से कौन इंकार करेगा? होने वाला है? आखिर दुनिया के सबसे बड़ी सुपर पावर के प्रेजिडेंट यू डरे हुए है? बाइडन के सपने में किस बटन के डरावने सपने आ रहे हैं? जवाब है बाइडन को डर है कि पुतिन परमानू हत्यारों का इस्तिमाल करने वाले हैं बाइडन का कहना है कि पुतिन के परमानू हत्यारों के इस्तिमाल का खत्रा वास्तविक है परमानू यूद को लेकर पुतिन क्या सोचते हैं? यहों की धमकियों से साफ हो जाता है पुतिन साफ साफ शब्दों में नेटो देश को चिता चुके हैं यूकरेन को जितिनी लंबी दूरी की मिसाइले मिलेंगी रूस खत्रे को अपनी सीमा से उतना ही दूर कर देगा रूस ने यूकरेन के उत्तर में बेला रूस में परमानू हत्यार उतार दिया है रूस परमानू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ यूकरेन के पूर्व में खुद बैठा है वहीं उक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी पुतिन की परमाणू पड़ुप्या तैनाथ और उनके उत्तर पश्चिम में पोलन के पास रूस के किलिनिन ग्राथ में भी परमाणू हत्यार मौजू है पश्चिमी मीडिया के दावों को माने तो अमेरिका के राश्च्पती बाइडन को धर सताने लगा है कि पुतिन कभी भी परमाणू हमला कर सकते हैं इसलिए पुतिन ने पडोसी देश बेलरूस में परमाणू हत्यारों को तैनाथ किया है ताकि वो आसानी से योरप के किसी भी देश पर परमाणू हमला कर सके पुतिन का बढ़ा परमाणू फिवर पश्यमी मीडिया के मताविक बाइडन को लगता है कि पुतिन की सेना हत्यारों की कमी से जूज रही है और वो युक्रेन के कई लाकों से पीछे हट रही है जुससे बौकलाए पुतिन युद्ध खतम करने के लिए युक्रेन पर परमाणू हमला कर सकते हैं परमाणू हमले का विकल्प नम्बर एक परमाणू हमले का विकल्प नम्बर दू परमाणू हमले का विकल्प नम्बर तीन परमाणू हमले का विकल्प नम्बर चार परमाणू हमले के विकल्प में से किसी भी एक विकल्प का इस्तिमाल हुआ तो वो होगा जिसे देखकर पूरी दुनिया दहल जाएगी अगर नुक्लियर वार का नम्बर आया तो दुनिया की तस्वीर पूरी तरह से बदल जाएगी परमाणू बम दुनिया के जिस हिस्से पर गिरेगा वो वीरान हो जाएगा वहाँ की धर्ती बंजर हो जाएगी उस परमाणू युद के आगे युक्रेन युद के ये धमाके भी बहुत छोटे सावित होंगे ऐसा एक भी दिन नहीं है जब अमेरिका के वाइट हाउस में न्यूक्लियर बम पर सीक्रिट मीटिंग नहीं होती एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरता जब बाइडन प्रशासन अपने अटम बम वाले दुश्मनों पर मन्थन नहीं करता बाइडन के ओफिस में रूस के राष्टपती पुतिन की रणनीती पर चर्चा तो होती है पश्च्रमी मीडिया की एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अगर पुतिन परमानु युद्ध करेंगे तो उसे तीन चरण में अन्जाम देंगे पुतिन के परमानु युद्ध का स्टेप पन परमानु परिक्षन युक्रेन को डराने के लिए पुतिन सबसे पहले वो करेंगे जो रूस ने पिछले 33 साल में नहीं किया है परमानु परिक्षन परमाणू विज्ञानिकों का कहना है कि फुतिन यूक्रेन की सेना में खौफ भढ़ने के लिए एक बार फिर नियूक्लियर टेस्ट कर सकते हैं रूस ने अपना पहला परमाणू परिक्षन 29 अगस्त 1949 को किया था रूस ने आखरी बार 24 अक्तूबर 1990 को नियूक्लियर टेस्ट किया था रूस ने अब तक कुल 715 परमाणू परिक्षन किये हैं जिन में 496 अंडरग्राउंड रहे हैं परमाणू परिक्षन करने वाला रूस दुनिया का दूसरा देश बना था जानकारों का मानना है कि पुतिन दुनिया को दिखाने के लिए एक बार फिर परमाणू परिक्षन के तौर पर नया धमाका कर सकते हैं दुनिया में अब तक 2069 परमाणू परिक्षन हुए हैं इन में सबसे अधिक 2030 परमाणू परिक्षन अमेरिका ने किये 715 न्यूकले टेस्ट करने वाला रूस दुनिया का दूसरा सबसे अधिक परमाणू परिक्षन करने वाला देश है दावा किया जा रहा है कि युक्रेन युद्ध के दोरान पश्चिमी देशों पर दबाव बनाने के लिए रूस एक बार फिर न्यूक्लियर टेस्ट कर सकता है अगर रूस का ये दाव काम कर गया और जेलेंस की हत्यार रखने को मान गए तो ठी नहीं तो रूस परमानु युद्ध के दूसरे स्टेप की ओर बढ़ जाएगा पुतिन के परमानु युद्ध का स्टेप टू टैक्टिकल न्यूक्लियर बम युक्रेन युद्ध में पुतिन की सेना अपने टैक्टिकल न्यूक्लियर हत्यारों का इस्तिमाल कर सकती है नुकलियर बं जहां गिरेगा, वहाँ विधवनस बड़े परमानु बं की तरह ही करेगा. ठीक वैसे ही आग बरसेगी, ठीक वैसे ही रेडियेशन पहलेगा, लेकिन बड़े परमानु बं के मुकाबले टैक्टिकल नुकलियर बं की रैंज कम होगी. रूस के पास करीब दो हजार टाक्टिकल न्यूक्लियर बम है सबसे छोटे टाक्टिकल न्यूकलियर बम की भी शमता एक किलो टन या उससे भी कम है जो एक हजार टन विस्फोटक टी-ेंटी के बराबर तबाहि लाएगा दावा किया जा रहा है कि रूस इसलिए भी टाक्टिकल न्यूक्लियर बम को खोंडने का फैसला ले सकता है क्योंकि उनका ये कदम एक तरफ यूक्रेन की हिम्मत को तोड़ देगा तो वहीं दूसरी तरफ अमेरिका तक भी सीधा और कड़ा संदेश पहुँच जाएगा लेकिन अगर इतने पर भी यूक्रेन नहीं माना, युद ही ढाना तो फिर पुतिन परमानु युद के आखरी स्टेप की ओर बढ़ जाएंगे पुतिन के परमानु युद का स्टेप तीन, परमानु बम से हमला रूस का परमानु बम युक्रेन के जिस हिस्से पर गिरेगा वो विरान हो जाएगा वहां की धर्ती बंजर हो जाएगी, आस्मान काली हो जाएगी यहां तक की सूरज की किरणे धर्ती पर नहीं बहुंच पाएगी अगर पुतिन युक्रेन पर बड़े परमानु बम से हमला करते हैं तो ये जंग कीव और मॉस्खों तक ही सिमित नहीं रहेगी युक्रेन तो तबा होगा ही परमानु हमले की आच नेटो देशों तक पहुँचेगी परमानु हमले के जवाब में नेटो को आक्शन में आना होगा ऐसे में परमानु युद्ध में गूदना अमेरिका की मजबूरी बन जाएगी जिसका सीधा मतलब होगा तीसरा विश्वियूद एक सच ये भी है कि रूस के पास दुनिया का सबसे शक्तिशाली आटम बम है ऐसा बम जिसका तोड़ दुनिया के किसी भी देश के पास नहीं है पुतिन के इस परमानु बम का नाम है जार बम जार नाम का ये रूस का हाइड्रोजन बम है इसे दुनिया का सबसे बड़ा परमानु बम माना जाता है जार रूस के राजाओं की उपाती रही है इसलिए इसे जार बम नाम दिया गया और इस बम को परमानु बमों के महराजा की तरह पेश किया गया कहते हैं कि अगर रूस का जार बम गिरा तो धर्ती का जर्रा जर्रा फर्रा जाएगा यह हाइडरोजन बम अगर अपनी पूरी ताकत के साथ भड़ गया तो पूरी दुनिया का खात्मा कर सकता है रूस ने इस बम को 1961 में बनाया था लेकिन इसके टेस्ट का वीडियो रूस ने साथ बरस बाद दुनिया को दिखाया ये वही वीडियो है जार बम इतना बड़ा था कि इसके लिए खास लड़ाक। जहाज बनाय गया परमानु हत्यार खास कर परमानु मुसाईले लडाक। जहाजों में रख जाती हैं लेकिन जार बम इतना बड़ा था कि उसे विमान से पारशुट के जरीए लटका कर रखा गया था 30 अक्तूबर 1961 को जार बम का टेस्ट किया गया लडाकु जहाज टोपुलॉव 95 ने तरीफ 10 किलोमीटर की उचाई से पैराशूट से जार बम को नुवाया जैमलिया दूइद पर गिराया ताकि विस्पोट से पहले गिराने वाला और तस्वीरे ले रहा विमान सुरक्षित दूरी तक पहुँच जाएं रूस के मताविक दोनों विमान 50 किलोमीटर दूर ही पहुँचे थे कि भेंकर विस्पोट हुआ विस्पोट इतना भेंकर था कि पूरी दुनिया दहल ही दावा किया जाता है कि अमेरिका के लिटल बॉई परमानू बम से 3333 गुना शक्तिशाली है रूस का जार बम रूस का जार बम अमेरिका के लिटल बॉई और फैट मैन जैसा ही है लेकिन उनसे बहुत बड़ा है और पल भर में बड़े से बड़े शहर को खाग कर सकता है जापान के हिरोशिमा शहर पर गिराए गए परमानू बम लिटल बॉई 14 किलो टन ताकत वाला था जबकि नागसाकी पर गिराए गए फैट मैन जिसने लाखों लोगों की जान पल भर में ले ली उसकी ताकत थी 18 किलो टन वहीं अमेरिका के सबसे शक्तिशाली परमानू बम B83 की पावर 1.2 मेगा टन की है वहीं रूस के जार बम की ताकत 50-58 मेगा टन है यानि अमेरिका के सबसे बड़े परमानू बम से करीब 48 गुना अधिक शक्तिशाली यही वज़ा है कि रूस ने जार बम का परिक्षन आक्टिक समुद्र में नुवाया जैमलिया के उपर बर्थ में गिराया था ताकि किसी भी तरह की आबादी से धमाके वाली जगा सैक्डों हजारों किलुमिटर थूँ कहा जाता है कि रूस ने जिस इलाके में दुनिया के सबसे शक्तिशाली बम का परिक्षन किया वो इलाका धमाके के बाद पूरी तरहां से बदल गया दुनिया ने उस वक्त जापान में परमानू बम की तबाही भी देख ली थी लेकिन रूस ने इस परिक्षन से साबित कर दिया कि दोबारा कभी परमानु युद छिड़ा तो दुनिया से मानपता का खात्मा भी हो सकता है यही वज़ा है कि परमानु युद की आशंका से अमेरिका के राश्चपती खौफ में है इसी वज़ा से बाइड़न ने दुनिया को चेताया है कि पुतिन परमानु हतियार लॉंच कर सकते हैं युक्रेन युद पर बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है युक्रेन की सेना पूरी ताकत के साथ काउंटर अटाक में लगी है युक्रेन ने दावा ये किया है कि उसने अब कई इलाकों पर कबजे की रन्नीती अपना ली है इसके साथ ही रूस की सेना का कबज़ा भी लगतार जारी है जापूरीजिया के पास एक इलाका है जहांपर कबजा किया गया है इसके साथ ही जापूरीजिया इलाके में मिली जीत को युक्रेन बहुत बड़ी जीत करार बे रहा है जापूरीजिया इलाके में युक्रेन को मिली जीत इसलिए भी जादा बड़ी हो जाती है क्योंकि जापोरीजिया में उरोप का सबसे बड़ा nuclear power plant है और इस nuclear power plant पर रूस का कप्सा है वही रूस ने बेलारूस पे परमारू खत्यार उतार दिया है वही नैटो रूस के परमारू य ह्यूद के काट खोचने में लगा हुआ है पुदिन का बढ़ा परमाडू फीवर नैटो कैंप में फैला फियर पुदिन के परमाडू बुखार को तोड़ने के लिए क्या करेगा नैटो कैसे टूटेगा पुदिन का परमाडू बुखार क्या रूस के खिलाफ अमेरिका लेने वाला है न्यूकिलियर एक्शन ये सवाल इसलिए खड़े हो गए हैं क्योंकि रूस ने ले लिया है सबसे बड़ा रिस्क तीसरे विश्युद्ध को कर दिया है फिक्स तैयारी देख पेंटागॉन हुआ परेशान विजेन हुआ हैरान नैजो देशों में खल्बली दुनिया परमाडू युद्ध के खौब से जरी अब मुश्किल है पुतिन को मनाना बन गया नया ठिकाना शुरू हुआ परमाडू बंपो लगाना हुआ कर दोच थे जो आटाया पुलिप थे जरी दोडिवन गलारू सुआ पुछ चपाड़ के जरी गया परमाडू बंप कने सेंटर से ने तो हुआ बेदम परमाडू बंप कने से ने पुबलीच ने तोबडली दूर को वे प्रूस प्रूस पर नज़ा है? क्या रूस और नैटो के भीच युद बेलारूस के धर्टी पर होने वाला है? क्या महीनों से परमालू हत्यारों की धमकी देते आ रहे पुतिन अब वाकई उन्हें चलाने के मुड़ में लग रहे हैं? रूस नहीं उक्रेन के उत्तर में बेला रूस में परमालू हत्यार उतार दिया है रूस परमालू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ ही उक्रेन के पुर्म में खुद बैचा है वही उक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी पुदिर की परमाणू पंटूविया तैना थी वही इसके उत्तरपश्रिम में पोलेंड के पास रूस के कलिन रात में भी परमाणू हत्यार मौजूद है 1991 में सोवियत संग के पतन के बाद ऐसा पहली बार हुआ है जब रूस का परमाणू बम रूस से बाहर पहुच्छा है ऐसा पहली बार है जब दुनिया भर में सबसे अधिक परमाणू बम रखने वाले देश ने अपने बौर्डर के बाहर परमाणू हत्यारों की तैनाती की है बेलारुस में रूस की मिसाईले तनी हुई है बेलारुस में रूस के लड़ाकों विमान गरज रहे हैं बेलारुस में रूस के टैंक तोड़ रहे हैं बेलारुस में रूस के सैनिक मोर्चा बनाकर जटे हुए हैं बेलारुस में रूसी मिसाईलों की तैनाती से नेटों में पहले से ही खलबली बची थी अब बेलारुस में रूस के परमाणू हत्यार भी फिट हो गए है बेला रूस में परमालू बम फिट करने के कदम को नैटो देश क्यों पुतिन का परमालू फीवर करार दे रहे हैं इसे आगे बताएंगे लेकि रूस के पहले ये देख लीजे कि रूस की किस परमालू तयारी ने नैटो को डरा रखा है एक, दो, तीन, चार, 40 सेकंड में चार हमले, चारों दिशाओं में चार छिकाने दहले पुतिन हुए कृत, समंदर में रूस का परमालू युत, नैजो हुआ हलकान, अमेरिका परेशान, भिटेन का मिट सकता है नामू निशान दीन में समंदर के अंदर से परमालू हमला रात के अंधिरे में समंदर से परमालू हमला ये रूस का परमालू युद्धा भ्यास है, ये नैचो को डराने का पुतिन का प्रयास है, जेलेंस्की इसे देख अताश है पाल्टिक देश रन होनी के खतरे से उदास है, आखिर रूस के इस परमालू युद्धा भ्यास में क्या खास है इसे युद्धा भ्यास को रूस अपने लड़ाको श्रमता का विस्तार करार दिया है इसे युद्धा भ्यास में रूस के उतरी बेड़े के पंडूवी रोधी युद्ध जहाजों ने हिस्सा लिया ना सिर्फ हिस्सा लिया बलकि एक काल्पनिक दुश्मन की पंडूवियों को समंदर के अंदर ही जुवो दिया पहला हमला दूसरा हमला तीसरा हमला चौधा हमला पांचवा हमला यह हमले तो कुछ भी नहीं है रूस के युद्ध पोतों ने जलजला ला दिया है रूस समंदर को निकलियर वार का एपी सेंटर बनाने की तैयारी में है समंदर में परमाडू बम का जाल बिछा कर रूस नैटों को निशाना बनाने की तैयारी में है रूस ने अपनी नौसीना के चारों बेड़ों को हाई अलर्ट पर रख दिया है रूस के चारों बेड़े के युद्ध पोद मोर्चा पर टटे हाई अलर्ट पर रूस की परमाड़ू पंडूबियां समंदर में निकुलियर बॉमर की गरजना समंदर के रास्ते परमालू बम गिराने का अप्ध्यास रूस के राष्टपती व्लादीमिर पुती ने उतरी बेड़े को सुपर अलर्ट मोड में रखा है पैसिफिक फ्लिट को सचिक परमालू हमलों के लिए अपनी तैयारियों को परखने का काम सौपा है उत्तर और परशांत के बेड़े की मार्क श्रमता को सोवियत दोर से जवाबी हमलों में मोस्को के मुख्यार के रूप में देखा गया है इस बेड़े का इस्तिमाल रूस जवाबी हमले के लिए करता आया है रूस की नौसेना काला सागर में यूक्रेन पर नजर गड़ाए हुए है हाल ही में नैटो में शामिल हुए फिल लेंड के रास्ते आने वाले खतोरों से निपटने के लिए रूस के युधपोत बाल्टिक सागर में डटे हुए है नैटो की हरकतों का जवाब देने के लिए रूस ने अपनी नैवी को आर्किटिक सागर में भी उतार रखा है रूस का प्रशान्त बेड़ा भी रूस के पूर्वी किनारे पर प्रशान्त महा सागर में सुपर एक्टिव है बड़ा सवाल है कि पूरब से लेकर पश्शिम तक और उत्तर से लेकर दक्षिन तक अपनी नोसेना को अलर्ट मोड मिलाकर रूस क्या संदेश देना चाहता है खासकर उत्तर में अपने युद्धपोतों से मिसाइल बरसा कर क्या रूस अमेरिका को चेतावरी देने की कोशश में है यही वज़य है कि प्रशान्त बेड़े के साथ साथ रूस का उत्री बेड़ा भी सूपर एक्टिव है चेक्टिकल निूकलियर हत्यारों से लैस युद्धपोत और पंडूबियों को रूस ने आर्किटिक सागर और बाल्टिक सागर में चेक्टिकल निूकलियर हत्यारों की मौजूदगी को नेटो देशों के लिए एक गंभीर खतरा बताया गया है जेनमार्क, स्वीडन, फिल्लेंड, एस्टोनिया, लात्विया, लिथुआनिया, पोलेंड और जर्मनी की सिमा बाल्टिक सागर से जुड़ी हुई है वही आर्किटिक सागर में परमालू हत्यारों से लैस, युद्धपोत और पंडुबियों से सीधा खत्रा नौर्वे, स्वीडन, फिल्लेंड और अमेरिका तक को है दावा किया गया है कि रूस की नौसेना ने अपने युद्धपोत एड्मिरल गोशको को परमालू हत्यारों से लैस करके आर्किटिक सागर में उतार दिया है दरसल आर्किटिक शेत्र की जिमेदारी रूस के उतरी बेड़े के पास है नौर्वे के खुफिया एजेंसी का दावा है कि रूस ने परमालू युद्ध के सिक्रेट प्लैन को समंदर में आगे बढ़ा दिया है नौर्वे के इंटेलिजन्स सर्विस ने अपनी सलाना खुफिया रिपोर्ट में कहा है कि रूस की नौस सेना के उतरी बेड़े में युद्ध फोतों को टेक्टिकल नुकलियर हत्यारों से लैस किया गया है रिपोर्ट में जहाजों पर लगाए गए परमालू हत्यारों के बारे में बताया गया है रिपोर्ट में दावा किया गया है कि 30 साल में ये पहली बार है जब रूस का बेड़ा परमालू हत्यारों के साथ समंदर में उत्रा है अमेरिका और रूस की बरसो पुरानी जानी दुश्मनी को युक्रेनी युद्ध ने नई धार दे दी है रही सही कसर फिल लेंड को नैटो में मिला कर अमेरिका ने पूरा कर दिया यही वज़ा है कि रूस ने आर्कटिक सागर के साथ साथ अमेरिका के वर्चस्वाले प्रशान्त महसागर में शक्ति प्रदर्शन पर उतर आया है रूस के प्रशान्त बेड़े में 46 युद्ध पोत हैं प्रशान्त बेड़े में युद्ध पोतों में एंटी सम्मरीन मिसाइल शिप भी हैं और एमफेबियस युद्ध पोत भी साथ ही साथ रूस के प्रशान्त बेड़े में 24 से 26 पंडूबियां है प्रशान्त बेड़े के युद्धा भ्यास का मकसद दुश्मन के मिसाइल और हवाई हमलों से रूस को सुरक्षित करना है जिसके लिए रूस की नेवी दुश्मन के पंडूबियों को पता लगा कर उन्हें समंदर के अंदर ही तबाह करने का युद्धा भ्यास कर रही है परमाडू बम लगा रखे हैं सभी परमाडू बम 150 किलो टन की ताकत के हैं यानि कोला प्रायवदीब में मवजूद रूस के एक परमाडू बम हिरोश्मा पर गिरे बम से 10 गुनाधिक शक्तिशाली है फिल्लेंड के नैटो में शामिल होने के बाद अब दावा किया जा रहा है कि पुतिन नैटो से भिड़ने की पूरी तैयारी कर ली है कोला प्रायवदीब में रूस ने बड़े पैमाने पर परमाडू हत्यार जमा कर रखे हैं कोला प्रायवदीब का एक छोटा सा इलाका रूस की परमाडू मिसाल से लाइस सम्मरिट का पावरफुल सेंटर है यहीं से आर्गटिक के गष्ट भी की जाती है रूस की ये तैयारिया बता रही है कि उक्रेण युद्ध अभी खत भी नहीं हुआ रूस को मनमाफिक जीत भी नहीं मिली उससे पहले ही पुतिर युद्ध के कई मोची एक साथ कोले की तैयारी में है बेलारूस की सेना को इसकंदर बलिस्टिक मिसाल की चेरिंग दे चुका है इस ट्रेनी का मतलब है कि बेलारूस के सेनी का पुतिर की परमालू मिसाइल को फायर करना सी कहे है और अब रूस का परमालू बम ही बेलारूस पहुँच गया है अब ऐसे में ओर्डर पुतिन का होगा या फिर बेलारूस के राष्टपती अलेक्सेंडर लुकाश्रेंको का ये बड़ा सवाल है लेकिन अगर मिसाइल बेलारूस में है तो इसमें लुकाश्रेंको के ओर्डर से कौन इंकार करेगा अमेरिका के राष्टपती को क्या डर सता रहा है वाइट हाउस में खौफ का क्यूं प्रसारण हो रहा है वाइट हाउस के टीवी स्क्रीन पर बाइडन को क्या दिखाया जा रहा है बाइडन को ये क्यूं दिखाया जा रहा है क्या अमेरिका पर कोई बड़ा खत्रा आने वाला है क्या अमेरिका पर हमला होने वाला है आखिर दुनिया के सबसे बड़ी सुपर पावर के प्रेजडेंट यू डरे हुए है बाइडन के सपने में किस बटन के डरावने सपने आ रहे है जवाब है बाइडन को डर है कि पुतिन परमाणू धत्यारों का इस्तिमाल करने वाले है बाइडन का कहना है कि पुतिन के परमाणू हत्यारों के इस्तिमाल का खत्रा वास्तविक है परमाणू युद्ध को लेकर पुतिन क्या सोचते हैं यहों की धमकियों से साफ हो जाता है पुतिन साफ साफ शब्दों में नेटो देश को चिता चुके हैं युक्रेन को जितनी लंबी दूरी की मिसाइले मिलेंगी, रूस खत्रे को अपनी सीमा से उतना ही दूर कर देगा। रूस ने युक्रेन के उत्तर में बेला रूस में परमानु हत्यार उतार दिया है। रूस परमाणू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ युक्रेन के पूर्व में खुद बैठा है वहीं युक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी कुतिन की परमाणू पंडुप्या तैनात और उनके उत्तर पश्चिम में पोलन के पास रूस के किलिनिन ग्राथ में परमाणू हत्यार मौझू है पश्चिम मीडिया के दावों को माने तो अमेरिका के राश्च्पती बाइडन को दर सताने लगा है कि पुतिन कभी भी परमाणू हमला कर सकते हैं इसलिए पुतिन ने पडोसी देश बेलरूस में परमाणू हत्यारों को तैनात किया है ताकि वो आसानी से यौरप के किसी भी देश पर परमाणू हमला कर सके हैं पुतिन का बढ़ा परमाणू फिवर पश्चिमी मीडिया के मताविक बाइडन को लगता है कि पुतिन की सेना हत्यारों की कमी से जूज रही है और वो युक्रेन के कई लाकों से पीछे हट रही है जिससे बौकलाए पुतिन युद्ध खतम करने के लिए युक्रेन पर परमाणू हमला कर सकते हैं परमाणू हमले का विकल्प नमबर एक परमाणू हमले का विकल्प नमबर दू परमाणू हमले का विकल्प नमबर तीन परमाणू हमले का विकल्प नमबर चार परमाणू हमले के विकल्प में से किसी भी एक विकल्प का इस्तिमाल हुआ तो वो होगा जिसे देखकर पूरी दुनिया दहल जाएगी अगर नुक्लियर वार का नमबर आया तो दुनिया की तस्मीर पूरी तरह से बदल जाएगी परमाणू बम दुनिया के जिस हिस्से पर गिरेगा वो वीरान हो जाएगा वहाँ की धर्ती बंजर हो जाएगी उस परमाणू युद के आगे युक्रेन युद के ये धमाके भी बहुत छोटे सावित होंगे ऐसा एक भी दिन नहीं है जब अमेरिका के वाइट हाउस में न्यूक्लियर बम पर सीक्रिट मीटिंग नहीं होती एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरता जब बाइडन प्रशासन अपने अटम बम वाले दुश्मनों पर मन्थन नहीं करता बाइडन के ऑफिस में रूस के राष्टपती पुतिन की रणनीती पर चर्चा तो होती है पश्चिमी मीडिया की एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अगर पुतिन परमानू युद्ध करेंगे तो उसे तीन चरण में अन्जाम देंगे पुतिन के परमानू युद्ध का स्टेप पन परमानू परिक्षन युक्रेन को डराने के लिए पुतिन सबसे पहले वो करेंगे जो रूस ने पिछले 33 साल में नहीं किया है परमानू परिक्षन परमाणू विज्ञानिकों का कहना है कि फुतिन यूक्रेन की सेना में खौफ भढ़ने के लिए एक बार फिर नियूक्लियर टेस्ट कर सकते हैं रूस ने अपना पहला परमाणू परिक्षन 29 अगस्त 1949 को किया था रूस ने आखरी बार 24 अक्तूबर 1990 को नियूक्लियर टेस्ट किया था रूस ने अब तक कुल 715 परमाणू परिक्षन किये हैं जिन में 496 अंडरग्राउंड रहे हैं परमाणू परिक्षन करने वाला रूस दुनिया का दूसरा देश बना था जानकारों का मानना है कि पुतिन दुनिया को दिखाने के लिए एक बार फिर परमाणू परिक्षन के तौर पर नया धमाका कर सकते हैं दुनिया में अब तक 2069 परमाणू परिक्षन हुए हैं इन में सबसे अधिक 2030 परमाणू परिक्षन अमेरिका ने किये 715 न्यूकले टेस्ट करने वाला रूस दुनिया का दूसरा सबसे अधिक परमाणू परिक्षन करने वाला देश है दावा किया जा रहा है कि युक्रेन युद्ध के दोरान पश्चिमी देशों पर दबाव बनाने के लिए रूस एक बार भी न्यूक्लियर टेस्ट कर सकता है अगर रूस का ये दाव काम कर गया और जेलेंस की हत्यार रखने को मान गए तो ठी नहीं तो रूस परमानु युद्ध के दूसरे स्टेप की ओर बढ़ जाएगा युक्रेन युद्ध में पुतिन की सेना अपने टाक्टिकल नूक्लियर हत्यारों का इस्तिमाल कर सकती है tactical nuclear हत्यार छोटे पर्मानू बम होते हैं जो बड़े पर्मानू बम के मुकाबले कम दाइरे में radiation फहलाते हैं लेकिन एक सच ये भी है कि tactical nuclear bomb जहां गिरेगा वहाँ with once बड़े पर्मानू बम की तरह ही करेगा ठीक वैसे ही आग बरसेगी ठीक वैसे ही radiation फहलेगा लेकिन बड़े परमानू बम के मुकाबले tactical nuclear bum की रेंज कम होगी रूस के पास करीब 2000 tactical nuclear bum है सबसे छोटे tactical nuclear bum की भी शमता एक किलो टन या उससे भी कम है जो 1000 टन विस्पोटक TNT के बराबर तबाहि लाएगा दावा किया जा रहा है कि रूस इसलिए भी टाक्टिकल न्यूक्लियर बम को फोड़ने का फैसला ले सकता है क्योंकि उनका ये कदम एक तरफ यूक्रेन की हिम्मत को तोड़ देगा तो वहीं दूसरी तरफ अमेरिका तक भी सीधा और कड़ा संदेश पहुँच जाएगा लेकिन अगर इतने पर भी यूक्रेन नहीं माना, युद ही ढाना तो फिर पुतिन परमानु युद के आखरी स्टेप की ओर बढ़ जाएंगे पुतिन के परमानु युद का स्टेप तीन, परमानु बम से हमला रूस का परमानु बम युक्रेन के जिस हिस्से पर गिरेगा वो विरान हो जाएगा वहां की धर्ती बंजर हो जाएगी, आस्मान काली हो जाएगी यहां तक की सूरज की किरणे धर्ती पर नहीं बहुँच पाएगी अगर पुतिन युक्रेन पर बड़े परमानु बम से हमला करते हैं तो ये जंग कीव और मॉस्खों तक ही सिमित नहीं रहेगी युक्रेन तो तबा होगा ही परमानु हमले की आच नेटो देशों तक पहुचेगी परमानु हमले के जवाब में नेटो को आक्शन में आना होगा ऐसे में परमानु युद्ध में गूदना अमेरिका की मजबूरी बन जाएगी जिसका सीधा मतलब होगा तीसरा विश्व्यूद एक सच ये भी है कि रूस के पास दुनिया का सबसे शक्तिशाली आटम बम है ऐसा बम जिसका तोड़ दुनिया के किसी भी देश के पास नहीं है पुतिन के इस परमानु बम का नाम है जार बम जार नाम का ये रूस का हाइड्रोजन बम है इसे दुनिया का सबसे बड़ा परमानु बम माना जाता है जार रूस के राजाओं की उपाती रही है इसलिए इसे जार बम नाम दिया गया और इस बम को परमानु बमों के महराजा की तरह पेश किया गया कहते हैं कि अगर रूस का जार बम गिरा तो धर्ती का जर्रा जर्रा फर्रा जाएगा यह हाइडरोजन बम अगर अपनी पूरी ताकत के साथ भड़ गया तो पूरी दुनिया का खात्मा कर सकता है रूस ने इस बम को 1961 में बनाया था लेकिन इसके टेस्ट का वीडियो रूस ने साथ बरस बाद दुनिया को दिखाया ये वही वीडियो है जार बम इतना बड़ा था कि इसके लिए खास लड़ाकू जहाज बनाया गया परमाणू हत्यार खास कर परमाणू मुसाईले लड़ाकू जहाजों में रखी जाती है लेकिन जार बम इतना बड़ा था कि उसे विमान से पैराशूट के जरीए लटका कर रखा गया था 30 अक्तूबर 1961 को जार बम का टेस्ट किया गया लडाकु जहाज टोपुलॉव 95 ने तरीफ 10 किलूमिटर की उचाई से पैराशूट से जार बम को नुवाया जैमलिया दूइद पर गिराया ताकि विस्पोट से पहले गिराने वाला और तस्वीरे ले रहा विमान सुरक्षित दूरी तक पहुँच जाएं रूस के मताविक दोनों विमान 50 किलूमिटर दूर ही पहुँचे थे कि भेंकर विस्पोट हुआ विस्पोट इतना भेंकर था कि पूरी दुनिया दहल हुई दावा किया जाता है कि अमेरिका के लिटल बॉई परमानू बम से 3333 गुना शक्तिशाली है रूस का जार बम रूस का जार बम अमेरिका के लिटल बॉई और फैट मैन जैसा ही है लेकिन उनसे बहुत बड़ा है और पल भर में बड़े से बड़े शहर को खाक कर सकता है जापान के हिरोशिमा शहर पर गिराए गए परमानू बम लिटिल बॉई 14 किलो टन ताकत वाला था जबकि नागसाकी पर गिराए गए फैट मैन जिसने लाखों लोगों की जान पल भर में ले ली उसकी ताकत थी 18 किलो टन वहीं अमेरिका के सबसे शक्तिशाली परमानू बम बी-83 की पावर 1.2 मेगा टन की है वहीं रूस के जार बम की ताकत 50-58 मेगा टन है यानि अमेरिका के सबसे बड़े परमानू बम से करीब 48 गुना अधिक शक्तिशाली यही वज़ा है कि रूस ने जार बम का परिक्षन आक्टिक समुदर में नुवाया जैमलिया के उपर बर्थ में गिराया था ताकि किसी भी तरह की आबादी से धमाके वाली जगा सैक्डों हजारों किलूमिटर फूरी कहा जाता है कि रूस ने जिस इलाके में दुनिया के सबसे शक्तिशाली बम का परिक्षन किया वो इलाका धमाके के बाद पूरी तरहां से बदल गया दुनिया ने उस वक्त जापान में परमाणू बम की तबाही भी देख ली थी लेकिन रूस ने इस परिक्षन से साबित कर दिया कि दोबारा कभी परमाणू युद छिडा तो दुनिया से मानपता का खात्मा भी हो सकता है यही वज़ा है कि परमाणू युद की आशंका से अमेरिका के राश्चपती खौफ में है इसी वज़ा से बाइडन ने दुनिया को चेताया है कि पुतिन परमाणू हतियार लॉंच कर सकते हैं युक्रेन युद पर बहुत बड़ी ख़बर सामने आ रही है युक्रेन की सेना पूरी ताकत के साथ काउंटे अटाक में लगी है युक्रेन ने दावा ये किया है कि उसने अब कई इलाकों पर कबजे की रन्नीती अपना ली है इसके साथ ही रूस की सेना का कबजा भी लगतार जारी है जापूरीजिया के पास एक इलाका है जहां पर कबजा किया गया है इसके साथ ही जापूरीजिया इलाके में मिली जीत को युक्रेन बहुत बड़ी जीत करार दे रहा है जापुरीजिया इलाके में यूक्रेन को मिली जीत इसलिए भी जादा बड़ी हो जाती है क्योंकि जापुरीजिया में यूरोप का सबसे बड़ा न्यूक्लिया पावर प्लांट है और इस न्यूक्लिया पावर प्लांट पर रूस का कपसा है वही रूस ने बेलरूस में परमाणू खत्यार उतार दिया है वही नाचो रूस के परमाणू युद्ध के काट खोजने में लगा हुआ है पुद्धिन का बढ़ा परमाणू फीवर नैटो कैंप में फैला फीवर पुद्धिन के परमाणू बुखार को तोड़ने के लिए क्या करेगा नैटो कैसे टूटेगा पुद्धिन का परमाणू बुखार क्या रूस के खिलाफ अमेरिका लेने वाला है निउकलियर एक्शन ये सवाल इसलिए खड़े हो गए हैं क्योंकि रूस ने ले लिया है सबसे बड़ा रिस्क तीसरे विश्व युद्ध को कर दिया है फिक्स तैयारी देख पेंटागॉन हुआ परेशान विजन हुआ हैरान नैजो देशों में खल्बली दुनिया परमाणू युद्ध के खौप से जरी अब मुश्किल है पुतिन को मनाना बन गया नया ठिकाना शुरू हुआ परमाणू बंपो लगाना बेलारूस पहुच गया एचम पंप परमाणू बंके नये सेंटर से ने जो हुआ बेदम क्या तीसरे वेशो युद का एपी सेंचर फेलारूस परने वाला है क्या रूस और नैटो के बीच युद बेलारूस की धर्ती पर होने वाला है क्या महीनों से परमाणू हत्यारों की धमकी देते आ रहे पुतिन अब वाकई उन्हें चलाने के मूड में लग रहे है रूस नहीं उक्रेन के उत्तर में बेलारूस में परमाणू हत्यार उदार दिया है रूस परमाणू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ ही उक्रेन के पुर्म में खुद बैचा है वही उक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी पुदिर की परमाणू पंटूविया तैना थी वही इसके उत्तर परश्रिम में पॉलेंड के पास रूस के कलिन रात में भी परमाणू हत्यार मौजूद है 1991 में सोवियत संग के पतन के बाद ऐसा पहली बार हुआ है जब रूस का परमाणू बम रूस से बाहर पहुच रहे है ऐसा पहली बार है जब दुनिया भर में सबसे अधिक परमाणू बम रखने वाले देश ने अपने बॉर्डर के बाहर परमाणू हत्यारों की तैनाती की है बेलारूस में रूस की मिसाईले तनी हुई है बेलारूस में रूस के लड़ाकों विमान गरज रहे है बेलारूस में रूस के टैंक तोड़ रहे है बेलारूस में रूस के सैनिक मोर्चा बनाकर जटे हुए है बेलारूस में रूसी मिसाईलों की तेनाती से नैटो में पहले से ही खलबली भची थी अब बेलारूस में रूस के परमाणु बम फिट करने के कदम को नैटो देश क्यों पुटिन का परमाणु फीवर करार दे रहे हैं इसे आगे बताएंगे लेकि रूस के पहले ये देख लीजे कि रूस की किस परवानुत तयारी ने नैटो को डरा रखा है एक, दो, तीन चार 40 सेकंड में चार हमले, चारों दिशाओं में चार छिकाने दहले पुतीन हुए कृत, समंदर में रूस का परमाणू युत नैजो हुआ हलकान, अमेरिका परेशान, भिटेन का मिट सकता है नामू निशान तीन में समंदर के अंदर से परमाणू हमला रात के अंधिरे में समंदर से परमाणू हमला ये रूस का परमाणू युद्धा भ्यास है ये नैचो को डराने का पुतिन का प्रयास है जेलेंस्की इसे देख हताश है पाल्टिक देशन होनी के खत्रे से उदास है आखिर रूस के इस परमाणू युद्धा भ्यास में क्या खास है इसे युद्धा भ्यास को रूस अपने लड़ाको श्रमता का विस्तार करार दिया है इसे युद्धा भ्यास में रूस के उत्री बेड़े के पंडूवी रोधी युद्ध जहाजों ने हिस्सा लिया ना सिर्फ हिस्सा लिया बलकि एक कालपनिक दुश्मन की पंडूवीयों को समंदर के अंदर ही जुवो दिया पहला हमला दूसरा हमला तीसरा हमला चौधा हमला पांच वा हमला ये हमले तो कुछ भी नहीं है रूस के युद्धुपोतों ने जलजला ला दिया है रूस समंदर को निकलियर वार का एपी सेंटर बनाने की तैयारी में है समंदर में परमाडु बम का जाल बिछाकर रूस नैटों को निशाना बनाने की तैयारी में है रूस ने अपनी नौसेना के चारो बेड़ों को हाई अलर्ट पर रख दिया है रूस के चारो बेड़े के युद्धुपोत मोर्चा पर टटे हाई अलर्ट पर रूस की परमाडू पंटूबियां, समंदर में निकुलियर बॉमर की गर्जना, समंदर के रास्ते परमाडू बम गिराने का अप्ध्याद रूस के राष्टपती व्लादिमिर पुती ने उतरी बेड़े को सुपर अलर्ट मोड में रखा है पैसिफिक फिलिट को सचिक परमाडू हमलों के लिए अपनी तैयारियों को परखने का काम सौपा है उत्तर और परशांद के बेड़े की मारक श्रमता को सोवियत दौर से ही जवाबी हमलों में मौस्को के मुख्यार के रूप में देखा गया है इस बेड़े का इस्तिमाल रूस जवावी हमले के लिए करता आया है रूस की नौसेना काला सागर में यूक्रेन पर नजर गड़ाए हुए है हाल ही में नैटो में शامिल हुए फिल लैंड के रासते आने वाले खतरों के निपटने के लिए रूस के युधपोत बाल्टीक सागर में टटे हुए है नैटो की हरकतों का जवाब देने के लिए रूस ने अपनी नैवी को आर्क्टीक सागर में भी उतार रखा है रूस का प्रशान्त बेड़ा भी रूस के पूर्वी किनारे पर प्रशान्त महासागर में सुपर एक्टिव है बड़ा सवाल है कि पूरब से लेकर पश्रिम तक और उत्तर से लेकर दक्षिन तक अपनी नोसेना को अलर्ट मोट मिलाकर रूस क्या संदेश देना चाहता है बड़ा सुपर एक्टिव है स्वीडन, फिलनेंड, एस्टोनिया, लात्विया, लिथोआनिया, पोलेंड और जर्मनी की सिमा बाल्टिक सागर से जुड़ी हुई है वही आर्किटिक सागर में परमाणू हत्यारों से लैस युद्धपोत और पंडुबियों से सीधा खत्रा नॉर्वे, स्वेडन, फिल्लेंड और अमेरिका तक को है दावा किया गया है कि रूस की नौसेना ने अपने युद्धपोत एड्मिरल गोशको को परमाणू हत्यारों से लैस करके आर्किटिक सागर में उतार दिया है दरसल आर्किटिक शेत्र की जिम्यदारी रूस के उतरी बेड़े के पास है नौर्वे के खुफिया एजेंसी का दावा है कि रूस ने परमाणू युद्ध के सिक्रेट प्लैन को समंदर में आगे बढ़ा दिया है नौर्वे के इंटेलिजन्स सर्विस ने अपनी सलाना खुफिया रिपोर्ट में कहा है कि रूस की नौस सेना के उतरी बेड़े में युद्ध फोतों को टेक्टिकल नुकलियर हत्यारों से लैस किया गया है रिपोर्ट में जहाजों पर लगाए गए परमाणू हत्यारों के बारे में बताया गया है रिपोर्ट में दावा किया गया है कि 30 साल में ये पहली बार है जब रूस का बेड़ा परवालू हत्यारों के साथ समंदर में उत्रा है अमेरिका और रूस की बरसो पुरानी जानी दुश्मनी को यूकरेनी युद्ध ने नई धार दे दी है रही सही कसर फिल लेंड को नैटो में मिला कर अमेरिका ने पूरा कर दिया यही वज़ा है कि रूस ने आर्कटिक्स सागर के साथ साथ अमेरिका के वर्चस्वाले प्रशान्त महसागर में शक्ति प्रदर्शन पर उतर आया है रूस के प्रशान्त बेडे में 46 युद्ध पोत हैं प्रशान्त बेडे में युद्ध पोतों में एंटी सम्मरीन मिसाइल शिप भी हैं और एमफेबियस युद्ध पोत भी साथ ही साथ रूस के प्रशान्त बेडे में 24 से 26 पंडूबियां है प्रशान्त बेडे के युद्धा भ्यास का मकसद दुश्मन के मिसाइल और हवाई हमलों से रूस को सुरक्षित करना है जिसके लिए रूस की नेवी दुश्मन के पंडूबियों को पता लगा कर उन्हें समंदर के अंदर ही तबाह करने का युद्धा भ्यास कर रही है Federation of American Scientists की एक हालिया रिपोर्ट बताती है कि फिल्लेंड के पास मौझूद कोला प्रायवदीप में भी रूस ने पंडूबियों पर तैनाद 350 परमालू बम लगा रखे हैं सभी परमालू बम 150 किलो टन की ताकत के हैं यानि कोला प्रायवदीप में मौझूद रूस के एक परमालू बम हिरोश्मा पर गिरे बम से दस गुनाधिक शक्तिशाली है फिल्लेंड के नैटों में शामिल होने के बाद अब दावा किया जा रहा है कि पुतिन ने नैटों से फिडने की पूरी तैयारी कर ली है पूला प्रायवदीप में रूस ने बड़े पैमाने पर परमालू हत्यार चमा कर रखे हैं पूला प्रायवदीप का एक छोटा सा इलाका रूस की परमालू मिसाइल से लाइस सम्मरिट का पावरफुल सेंटर है यहीं से आर्गटिक के गष्ट भी की जाती है रूस की ये तैयारिया बता रही है कि युक्रेण युद्ध अभी खत भी नहीं हुआ रूस को मनमाफिक जीत भी नहीं मिली उससे पहले ही पुतिर युद्ध के कई मोची एक साथ पुले की तैयारी में है बेलारूस की सेना को इसकंदर बलिस्टिक मिसाइल की चेरिंग दे चुका है लेकिन अगर मिसाइल बेलारूस में है तो इसमार लुका शेनको के ओडर से कौन इनकार करेगा अमेरिका के राष्ट्रपती को क्या डर सता रहा है वाइट हाउस में खौफ का क्यूं प्रसारण हो रहा है वाइट हाउस के टीवी स्क्रीन पर बाइडन को क्या दिखाया जा रहा है बाइडन को ये क्यूं दिखाया जा रहा है क्या अमेरिका पर कोई बड़ा खत्रा आने वाला है क्या अमेरिका पर हमला होने वाला है आखिर दुनिया के सबसे बड़ी सुपर पावर के प्रेजिडेंट यू डरे हुए बाइडन के सपने में किस बटन के दरावने सपने आ रहे है जवाब है बाइडन को डर है कि पुतिन परमानू हत्यारों का इस्तिमाल करने वाले है बाइडन का कहना है कि पुतिन के परमानू हत्यारों के इस्तिमाल का खत्रा वास्तविक है परमानू युद्ध को लेकर पुतिन क्या सोचते हैं यह उनकी धमकियों से साफ हो जाता है पुतिन साफ साफ शब्दों में नेटो देश को चिता चुके हैं युक्रेन को जितनी लंबी दूरी की मिसाइले मिलेंगी रूस खत्रे को अपनी सीमा से उतना ही दूर कर देगा रूस ने युक्रेन के उत्तर में बेलारूस में परमानु हत्यार उतार दिया है रूस परमाणू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ युक्रेन के पूर्व में खुद बैठाएं वहीं युक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी पुतिन की परमाणू पंडुप्या तैनात हैं और उनके उत्तर पश्चिम में पोलन के पास रूस के किलिनिन ग्रा परमाणू हत्यार मौजूद हैं पश्चिमी मीडिया के दावों को माने तो अमेरिका के राष्टपती बाइडन को धर सताने लगा है कि पुतिन कभी भी परमाणू हमला कर सकते हैं इसलिए पुतिन ने पड़ोसी देश बेलरूस में परमाणू हत्यारों को तैनात किया है ताकि वो आसानी से योरप के किसी भी देश पर परमाणू हमला कर सके हैं पुतिन का बढ़ा परमाणू फिवर पर्शिमी मीडिया के मताबिक बाइडन को लगता है कि पुतिन की सेना हत्यारों की कमी से जूज रही है और वो यूकरेन के कई लाकों से पीछे हट रही है जिससे बौकलाए पुतिन युद्ध खतम करने के लिए यूकरेन पर परमाणू हमला कर सकते हैं पर्माणू हमले का विकल्प नमबर एक पर्माणू हमले का विकल्प नमबर दू पर्माणू हमले का विकल्प नमबर तीन पर्माणू हमले का विकल्प नमबर चार पर्माणू हमले के विकल्प में से किसी भी एक विकल्प का इस्तिमाल हुआ तो वो होगा जिसे देखकर पूरी दुनिया दहल जाएगी अगर न्यूक्लियर वार का नमबर आया तो दुनिया की तस्वीर पूरी तरह से बदल जाएगी पर्माणू बम दुनिया के जिस हिस्से पर गिरेगा वो वीरान हो जाएगा वहाँ की धर्ती बंजर हो जाएगी उस पर्माणू युद के आगे युक्रेन युद के ये धमाके भी बहुत छोटे सावित होंगे ऐसा एक भी दिन नहीं है जब अमेरिका के वाइट हाउस में न्यूक्लियर बम पर सीक्रिट मीटिंग नहीं होती एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरता जब बाइडन प्रशासन अपने अटम बम वाले दुश्मनों पर मन्थन नहीं करता बाइडन के ओफिस में रूस के राष्टपती पुतिन की रणनीती पर चर्चा तो होती है पश्चिमी मीडिया की एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अगर पुतिन परमानु युद्ध करेंगे तो उसे तीन चरण में अन्जाम देंगे पुतिन के परमानु युद्ध का स्टेप पन परमानु परिक्षन युक्रेन को डराने के लिए पुतिन सबसे पहले वो करेंगे जो रूस ने पिछले 33 साल में नहीं किया है परमानु परिक्षन परमाणू विज्ञानिकों का कहना है कि पुतिन यूक्रेन की सेना में खौफ भणने के लिए एक बार फिर नूकलियर टेस्ट कर सकते हैं रूस ने अपना पहला परमाणू परिक्षन 29 अगस्त उननिस सो नंचास को किया था रूस ने आखरी बार 24 अक्तूबर 1990 को नूकलियर टेस्ट किया था रूस ने अब तक कुल 715 परमाणू परिक्षन किये हैं जिन में 496 अंडरग्राउंड रहे हैं परमाणू परिक्षन करने वाला रूस दुनिया का दूसरा देश बना था जानकारों का मानना है कि पुतिन दुनिया को दिखाने के लिए एक बार फिर परमाणू परिक्षन के तौर पर नया धमाका कर सकते हैं दुनिया में अब तक 2069 परमाणू परिक्षन हुए हैं इन में सबसे अधिक 2030 परमाणू परिक्षन अमेरिका ने किये 715 न्यूकले टेस्ट करने वाला रूस दुनिया का दूसरा सबसे अधिक परमाणू परिक्षन करने वाला देश है दावा किया जा रहा है कि युक्रेन युद्ध के दोरान पश्चिमी देशों पर दबाव बनाने के लिए रूस एक बार भी नुक्लियर टेस्ट कर सकता है अगर रूस का ये दाव काम कर गया और जेलंस की हत्यार रखने को मान गए तो ठीक नहीं तो रूस परमानु युद्ध के दूसरे स्टेप की ओर बढ़ जाएगा पुतिन के परमानु युद्ध का स्टेप टू टैक्टिकल नुक्लियर बम युक्रेन युद्ध में पुतिन की सेना अपने टैक्टिकल नुक्लियर हत्यारों का इस्तिमाल कर सकती है टैक्टिकल न्यूक्लियर हत्यार छोटे पर्मानू बम होते हैं जो बड़े पर्मानू बम के मुकाबले कम दाइरे में रेडियेशन पहलाते हैं लेकिन एक सच ये भी है कि टैक्टिकल न्यूकलियर बम जहां गिरेगा वहाँ विद्वन्स बड़े परमानू बम की तरह ही करेगा ठीक वैसे ही आग बरसेगी, ठीक वैसे ही रेडियेशन फैलेगा लेकिन बड़े परमानू बम के मुकाबले टैक्टिकल न्यूकलियर बम की रेंज कम होगी रूस के पास करीब 2000 टैक्टिकल न्यूकलियर बम है सबसे छोटे टैक्टिकल न्यूकलियर बम की भी शमता 1 किलो टन या उससे भी कम है जो एक हजार टन विस्पोटक TNT के बराबर तबाहि लाएगा दावा किया जा रहा है कि रूस इसलिए भी टैक्टिकल न्यूक्लियर बम को खोणने का फैसला ले सकता है क्योंकि उनका ये कदम एक तरफ यूक्रेन की हिम्मत को तोड़ देगा तो वहीं दूसरी तरफ अमेरिका तक भी सीधा और कड़ा संदेश पहुँच जाएगा लेकिन अगर इतने पर भी यूक्रेन नहीं माना, युद ही ढाना तो फिर पुतिन परमानु युद के आखरी स्टेप की ओर बढ़ जाएंगे पुतिन के परमानु युद का स्टेप तीन, परमानु बम से हमला रूस का परमानु बम युक्रेन के जिस हिस्से पर गिरेगा वो विरान हो जाएगा वहां की धरती बंजर हो जाएगी, आस्मान काली हो जाएगी यहां तक की सूरज की किरणे धरती पर नहीं बहुँच पाएगी अगर पुतिन युक्रेन पर बड़े परमानु बम से हमला करते हैं तो ये जंग कीव और मॉस्खों तक ही सिमित नहीं रहेगी युक्रेन तो तबा होगा ही परमानु हमले की आच नेटो देशों तक पहुचेगी परमानु हमले के जवाब में नेटो को आक्शन में आना होगा ऐसे में परमानु युद्ध में गूदना अमेरिका की मजबूरी बन जाएगी जिसका सीधा मतलब होगा तीसरा विश्वियूद एक सच ये भी है कि रूस के पास दुनिया का सबसे शक्तिशाली आटम बम है ऐसा बम जिसका तोड़ दुनिया के किसी भी तेश के पास नहीं है पुतिन के इस परमानु बम का नाम है जार बम जार नाम का ये रूस का हाइड्रोजन बम है इसे दुनिया का सबसे बड़ा परमानु बम माना जाता है जार रूस के राजाओं की उपाती रही है इसलिए इसे जार बम नाम दिया गया और इस बम को परमानु बमों के महराजा की तरह पेश किया गया कहते हैं कि अगर रूस का जार बम गिरा तो धर्ती का जर्रा जर्रा फर्रा जाएगा यह हाइडरोजन बम अगर अपनी पूरी ताकत के साथ भड़ गया तो पूरी दुनिया का खात्मा कर सकता है रूस ने इस बम को 1961 में बनाया था लेकिन इसके टेस्ट का वीडियो रूस ने साथ बरस बाद दुनिया को दिखाया ये वही वीडियो है जार बम इतना बड़ा था कि इसके लिए खास लड़ाकू जहाज बनाया गया परमाणू हत्यार खास कर परमाणू मुसाइले लड़ाकू जहाजों में रखी जाती है लेकिन जार बम इतना बड़ा था कि उसे विमान से पैराशूट के जरीए लटका कर रखा गया था 30 अक्तूबर 1961 को जार बम का टेस्ट किया गया लडाकु जहाज टोपुलॉव 95 ने तरीफ 10 किलूमिटर की उचाई से पैराशूट से जार बम को नुवाया जैमलिया दूइद पर गिराया ताकि विस्पोट से पहले गिराने वाला और तस्वीरे ले रहा विमान सुरक्षित दूरी तक पहुँच जाएं रूस के मताविक दोनों विमान 50 किलूमिटर दूर ही पहुँचे थे कि भेंकर विस्पोट हुआ विस्पोट इतना भेंकर था कि पूरी दुनिया दहल हुई दावा किया जाता है कि अमेरिका के लिटल बॉई परमानु बम से 3333 गुना शक्तिशाली है रूस का जार बम रूस का जार बम अमेरिका के लिटल बॉई और फैट मैन जैसा ही है लेकिन उनसे बहुत बड़ा है और पल भर में बड़े से बड़े शहर को खाक कर सकता है जापान के हिरोशिमा शहर पर गिराए गए परमानू बम लिटिल बॉई 14 किलो टन ताकत वाला था जबकि नागसाकी पर गिराए गए फैट मैन जिसने लाखों लोगों की जान पल भर में ले ली उसकी ताकत थी 18 किलो टन वहीं अमेरिका के सबसे शक्तिशाली परमानू बम बी-83 की पावर 1.2 मेगा टन की है वहीं रूस के जार बम की ताकत 50-58 मेगा टन है यानि अमेरिका के सबसे बड़े परमानू बम से करीब 48 गुना अधिक शक्तिशाली यही वज़ा है कि रूस ने जार बम का परिक्षन आक्तिक समुदर में नुवाया जैमलिया के उपर बर्थ में गिराया था ताकि किसी भी तरह की आबादी से धमाके वाली जगा सैक्णों अजारों किलुमीटर थूरू कहा जाता है कि रूस ने जिस इलाके में दुनिया के सबसे शक्तिशाली बम का परिक्षन किया वो इलाका धमाके के बाद पूरी तरहां से बदल गया दुनिया ने उस वक्त जापान में परमाणू बम की तबाही भी देख ली थी लेकिन रूस ने इस परिक्षन से साबित कर दिया कि दोबारा कभी परमाणू युद छिडा तो दुनिया से मानपता का खात्मा भी हो सकता है यही वज़ा है कि परमाणू युद की आशंका से अमेरिका के राश्च्रपती खौफ में है इसी वज़ा से बाइडन ने दुनिया को चेताया है कि पुतिन परमाणू हतियार लॉंच कर सकते हैं युक्रेन युद पर बहुत बड़ी ख़बर सामने आ रही है युक्रेन की सेना पूरी ताकत के साथ काउंटे अटाक में लगी है युक्रेन ने दावा ये किया है कि उसने अब कई इलाकों पर कबज़े की रणीती अपना ली है इसके साथ ही रूस की सेना का कबज़ा भी लगतार जारी है जापूरीजिया के पास एक इलाका है जहां पर कबज़ा किया गया है इसके साथ ही जापूरीजिया इलाके में मिली जीत को युक्रेन बहुत बड़ी जीत करार दे रहा है जापुरीजिया एलाके में यूक्रेयन को मिली जीट इसलिए भी ज़ादा बड़ी हो जाती है क्योंकि जापुरीजिया में यूरोप का सबसे बड़ा नुट्लिया पावर प्लान्ट है और इस नुट्लिया पावर प्लान्ट पर रूस का comșah है वही रूस ने बेलरूस में परमाणू खत्यार उतार दिया है वही नाचो रूस के परमाणू युद्ध के काट खोजने में लगा हुआ है पुद्धिन का बढ़ा परमाणू फीवर नैटो कैंप में फैला फीवर पुद्धिन के परमाणू बुखार को तोड़ने के लिए क्या करेगा नैचो कैसे टूटेगा पुद्धिन का परमाणू बुखार क्या रूस के खिलाफ अमेरिका लेने वाला है नियूकिलियर एक्शन ये सवाल इसलिए खड़े हो गए हैं क्योंकि रूस ने ले लिया है सबसे बड़ा रिस्क तीसरे विश्व युद्ध को कर दिया है फिक्स तैयारी देख पेंटागॉन हुआ परेशान विजन हुआ हैरान नैचो देशों में खल्बली दुनिया परमाणू युद्ध के खौप से जरी अब मुश्किल है पुतिन को मनाना बन गया नया ठिकाना शुरू हुआ परमाणू बंपो लगाना बेलार उस पहुच गया एचंप परमाणू बंके नये सेंटर से ने जो हुआ बेदम क्या तीसरे वेशो युद का एपी सेंचर फेलारूस परने वाला है क्या रूस और नयटों के बीच युद बेलारूस के धर्ती पर होने वाला है क्या महीनों से परमाणू हत्यारों की धमकी देते आ रहे पुतिन अब वाकई उन्हें चलाने के मुड में लग रहे है रूस नहीं उक्रेन के उत्तर में बेलारूस में परमाणू हत्यार उदार दिया है रूस परमाणू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ ही उक्रेन के पुर्म में खुद बैचा है वही उक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी पुदिर की परमाणू पंटूविया तैना थी वही इसके उत्तर परश्रिम में पॉलेंड के पास रूस के कलिन रात में भी परमाणू हत्यार मौजूद है 1991 में सोवियत संग के पतन के बाद ऐसा पहली बार हुआ है जब रूस का परमाणू बम रूस से बाहर पहुच रहे है ऐसा पहली बार है जब दुनिया भर में सबसे अधिक परमाणू बम रखने वाले देश ने अपने बॉर्डर के बाहर परमाणू हत्यारों की तैनाती की है बेलारूस में रूस की मिसाईले तनी हुई है बेलारूस में रूस के लड़ाकों विमान गरज रहे है बेलारूस में रूस के टैंक तोड़ रहे है बेलारूस में रूस के सैनिक मोर्चा बनाकर जचे हुए है बेलारूस में रूसी मिसाईलों की तैनाती से नैटो में पहले से ही खलबली बची थी अब बेलारूस में रूस के परमाणू हत्यार भी फिट हो गए है बेलारूस में परमाडू बम फिट करने के कदम को नैटो देश क्यों पुतिन का परमाडू फीवर करार दे रहे हैं इसे आगे बताएंगे लेकि रूस के पहले ये देख लिजे कि रूस की किस परमाडू तयारी ने नैटो को डरा रखा है एक, दो, तीर, चार, 40 सेकंड में चार हमले, चारों दिशाओं में चार छिकाने दहले पुतिन हुए कृत, समंदर में रूस का परमाडू युद्थ, नैजो हुआ हलकान, अमेरिका परेशान, भिटेन का मिट सकता है नामू निशान दीन में समंदर के अंदर से परमाडू हमला रात के अंधिरे में समंदर से परमाडू हमला ये रूस का परमाडू युद्धा भ्यास है ये नैचो को डराने का पुतिन का प्रयास है जेलेंसकी इसे देख हताश है पाल्टिक देश रन होनी के खतरे से उदास है आखिर रूस के इस परमाडू युद्धा भ्यास में क्या खास है इसे युद्धा भ्यास को रूस अपने लड़ाको श्रमता का विस्तार करार दिया है इसे युद्धा भ्यास में रूस के उतरी बेड़े के पंडूवी रोधी युद्ध जहाजों ने हिस्सा लिया ना सिर्फ हिस्सा लिया बलकि एक काल्पनिक दुश्मन की पंडूवियों को समंदर के अंदर ही जुवो दिया पहला हमला दूसरा हमला तीसरा हमला चौधा हमला पांचवा हमला यह हमले तो कुछ भी नहीं है रूस के युद्ध पोतों ने जलजला ला दिया है रूस समंदर को निकलियर वार का एपी सेंटर बनाने की तैयारी में है समंदर में परमाडू बम का जाल बिछा कर रूस नैटों को निशाना बनाने की तैयारी में है रूस ने अपनी नौसीना के चारों बेड़ों को हाई अलर्ट पर रख दिया है रूस के चारों बेड़े के युद्ध पोद मोर्चा पर टटे हाई अलर्ट पर रूस की परमाडू पंडूबियां समंदर में निकुलियर बॉमर की गर्जना समंदर के रास्ते परमालू बम गिराने का अप्ध्यास रूस के राष्टपती व्लादीमिर पुती ने उतरी बेड़े को सुपर अलर्ट मोड में रखा है पैसिफिक फिलिट को सचिक परमालू हमलों के लिए अपनी तैयारियों को परखने का काम सौपा है उतर और परशांद के बेड़े की मारक श्रम्ता को सोवियत दोर से ही जवावी हमलों में मोस्को के मुख्यार के रूप में देखा गया है इस बेडे का इस्तिमाल रूस जवावी हमले के लिए करता आया है रूस की नौसेना काला सागर में यूक्रेन पर नजर गड़ाए हुए है हाल ही में नैटो में शामिल हुए फिल लेंड के रास्ते आने वाले खतोरों से निपटने के लिए रूस के युधपोत बाल्टिक सागर में डटे हुए है नैटो की हरकतों का जवाब देने के लिए रूस ने अपनी नैवी को आर्किटिक सागर में भी उतार रखा है रूस का प्रशान्त बेड़ा भी रूस के पुर्वी किनारे पर प्रशान्त महाथ सागर में सुपर एक्टिव है बड़ा सवाल है कि पूरब से लेकर पश्रिम तक और उत्तर से लेकर दक्षिन तक अपनी नोसेना को अलर्ट मोड मिलाकर रूस क्या संदेश देना चाहता है खासकर उत्तर में अपने युद्धपोतों से मिसाइल बरसा कर क्या रूस अमेरिका को चेतावरी देने की कोशश में है यही वज़ा है कि परशान्त बेड़े के साथ साथ रूस का उत्री बेड़ा भी सूपर एक्टिव है टेक्टिकल न्यूकलियर हत्यारों से लैस युद्धपोत और पंडूवियों को रूस ने आर्कटिक सागर और बाल्टिक सागर में चेक्टिकल न्यूकलियर हत्यारों की मौझूदगी को नेटो देशों के लिए एक गंभीर खतरा बताया गया है जेनमाल्क, स्वीडन, फिल्लेंड, एस्टोनिया, लात्विया, लिथुआनिया, पोलेंड और जर्मनी की सिमा बाल्टिक सागर से जुड़ी हुई है वही आर्किटिक सागर में परमालू हत्यारों से लैस युद्धपोत और पंडुबियों से सीधा खत्रा नौर्वे, स्वीडन, फिल्लेंड और अमेरिका तक को है दावा किया गया है कि रूस की नौसेना ने अपने युद्धपोत एड्मिरल गोशको को परमालू हत्यारों से लैस करके आर्किटिक सागर में उतार दिया है दरसल आर्किटिक शेत्र की जिमेदारी रूस के उतरी बेड़े के पास है नौर्वे के खुफिया एजेंसी का दावा है कि रूस ने परमालू युद्ध के सिक्रेट प्लैन को समंदर में आगे बढ़ा दिया है नौर्वे के इंटेलिजन्स सर्विस ने अपनी सलाना खुफिया रिपोर्ट में कहा है कि रूस की नौस सेना के उतरी बेड़े में युद्ध फोतों को टेक्टिकल नुकलियर हत्यारों से लैस किया गया है रिपोर्ट में जहाजों पर लगाए गए परमालू हत्यारों के बारे में बताया गया है रिपोर्ट में दावा किया गया है कि 30 साल में ये पहली बार है जब रूस का बेड़ा परमालू हत्यारों के साथ समंदर में उत्रा है अमेरिका और रूस की बरसो पुरानी जानी दुश्मनी को युक्रेनी युद्ध ने नई धार दे दी है रही सही कसर फिल लेंड को नैटो में मिला कर अमेरिका ने पूरा कर दिया यही वज़ा है कि रूस ने आर्किटिक सागर के साथ साथ अमेरिका के वर्चस्वाले प्रशान्त महसागर में शक्ति प्रदर्शन पर उतर आया है रूस के प्रशान्त बेडे में 46 युद्ध पोत हैं प्रशान्त बेडे में युद्ध पोतों में एंटी सम्मरीन मिसाइल शिप भी हैं और एमफेबियस युद्ध पोत भी साथ ही साथ रूस के प्रशान्त बेडे में 24 से 26 पंडूबियां है प्रशान्त बेड़े के युद्धा भ्यास का मकसद दुश्मन के मिसाइल और हवाई हमलों से रूस को सुरक्षित करना है जिसके लिए रूस की नेवी दुश्मन के पंडूबियों को पता लगा कर उन्हें समंदर के अंदर ही तबाह करने का युद्धा भ्यास कर रही है परमाडू बम लगा रखे हैं सभी परमाडू बम 150 किलो टन की ताकत के हैं यानि कोला प्रायवदीब में मवजूद रूस के एक परमाडू बम हिरोश्मा पर गिरे बम से 10 गुनाधिक शक्तिशाली है फिल्लेंड के नैटों में शामिल होने के बाद अब दावा किया जा रहा है कि पुतिन नैटों से भिडने की पूरी तैयारी कर ली है पोला प्रायवदीब में रूस ने बड़े पैमाने पर परमाडू हत्यार जमा कर रखे हैं पोला प्रायवदीब का एक छोटा सा इलाका रूस की परमाडू मिसाइल से लाइस सम्मरिट का पावरफुल सेंटर है यहीं से आर्गटिक के गष्ट भी की जाती है रूस की ये तैयारिया बता रही है कि उक्रेण युद्ध अभी खत भी नहीं हुआ रूस को मनमाफिक जीत भी नहीं मिली उससे पहले ही फुतिल युद्ध के कई मोची एक साथ कोले की तैयारी में है रूस बेलारूस की सेना को इसकंदर बलिस्टिक मिसाइल की चेरिंग दे चुका है इस ट्रेनी का मतलब है कि बेलारूस के सेनी का पुतिन की परमालू मिसाइल को फायर करना से कहे है और अब रूस का परमालू बम ही बेलारूस पहुँच गया है अब ऐसे में ओर्डर पुतिन का होगा या फिर बेलारूस के राश्टपती अलेक्सेंडर लुकाश्रेंको का ये बड़ा सवाल है लेकिन अगर मिसाइल बेलारूस में है तो इसमें लुकाश्रेंको के ओर्डर से कौन इंकार करेगा अमेरिका के राष्ट्रपती को क्या डर सता रहा है वाइट हाउस में खौफ का क्यूं प्रसारण हो रहा है वाइट हाउस के टीवी स्क्रीन पर बाइडन को क्या दिखाया जा रहा है बाइडन को ये क्यूं दिखाया जा रहा है क्या America पर कोई बढ़ा खत्राने वाला है क्या America पर हमला होने वाला है आखिर धुनिया के सबसे बड़ी सुपरपावर के प्रेजिडेंट क्यू डरे हुए बाइडन के सपने में किस बटन के डरावने सपने आ रहे है जवाब है बाइडन को डर है कि पुतिन परमाणू धत्यारों का इस्तिमाल करने वाले है बाइडन का कहना है कि पुतिन के परमाणू हत्यारों के इस्तिमाल का खत्रा वास्तविक है परमाणू युद्ध को लेकर पुतिन क्या सोचते हैं यहों की धमकियों से साफ हो जाता है पुतिन साफ साफ शब्दों में नेटो देश को चिता चुके हैं युक्रेन को जितिनी लंबी दूरी की मिसाइले मिलेंगी, रूस खत्रे को अपनी सीमा से उतना ही दूर कर देगा। रूस ने युक्रेन के उत्तर में बेला रूस में परमानु हत्यार उतार दिया है। रूस परमाणू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ युक्रेन के पूर्व में खुद बैठा है। वहीं युक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी कुतिंग की परमाणू पड़ुप्या तैनात है। और उनके उत्तर पश्चिम में पोलेंड के पास रूस के किलिनिन ग्राथ में भी परमाणू हत्यार मौझूद है। पश्चिमी मीडिया के दावों को माने तो अमेरिका के राष्टपती बाइडन को दर सताने लगा है कि पुतिन कभी भी परमाणू हमला कर सकते हैं। इसलिए पुतिन ने पड़ोसी देश बेलरूस में परमाणू हत्यारों को तैनाद किया है। ताकि वो आसानी से योरप के किसी भी देश पर परमाणू हमला कर सके। पुतिन का बढ़ा परमाणू फीवर पश्यवी मीडिया के मताविक बाइडन को लगता है कि पुतिन की सेना हत्यारों की कमी से जूज रही है। और वो युक्रेन के कई लाकों से पीछे हट रही है। जिससे बौकलाए पुतिन युद्ध खतम करने के लिए युक्रेन पर परमाणू हमला कर सकते हैं। परमाणू हमले का विकल्प नमबर एक। परमाणू हमले का विकल्प नमबर दू। परमाणू हमले का विकल्प नमबर तीन। परमाणू हमले का विकल्प नमबर चार। परमाणू हमले के इन चार विकल्प में से किसी भी एक विकल्प का इस्तिमाल हुआ तो वो होगा जिसे देखकर पूरी दुनिया दहल जाएगी। अगर नुकलियर वार का नमबर आया तो दुनिया की तस्वीर पूरी दरह से बदल जाएगी। परमाणू बम दुनिया के जिस हिस्से पर गिरेगा वो वीरान हो जाएगा। वहाँ की धर्ती बंजर हो जाएगी। उस परमाणू युद्ध के आगे युपरेन युद्ध के ये धमाके भी बहुत छोटे सावित होंगे। ऐसा एक भी दिन नहीं है जब अमेरिका के वाइट हाउस में न्यूक्लियर बम पर सीक्रिट मीटिंग नहीं होती। एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरता जब बाइडन प्रशासन अपने आइटम बम वाले दुश्मनों पर मन्थन नहीं करता। बाइडन के आफिस में रूस के राष्टपती पुतिन की रणनीती पर चर्चा तो होती है। पश्चिमी मीडिया की एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अगर पुतिन परमानू युद्ध करेंगे तो उसे तीन चरण में अनजाम देंगे। पुतिन के परमानु युदका स्टेप वन परमानु परिक्षण यूक्रेन को डराने के लिए पुतिन सबसे पहले वो करेंगे जो रूस ने पिछले 33 साल में नहीं किया है परमानु परिक्षण पर्माणू विज्ञानिकों का कहना है कि फुतिन यूक्रेन की सेना में खौफ भणने के लिए एक बार फिर निूकलियर टेस्ट कर सकते हैं रूस ने अपना पहला पर्माणू परिक्षन 29 अगस्त 1949 को किया था रूस ने आखरी बार 24 अक्तूबर 1990 को निूकलियर टेस्ट किया था रूस ने अब तक कुल 715 पर्माणू परिक्षन किये हैं जिन में 496 अंडरग्राउंड रहे हैं पर्माणू परिक्षन करने वाला रूस दुनिया का दूसरा देश बना था जानकारों का मानना है कि पुतिन दुनिया को दिखाने के लिए एक बार फिर पर्माणू परिक्षन के तौर पर नया धमाका कर सकते हैं दुनिया में अब तक 2069 पर्माणू परिक्षन हुए हैं इन में सबसे अधिक 2030 पर्माणू परिक्षन अमेरिका ने किये 715 न्यूकले टेस्ट करने वाला रूस दुनिया का दूसरा सबसे अधिक पर्माणू परिक्षन करने वाला देश है दावा किया जा रहा है कि युक्रेन युद्ध के दोरान पश्चिमी देशों पर दबाव बनाने के लिए रूस एक बार फिर न्यूक्लियर टेस्ट कर सकता है अगर रूस का ये दाव काम कर गया और जेलेंस की हत्यार रखने को मान गए तो ठी नहीं तो रूस परमानु युद्ध के दूसरे स्टेप की ओर बढ़ जाएगा पुतिन के परमानु युद्ध का स्टेप टू टैक्टिकल न्यूक्लियर बम युक्रेन युद्ध में पुतिन की सेना अपने टैक्टिकल न्यूक्लियर हत्यारों का इस्तिमाल कर सकती है नूकलियर बम जहां गिरेगा वहां विद्वन्स बड़े परमानू बम की तरह ही करेगा ठीक वैसे ही आग बरसेगी ठीक वैसे ही रेडियेशन फैलेगा लेकिन बड़े परमानू बम के मुकाबले टैक्टिकल नूकलियर बम की रेंज कम होगी रूस के पास करीब 2000 टैक्टिकल न्यूक्लियर बम है सबसे छोटे टैक्टिकल न्यूक्लियर बम की भी शमता एक किलो टन या उससे भी कम है जो 1000 टन विस्पोटक TNT के बराबर तबाहि लाएगा दावा किया जा रहा है कि रूस इसलिए भी टाक्टिकल न्यूक्लियर बम को खोंडने का फैसला ले सकता है क्योंकि उनका ये कदम एक तरफ यूक्रेन की हिम्मत को तोड़ देगा तो वहीं दूसरी तरफ अमेरिका तक भी सीधा और कड़ा संदेश पहुँच जाएगा लेकिन अगर इतने पर भी यूक्रेन नहीं माना, युद ही ढाना तो फिर पुतिन परमानु युद के आखरी स्टेप की ओर बढ़ जाएंगे पुतिन के परमानु युद का स्टेप तीन, परमानु बम से हमला रूस का परमानु बम युक्रेन के जिस हिस्से पर गिरेगा वो विरान हो जाएगा वहां की धर्ती बंजर हो जाएगी, आस्मान काली हो जाएगी यहां तक की सूरज की किरणे धर्ती पर नहीं बहुंच पाएगी अगर पुतिन युक्रेन पर बड़े परमानु बम से हमला करते हैं तो ये जंग कीव और मॉस्खों तक ही सिमित नहीं रहेगी युक्रेन तो तबा होगा ही परमानु हमले की आच नेटो देशों तक पहुँचेगी परमानु हमले के जवाब में नेटो को आक्शन में आना होगा ऐसे में परमानु युद्ध में गूदना अमेरिका की मजबूरी बन जाएगी जिसका सीधा मतलब होगा तीसरा विश्वियूद एक सच ये भी है कि रूस के पास दुनिया का सबसे शक्तिशाली आटम बम है ऐसा बम जिसका तोड़ दुनिया के किसी भी देश के पास नहीं है पुतिन के इस परमानु बम का नाम है जार बम जार नाम का ये रूस का हाइड्रोजन बम है इसे दुनिया का सबसे बड़ा परमानु बम माना जाता है जार रूस के राजाओं की उपाती रही है इसलिए इसे जार बम नाम दिया गया और इस बम को परमानु बमों के महराजा की तरह पेश किया गया कहते हैं कि अगर रूस का जार बम गिरा तो धर्ती का जर्रा जर्रा फर्रा जाएगा यह हाइडरोजन बम अगर अपनी पूरी ताकत के साथ भड़ गया तो पूरी दुनिया का खात्मा कर सकता है रूस ने इस बम को 1961 में बनाया था लेकिन इसके टेस्ट का वीडियो रूस ने साथ बरस बाद दुनिया को दिखाया ये वही वीडियो है जार बम इतना बड़ा था कि इसके लिए खास लड़ाकू जहाज बनाया गया परमाणू हत्यार खास कर परमाणू मुसाईले लड़ाकू जहाजों में रखी जाती है लेकिन जार बम इतना बड़ा था कि उसे विमान से पैराशूट के जरिये लटका कर रखा गया था 30 अक्तूबर 1961 को जार बम का टेस्ट किया गया लडाकु जहाज टोपुलॉव 95 ने तरीफ 10 किलुमीटर की उचाई से पैराशूट से जार बम को नुवाया जैमलिया दूइद पर गिराया ताकि विस्पोट से पहले गिराने वाला और तस्वीरे ले रहा विमान सुरक्षित दूरी तक पहुँच जाएं रूस के मताविक दोनों विमान 50 किलुमीटर दूर ही पहुँचे थे कि भेंकर विस्पोट हुआ विस्पोट इतना भेंकर था कि पूरी दुनिया दहल हुई दावा किया जाता है कि अमेरिका के लिटिल बॉई परमानू बम से 3333 गुना शक्तिशाली है रूस का जार बम रूस का जार बम अमेरिका के लिटिल बॉई और फैट मैन जैसा ही है लेकिन उनसे बहुत बड़ा है और पल भर में बड़े से बड़े शहर को खाक कर सकता है जापान के हिरोशिमा शहर पर गिराए गए परमानू बम लिटिल बॉई 14 किलो टन ताकत वाला था जबकि नागसाकी पर गिराए गए फैट मैन जिसने लाखों लोगों की जान पल भर में ले ली उसकी ताकत थी 18 किलो टन वहीं अमेरिका के सबसे शक्तिशाली परमानू बम बी-83 की पावर 1.2 मेगा टन की है वहीं रूस के जार बम की ताकत 50-58 मेगा टन है यानि अमेरिका के सबसे बड़े परमानू बम से खरीब 48 गुना अधिक शक्तिशाली यही वज़ा है कि रूस ने जार बम का परिक्षन आक्तिक समुद्र में नुवाया जैमलिया के उपर बर्थ में गिराया था ताकि किसी भी तरह की आबादी से धमाके वाली जगा सैक्डो हजारों किलुमीटर तूरू कहा जाता है कि रूस ने जिस इलाके में दुनिया के सबसे शक्तिशाली बम का परिक्षन किया वो इलाका धमाके के बाद पूरी तरहां से बदल गया दुनिया ने उस वक्त जापान में परमानु बम की तबाही भी देख ली थी लेकिन रूस ने इस परिक्षन से साबित कर दिया कि दोबारा कभी परमानु युद छिड़ा तो दुनिया से मानपता का खात्मा भी हो सकता है यही वज़ा है कि परमानु युद की आशंका से अमेरिका के राश्चपती खौफ में है इसी वज़ा से बाइडन ने दुनिया को चेताया है कि पुतिन परमानु हतियार लॉंच कर सकते हैं युकरेन युद पर बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है युकरेन की सेना पूरी ताकत के साथ काउंटर अटाक में लगी है युकरेन ने दावा ये किया है कि उसने अब कई इलाकों पर कबजे की रण्नीती अपना ली है इसके साथ ही रूस की सेना का कबज़ा भी लगतार जारी है जापुरीजिया के पास एक इलाका है जहां पर कबज़ा किया गया है इसके साथ ही जापुरीजिया इलाके में मिली जीत को यूकरेन बहुत बड़ी जीत करार दे रहा है जापुरीजिया इलाके में यूक्रेइन को मिली जीत इसलिए भी ज़ादा बड़ी हो जाती है क्योंकि जापुरीजिया में यूरोप का सबसे बड़ा न्यूक्लिया पावर प्लांट है और इस न्यूक्लिया पावर प्लांट पर रूस का कपसा है वही रूस ने बेलरूस में परमाणू खत्यार उतार दिया है वही नाचो रूस के परमाणू युद्ध के काट खुजने में लगा हुआ है पुद्धीन का बढ़ा परमाणू फीवर नैचो कैंप में फैला फीवर पुद्धीन के परमाणू बुखार को तोड़ने के लिए क्या करेगा नैचो कैसे तूटेगा पुद्धीन का परमाणू बुखार क्या रूस के खिलाफ अमेरिका लेने वाला है नियुकिलियर एक्शन ये सवाल इसलिए खड़े हो गए हैं क्योंकि रूस ने ले लिया है सबसे बड़ा रिस्क तीसरे विश्व युद्ध को कर दिया है फिक्स तैयारी देख पेंटागॉन हुआ परेशान भिजन हुआ हैरान नैचो देशों में खल बली दुनिया परमाणू युद्ध के खौब से जरी अब मुश्किल है पुतिन को मनाना बन गया नया ठीकाना शुरू हुआ परमाणू बब को लगाना बेलारूस पहुच गया एचंप परमाणू बब कर नये सेंटर से ने जो हुआ बेदम क्या थीसरे वेशो युद का एपी सेंचर फेलारूस परने वाला है क्या रूस और नैटो के बीच युद बेलारूस की धर्ती पर होने वाला है क्या महीनों से परमाणू हत्यारों की धमकी देते आ रहे पुतिन अब वाकई उन्हें चलाने के मुड में लग रहे है रूस नहीं उक्रेन के उत्तर में बेलारूस में परमाणू हत्यार उतार दिया है रूस परमाणू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ ही उक्रेन के पुर्म में खुद बैचा है वही उक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी पुदिर की परमाणू पंटूविया तैना थी वही इसके उत्तर परश्रिम में पॉलेंड के पास रूस के कलिन रात में भी परमाणू हत्यार मुझूद है 1991 में सोवियत संग के पतन के बाद ऐसा पहली बार हुआ है जब रूस का परमाणू बम रूस से बाहर पहुच रहा है ऐसा पहली बार है जब दुनिया भर में सबसे अधिक परमाणू बम रखने वाले देश ने अपने बॉर्डर के बाहर परमाणू हत्यारों की तैनाती की है बेलारूस में रूस की मिसाईले तनी हुई है बेलारूस में रूस के लड़ाकों विमान गरज रहे हैं बेलारूस में रूस के टैंक दोड़ रहे हैं बेलारूस में रूस के सैनिक मोर्चा बनाकर जटे हुए हैं बेलारूस में रूसी मिसाईलों की तैनाती से नैटों में पहले से ही खलबली बची थी अब बेलारूस में रूस के परमाणू हत्यार भी फिट हो गए हैं बेला रूस में परमालू बम फिट करने के कदम को नैटो देश क्यों पुतिन का परमालू फीवर करार दे रहे हैं इसे आगे बताएंगे लेकिर रूस के पहले ये देख लिजे कि रूस की किस परमालू तयारी ने नैटो को डरा रखा है एक, दो, तीर, चार, 40 सेकंड में चार हमले, चारों दिशाओं में चार छिकाने दहले पुतिन हुए कृत, समंदर में रूस का परमालू युथ, नैजो हुआ हलकान, अमेरिका परेशान, भिटेन का मिट सकता है नामू निशान दीन में समंदर के अंदर से परमालू हमला रात के अंधेरे में समंदर से परमालू हमला ये रूस का परमालू युद्धा भ्यास है, ये नैजो को डराने का पुतिन का प्रियास है, जेलेंस्की इसे देख अताश है पाल्टिक देश रन होनी के खतरे से उदास है, आखिर रूस के इस परमालू युद्धा भ्यास में क्या खास है इसे युद्धा भ्यास को रूस अपने लड़ाकों श्रमता का विस्तार करार दिया है इसे युद्धा भ्यास में रूस के उद्री बेडे के पंडूवी रोधी युद्ध जहाजों ने हिस्सा लिया ना सिर्फ हिस्सा लिया बलकि एक काल्पनिक दुश्मन की पंडुबियों को समंदर के अंदर ही जुबो दिया पहला हमला दूसरा हमला तीसरा हमला चौधा हमला पांचवा हमला ये हमले तो खुछभी नहीं है रूस के युद्धपोतों ने जलजला ला दिया है रूस समंदर को निउकल्यर वॉर का key center बनाने की तैयारी में है समंदर में परमालू बंका जाल भीछाकर रूस, नैकों को निशाना बनाने की तैयारी में है रूस ने अपनी नौसीना के चारों बेडों को हाई अलर्ड पर रख दिया है रूस के चारों बेड़े के युद्धवोद मोर्चा पर टटी हाई अलर्ड पर रूस की परमाडू पंडूबियां समंदर में निकुलियर बॉमर की गर्जना समंदर के रास्ते परमालू बब गिराने का अप्ध्यास रूस के राष्टपती वला दिमीर पुती ने उतरी बेड़े को सुपर अलर्ट मोड में रखा है पैसिफिक फिलिट को सचिक परमालू हमलों के लिए अपनी तैयारियों को परखने का काम सौपा है उतर और परशांत के बेड़े की मारक श्रमता को सोवियत दौर से ही जवावी हबलों में मौसको के मुख्यार के रूप में देखा गया है इस बेड़े का इस्तिमाल रूस जवावी हमले के लिए करता आया है रूस की नौसेना काला सागर में यूक्रेन पर नजर गड़ाए हुए है हाल ही में नैटो में शामिल हुए फिल्लेंड के रास्ते आने वाले खत्रों से निपटने के लिए रूस के युधपोत बाल्टिक सागर में टटे हुए है नैटो की हरकतों का जवाब देने के लिए रूस ने अपनी नैवी को आर्किटिक सागर में भी उतार रखा है रूस का प्रशानत बेड़ा भी रूस के पुर्वी किनारे पर प्रशानत महा सागर में सुपर एक्टिव है बड़ा सवाल है कि पूरब से लेकर पश्शिम तक और उत्तर से लेकर दक्षिन तक अपनी नोसेना को अलर्ट मोट मिलाकर रूस क्या संदेश देना चाहता है खासकर उत्तर में अपने युद्धपोतों से मिसाइल बरसा कर क्या रूस अमेरिका को चेतावरी देने की कोशश में है यही वज़य है कि प्रशानत बेड़े के साथ साथ रूस का उत्री बेड़ा भी सूपर एक्टिव है टेक्टिकल नुकलियर हत्यारों से लैस युद्धपोत और पंडूवियों को रूस ने आर्कटिक सागर और बाल्टिक सागर में एक साथ उतार दिया है आर्किटिक सागर और बाल्टिक सागर में टेक्टिकल नुकलियर हत्यारों की मौजूदगी को नैटो देशों के लिए एक गंभीर खतरा बताया गया है जेनमार्क, स्वीडन, फिल्लेंड, एस्टोनिया, लात्विया, लिथुआनिया, पोलेंड और जर्मनी की सिमा बाल्टिक सागर से जुड़ी हुई है वही आर्किटिक सागर में परमानु हत्यारों से लैस, युद्धपोत और पंडुबियों से सीधा खतरा नौर्वे, स्वीडन, फिल्लेंड और अमेरिका तक को है दावा किया गया है कि रूस की नौसेना ने अपने युद्धपोत एड्मिरल गोशको को परमानु हत्यारों से लैस करके आर्किटिक सागर में उतार दिया है दरसल आर्किटिक शेत्र की जिम्यदारी रूस के उतरी बेड़े के पास है नौर्वे के खुफिया एजेंसी का दावा है कि रूस ने परमानु युद्ध के सिक्रेट प्लैन को समंदर में आगे बढ़ा दिया है नौर्वे के इंटेलिजन्स सर्विस ने अपनी सलाना खुफिया रिपोर्ट में कहा है कि रूस की नौस सेना के उतरी बेड़े में युद्ध पोतों को टेक्टिकल नुकलियर हत्यारों से लैस किया गया है रिपोर्ट में जहाजों पर लगाए गए परमानु हत्यारों के बारे में बताया गया है रिपोर्ट में दावा किया गया है कि 30 साल में ये पहली बार है जब रूस का बेड़ा परमाणू हत्यारों के साथ समंदर में उत्रा है अमेरिका और रूस की बरसो पुरानी जानी दुश्मनी को यूकरेनी युद्ध ने नई धार दे दी है रही सही कसर फिल लेंड को नैटो में मिला कर अमेरिका ने पूरा कर दिया यही वज़ा है कि रूस ने आर्किटिक सागर के साथ साथ अमेरिका के वर्चस्वाले प्रशांत महासागर में शक्ति प्रदर्शन पर उतर आया है रूस के प्रशांत बेडे में 46 युद्ध पोत हैं प्रशांत बेडे में युद्ध पोतों में एंटी सम्मरीन मिसाइल शिप भी हैं और एमफिबियस युद्ध पोत भी साथ ही साथ रूस के प्रशांत बेडे में 24 से 26 पंडूबियां है प्रशांत बेडे के युद्धा भ्यास का मकसद दुश्मन के मिसाइल और हवाई हमलों से रूस को सुरक्षित करना है जिसके लिए रूस की नेवी दुश्मन के पंडूबियों को पता लगा कर उन्हें समंदर के अंदर ही तबाह करने का युद्धा भ्यास कर रही है फेडेरेशन आफ अमेरिकन साइंटिस्ट की एक हालिया रिपोर्ट बताती है के फिल्लेंड के पास मौझूद कोला प्रायोदीप में भी रूस ने पंडूबियों पर तैनाद 350 परमाडू बम लगा रखे हैं सभी परमाडू बम 150 किलो टन की ताकत के हैं यानि कोला प्रायोदीप में मौझूद रूस के एक परमाडू बम हिरोश्मा पर गिरे बम से 10 गुनाधिक शक्तिशाली है फिल्लेंड के नैटों में शामिल होने के बाद अब दावा किया जा रहा है कि पुतिन ने नैटों से भिडने की पूरी तैयारी कर ली है कोला प्रायोदीप में रूस ने बड़े पैमाने पर परमाडू हत्यार जमा कर रखे हैं कोला प्रायोदीप का एक छोटा सा इलागा रूस की परमाडू मिसाल से लाइस सम्मरिट का पावरफुल सेंटर है यहीं से आर्गटिक के गष्ट भी की जाती है रूस की ये तैयारिया बता रही है कि उप्रायन युद्ध अभी खक भी नहीं हुआ रूस को मनमाफिक जीत भी नहीं मिली उससे पहले ही पुतिल युद्ध के कई मोची एक साथ खोले की तैयारी में है वैवाया त्रिवोगा पॉंटिक से इजोर कोई रूस बेलारूस की सेना को इसकंदर बलिस्टिक मिसाइल की चेनिंग दे चुका है इस ट्रेनिंग का मतलब है कि बेलारूस के सेनी का पुतिन की परमालू मिसाइल को फायर करना से गये है और अब रूस का परमालू बम ही बेलारूस पहुँच गया है अब ऐसे में आउडर पुतिन का होगा या फिर बेलारूस के राष्टपती अलेक्सेंडर लुकाशेंको का ये बड़ा सवाल है लेकिन अगर मिसाइल बेलारूस में है तो इस पर लुकाशेंको के आउडर से कौन इनकार करेगा अमेरिका के राश्ट्रपती को क्या डर सता रहा है? वाइट हाउस में खौफ का क्यूं प्रसारण हो रहा है? वाइट हाउस के टीवी स्क्रीन पर बाइडन को क्या दिखाया जा रहा है? बाइडन को ये क्यूं दिखाया जा रहा है? क्या अमेरिका पर कोई बड़ा खत्रा आने वाला है क्या अमेरिका पर हमला होने वाला है आखिर दुनिया के सबसे बड़ी सुपर पावर के प्रेजिडेंट यू डरे हुए बाइडन के सपने में किस बटन के डरावने सपने आ रहे है जवाब है बाइडन को डर है कि पुतिन परमाणू हत्यारों का इस्तिमाल करने वाले है बाइडन का कहना है कि पुतिन के परमाणू हत्यारों के इस्तिमाल का खत्रा वास्तविक है परमाणू युद्ध को लेकर पुतिन क्या सोचते हैं यहों की धमकियों से साफ हो जाता है पुतिन साफ साफ शब्दों में नेटो देश को चिता चुके हैं युक्रेन को जितनी लंबी दूरी की मिसाइले मिलेंगी रूस खत्रे को अपनी सीमा से उतना ही दूर कर देगा रूस ने युक्रेन के उत्तर में बेलारूस में परमानु हत्यार उतार दिया है रूस परमाणू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ युक्रेन के पूर्व में खुद बैठा है वहीं युक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी पुतिन की परमाणू पंडुप्या तैनात है और उनके उत्तर पश्चिम में पोलन के पास रूस के किलिनिन ग्राथ में भी परमाणू हत्यार मौझूद है पश्चिमी मीडिया के दावों को माने तो अमेरिका के राश्चपती बाइडन को दर सताने लगा है कि पुतिन कभी भी परमाणू हमला कर सकते हैं इसलिए पुतिन ने पढ़ोसी देश बेलरूस में परमाणू हत्यारों को तैनात कि आएगा ताकि वो आसानी से योरप के किसी भी देश में पर्माणू हमला कर सके पुतिन का बढ़ा पर्माणू फिवर पुतिन की सेना हत्यारों की कमी से जूज रही है और वो युक्रेन के कई लाकों से पीछे हट रही है जिससे वौकलाए पुतिन युद्ध खतम करने के लिए युक्रेन पर पर्माणू हमला कर सकते हैं पर्माणू हमले का विकल्प नमबर एक पर्माणू हमले का विकल्प नमबर दू पर्माणू हमले का विकल्प नमबर तीन पर्माणू हमले का विकल्प नमबर चार पर्माणू हमले के इन चार विकल्प में से किसी भी एक विकल्प का इस्तिमाल हुआ तो वो होगा जिसे देखकर पूरी दुनिया दहल जाएगी अगर न्यूक्लियर वार का नमबर आया तो दुनिया की तस्मीर पूरी तरह से बदल जाएगी पर्माणू बम दुनिया के जिस हिस्से पर गिरेगा वो वीरान हो जाएगा वहाँ की धर्ती बंजर हो जाएगी उस पर्माणू युद के आगे युक्रेन युद के ये धमाके भी बहुत छोटे साबित होंगे ऐसा एक भी दिन नहीं है जब अमेरिका के वाइट हाउस में न्यूक्लियर बम पर सीक्रिट मीटिंग नहीं होती एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरता जब बाइडन प्रशासन अपने अटम बम वाले दुश्मनों पर मन्थन नहीं करता बाइडन के ऑफिस में रूस के राष्टपती पुतिन की रणनीती पर चर्चा तो होती है पश्चिमी मीडिया की एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अगर पुतिन परमानू युद्ध करेंगे तो उसे तीन चरण में अन्जाम देंगे पुतिन के परमानू युद्ध का स्टेप वन परमानू परिक्षन युक्रेन को डराने के लिए पुतिन सबसे पहले वो करेंगे जो रूस ने पिछले 33 साल में नहीं किया है परमानू परिक्षन परमाणू विज्ञानिकों का कहना है कि फुतिन यूक्रेन की सेना में खौफ भणने के लिए एक बार फिर निूकलियर टेस्ट कर सकते हैं रूस ने अपना पहला परमाणू परिक्षन 29 अगस्त 1990 को किया था रूस ने आखरी बार 24 अक्तूबर 1990 को निूकलियर टेस्ट किया था रूस ने अब तक कुल 715 परमाणू परिक्षन किये हैं जिन में 496 अंडर्ग्राउंड रहे हैं परमाणू परिक्षन करने वाला रूस दुनिया का दूसरा देश बना था जानकारों का मानना है कि पुतिन दुनिया को दिखाने के लिए एक बार फिर परमाणू परिक्षन के तौर पर नया धमाका कर सकते हैं हैं कि दुनियामे अब तक 1969 परमाणू परिक्षन हुए है इन में सबसे अधिक 2030 परमाणू परिक्षन अमेरिका ने किए 715 न्यूक्लिय टेस्ट करने वाला रूस दुनिया का दूसरा सबसे अधिक परमाणू परिक्षन करने वाला देश है दावा किया जा रहा है कि युक्रेन युद्ध के दोरान पश्चिमी देशों पर दबाव बनाने के लिए रूस एक बार फिर न्यूक्लिय टेस्ट कर सकता है अगर रूस का ये दाव काम कर गया और जेलन्स की हत्यार रखने को मान गए तो ठीक नहीं तो रूस परमानु युद्ध के दूसरे स्टेप की ओर बढ़ जाएगा पुतिन के परमानु युद्ध का स्टेप टू टैक्टिकल न्यूक्लियर बम यूक्रेन युद में पुतिन की सेना अपने टैक्टिकल नूकलियर हत्यारों का इस्तिमाल कर सकती है टैक्टिकल नूकलियर हत्यार छोटे परमानू बम होते हैं जो बड़े परमानू बम के मुकाबले कम दाइरे में रेडियेशन पहलाते हैं लेकिन एक सच ये भी है कि टैक्टिकल न्यूक्लियर बम जहां गिरेगा वहाँ विद्वन्स बड़े परमानू बम की तरह ही करेगा ठीक वैसे ही आग बरसेगी, ठीक वैसे ही रेडियेशन फैलेगा लेकिन बड़े परमानू बम के मुकाबले टैक्टिकल न्यूकलियर बम की रेंज कम होगी रूस के पास करीब 2000 टैक्टिकल न्यूकलियर बम है सबसे छोटे टैक्टिकल न्यूकलियर बम की भी शमता एक किलो टन या उससे भी कम है जो एक हजार टन विस्पोटक TNT के बराबर तबाहिलाएगा दावा किया जा रहा है कि रूस इसलिए भी टैक्टिकल न्यूक्लियर बम को खोणने का फैसला ले सकता है क्योंकि उनका ये कदम एक तरफ यूक्रेन की हिम्मत को तोड़ देगा तो वहीं दूसरी तरफ अमेरिका तक भी सीधा और कड़ा संदेश पहुँच जाएगा लेकिन अगर इतने पर भी यूक्रेन नहीं माना युद ही ढाना तो फिर पुतिन परमानु युद के आखरी स्टेप की ओर बढ़ जाएंगे पुतिन के परमानु युद का स्टेप तीन परमानु बम से हमला रूस का परमानु बम युक्रेन के जिस हिस्से पर गिरेगा वो विरान हो जाएगा वहां की धरती बंजर हो जाएगी आस्मान काली हो जाएगी यहां तक की सूरज की किरणे धरती पर नहीं पहुँच पाएगी अगर पुतिन युक्रेन पर बड़े परमानु बम से हमला करते हैं तो ये जंग कीव और मौस्खों तक ही सिमित नहीं रहेगी युक्रेन तो तबा होगा ही परमानु हमले की आच नेटो देशों तक पहुचेगी परमानु हमले के जवाब में नेटो को आक्शन में आना होगा ऐसे में परमानु युद्ध में कूदना अमेरिका की मजबूरी बन जाएगी जिसका सीधा मतलब होगा तीसरा विश्विद एक सच ये भी है कि रूस के पास दुनिया का सबसे शक्तिशाली आटम बम है ऐसा बम जिसका तोड़ दुनिया के किसी भी देश के पास नहीं है पुतिन के इस परमानु बम का नाम है जार बम जार नाम का ये रूस का हाइड्रोजन बम है इसे दुनिया का सबसे बड़ा परमानु बम माना जाता है जार रूस के राजाओं की उपादी रही है इसलिए इससे जार बम नाम दिया गया और इस बम को परमानु बमों के महराजा की तरह पेश किया गया कहते हैं कि अगर रूस का जार बम गिरा तो धर्ती का जर्रा जर्रा ठरा जाएगा यह हाइडरोजन बम अगर अपनी पूरी ताकत के साथ भड़ गया तो पूरी दुनिया का खात्मा कर सकता है रूस ने इस बम को 1961 में बनाया था लेकिन इसके टेस्ट का वीडियो रूस ने साथ बरस बाद दुनिया को दिखाया ये वही वीडियो है जार बम इतना बड़ा था कि इसके लिए खास लडाको जहाज बनाया गया परमाणु हत्यार खास कर परमाणु मिसाईले लडाको जहाजों में रखے जाती हैं लेकिन जार बम इतना बड़ा था कि उसे विमान से पैरशूट के जरीये लड़का कर रखा गया था 30 अक्तुबर 1961 को जार बम का टेस्ट किया गया लडाकु जहाज टोपोलॉव 95 ने अरीब 10 किलोमीटर की उचाई से पैराशूट से जार बम को नुवाया जैमलिया दूइट पर गिराया ताके विस्पोट से पहले गिराने वाला और तस्वीरे ले रहा विमान सुरक्षित दूरी तक पहुँच जाएं रूस के मताविक दोनों विमान 50 किलोमीटर दूर ही पहुँचे थे कि भेंकर विस्पोट हुआ विस्पोट इतना भेंकर था जिप पूरी दुनिया दहल हुई दावा किया जाता है कि अमेरिका के लिटल बॉई परमानु बम से 3333 गुना शक्तिशाली है रूस का जार बम रूस का जार बम अमेरिका के लिटल बॉई और फैट मैन जैसा ही है लेकिन उन से बहुत बड़ा है और पल भर में बड़े से बड़े शहर को खाक कर सकता है जापान के हिरोशिमा शहर पर गिराए गए परमानु बम लिटल बॉई 14 किलो टन ताकत वाला था जबकि नागसाकी पर गिराए गए फैट मैन जिसने लाखों लोगों की जान पल भर में ले ली उसकी ताकत थी 18 किलो टन वहीं अमेरिका के सबसे शक्तिशाली परमानु बम V83 की पावर 1.2 मेगा टन की है वहीं रूस के जार बम की ताकत 50 से 58 मेगा टन है यानि अमेरिका के सबसे बड़े परमानु बम से खरीब 48 गुना अधिक शक्तिशाली यहीं वज़ा है कि रूस ने जार बम का परिक्षन आक्टिक समुद्र में नुवाया जैमलिया के उपर बर्त में गिराया था ताकि किसी भी तरह की आबादी से धमाके वाली जगा सैक्डो हजारों किलुमिटर तूरू कहा जाता है कि रूस ने जिस इलाके में दुनिया के सबसे शक्तिशाली बम का परिक्षन किया वो इलाका धमाके के बाद पूरी तरहां से बदल गया दुनिया ने उस वक्ट जापान में पर्मानु वम की तबाही भी देख ली थी लेकिन रूस ने इस परिक्षन से साबित कर दिया कि दोबारा कभी पर्मानु युद्ध छिड़ा तो दुनिया से मानपता का खात्मा भी हो सकता है यही वज़ा है कि पर्मानु युद्ध की आशंका से अमेरिका के राश्चपती खौफ में है इसी वज़ा से बाइडन ने दुनिया को चेताया है कि पुतिन पर्मानु हतियार लॉंच कर सकते हैं युक्रेन युद्ध पर बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है युक्रेन की सेना पूरी ताकत के साथ काउंटर अटाक में लगी है युक्रेन ने दावा ये किया है कि उसने अब कई इलाकों पर कबजे की रणनीती अपना ली है इसके साथ ही रूस की सेना का कबजा भी लगतार जारी है जापूरीजिया के पास एक इलाका है जहां पर कबजा किया गया है इसके साथ ही जापूरीजिया इलाके में मिली जीत को युक्रेन बहुत बड़ी जीत करार दे रहा है जापुरीजिया इलाके में यूक्रेन को मिली जीत इसलिए भी जादा बड़ी हो जाती है क्योंकि जापुरीजिया में यूरोप का सबसे बड़ा न्यूक्लिया पावर प्लांट है और इस न्यूक्लिया पावर प्लांट पर रूस का कब्सा है वही रूस ने बेलरूस में परमाणू खत्यार उतार दिया है वही नाचो रूस के परमाणू युद्ध के काट खोजने में लगा हुआ है पुद्धिन का बड़ा परमाणू फीवर नैटो कैंप में फैला फीवर पुद्धिन के परमाणू बुखार को तोड़ने के लिए क्या करेगा नैचो कैसे टूटेगा पुद्धिन का परमाणू बुखार क्या रूस के खिलाफ अमेरिका लेने वाला है नियूकिलियर एक्शन ये सवाल इसलिए खड़े हो गए हैं क्योंकि रूस ने ले लिया है सबसे बड़ा रिस्क तीसरे विश्व युद्ध को कर दिया है फिक्स तैयारी देख पेंटागॉन हुआ परेशान विजन हुआ हैरान नैचो देशों में खल्बली दुनिया परमाणू युद्ध के खौप से जरी अब मुश्किल है पुतिन को मनाना बन गया नया ठीकाना शुरू हुआ परमाणू बंपो लगाना बेलार उस पहुच गया एचंप परमाणू बंक नये सेंटर से नैचो हुआ बेदम क्या थीसरे वेशो युद का एपी सेंचर फेलारूस परने वाला है क्या रूस और नैटो के बीच युद बेलारूस की धर्ती पर होने वाला है क्या महीनों से परमाणू हत्यारों की धमकी देते आ रहे पुतिन अब वाकई उन्हें चलाने के मुड़ में लग रहे है रूस नहीं उक्रेन के उत्तर में बेलारूस में परमाणू हत्यार उतार दिया है रूस परमाणू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ ही उक्रेन के पुर्म में खुद बैचा है वही उक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी पुदिर की परमाणू पंटूविया तैना थी वही इसके उत्तरपश्रिम में पोलेंड के पास रूस के कलिन रात में भी परमाणू हत्यार मुझूद है 1991 में सोवियत संग के पतन के बाद ऐसा पहली बार हुआ है जब रूस का परमाणू बम रूस से बाहर पहुच रहे है ऐसा पहली बार है जब दुनिया भर में सबसे अधिक परमाणू बम रखने वाले देश ने अपने बॉर्डर के बाहर परमाणू हत्यारों की तैनाती की है बेलारूस में रूस की मिसाईले तनी हुई है बेलारूस में रूस के लड़ाकों विवान गरज रहे है बेलारूस में रूस के टैंक तोड़ रहे है बेलारूस में रूस के सैनिक मोर्चा बनाकर जटे हुए है बेलारूस में रूसी मिसाईलों की तैनाती से नैटो में पहले से ही खलबली बची थी अब बेलारूस में रूस के परमाणू हत्यार भी फिट हो गए है बेला रूस में परमालू बम फिट करने के कदम को नैटो देश क्यों पुतिन का परमालू फीवर करार दे रहे हैं इसे आगे बताएंगे लेकिर रूस के पहले ये देख लीजे कि रूस की किस परमालू तयारी ने नैटो को डरा रखा है एक, दो, तीर, चार, 40 सेकंड में चार हमले, चारों दिशाओं में चार छिकाने दहले पुतीन हुए कुरुत, समंदर में रूस का परमाणू युत नैजो हुआ हलकान, अमेरिका परेशान, भिटेन का मिट सकता है नामू निशान दीन में समंदर के अंदर से परमाणू हमला रात के अंधिरे में समंदर से परमाणू हमला ये रूस का परमाणू युद्धा भ्यास है, ये नैचो को डराने का पुतिन का प्रयास है, जेलेंस्की इसे देख अताश है पाल्टिक देश रन होनी के खतरे से उदास है, आखिर रूस के इस परमाणू युद्धा भ्यास में क्या खास है इसे युद्धा भ्यास को रूस अपने लड़ा को श्रमता का विस्तार करार दिया है इसे युद्धा भ्यास में रूस के उतरी बेड़े के पंडूवी रोधी युद्ध जहाजों ने हिस्सा लिया ना सिर्फ हिस्सा लिया बलकि एक काल्पनिक दुश्मन की पंडूवियों को समंदर के अंदर ही जुवो दिया पहला हमला दूसरा हमला तीसरा हमला चौधा हमला पांचवा हमला यह हमले तो कुछ भी नहीं है रूस के युद्ध पोतों ने जलजला ला दिया है रूस समंदर को निकलियर वार का एपी सेंटर बनाने की तैयारी में है समंदर में परमाडू बम का जाल बिछा कर रूस नैटों को निशाना बनाने की तैयारी में है रूस ने अपनी नौसीना के चारो भेडों को हाई अलर्ट पर रख दिया है रूस के चारो भेड़े के युद्ध पोद मोर्चा पर तटे हाई अलर्ट पर रूस की परमाडू पंडू भीयां समंदर में निकुलियर बॉमर की गर्जना समंदर के रास्ते परमालू बम गिराने का अप्ध्यास रूस के राष्टपती व्लादीमिर पुती ने उतरी बेड़े को सुपर अलर्ट मोड में रखा है पैसिफिक फिलिट को सचिक परमालू हमलों के लिए अपनी तैयारियों को परखने का काम सौपा है उत्तर और परशान्थ के बेड़े की मारक श्रमता को सोवियत दौर सेही जवावी हमलों में मौस्कों के मुख्यार के रूप में देखा गया है इस बेड़े का इस्तिमाल रूस जवावी हमले के लिए करता आया है रूस की नौसेना काला सागर में यूक्रेन पर नजर गड़ाए हुए है हाल ही में नैटो में शामिल हुए फिल लेंड के रास्ते आने वाले खतोरों से निपटने के लिए रूस के युधपोत बाल्टिक सागर में डटे हुए है नैटो की हरकतों का जवाब देने के लिए रूस ने अपनी नैवी को आर्किटिक सागर में भी उतार रखा है रूस का प्रशान्त बेड़ा भी रूस के पुर्वी किनारे पर प्रशान्त महा सागर में सुपर एक्टिव है बड़ा सवाल है कि पूरब से लेकर पश्रिम तक और उत्तर से लेकर दक्षिन तक अपनी नोसेना को अलर्ट मोट मिलाकर रूस क्या संदेश देना चाहता है खासकर उत्तर में अपने युद्धपोतों से मिसाइल बरसा कर क्या रूस अमेरिका को चेतावरी देने की कोशश में है यही वज़य है कि परशान्त बेड़े के साथ साथ रूस का उत्री बेड़ा भी सूपर एक्टिव है चेक्टिकल निउकलियर हत्यारों से लेश द्धपोतों और पंडोवियों को रूस ने आर्क पोलेंड और जरमनी की सिमा बाल्टिक्सागर से जुड़ी हुई है वही आर्किटिक सागर में परमालू हत्यारों से लैस युद्धपोत और पंडुबियों से सीधा खत्रा नौर्वे, स्वेडन, फिल्लेंड और अमेरिका तक को है दावा किया गया है कि रूस की नौसेना ने अपने युद्धपोत एड्मिरल गोशको को परमालू हत्यारों से लैस करके आर्किटिक सागर में उतार दिया है दरसल आर्किटिक शेत्र की जिम्यदारी रूस के उतरी बेड़े के पास है नौर्वे के खुफिया एजेंसी का दावा है कि रूस ने परमालू युद्ध के सिक्रेट प्लैन को समंदर में आगे बढ़ा दिया है नौर्वे के इंटेलिजन्स सर्विस ने अपनी सलाना खुफिया रिपोर्ट में कहा है कि रूस की नौस सेना के उतरी बेड़े में युद्ध फोतों को टेक्टिकल नुकलियर हत्यारों से लैस किया गया है रिपोर्ट में जहाजों पर लगाए गए परमालू हत्यारों के बारे में बताया गया है रिपोर्ट में दावा किया गया है कि 30 साल में ये पहली बार है जब रूस का बेड़ा परवालू हत्यारों के साथ समंदर में उत्रा है अमेरिका और रूस की बरसो पुरानी जानी दुश्मनी को युक्रेनी युद्ध ने नई धार दे दी है रही सही कसर फिल लेंड को नैटो में मिला कर अमेरिका ने पूरा कर दिया यही वज़ा है कि रूस ने आर्कटिक सागर के साथ साथ अमेरिका के वर्चस्वाले प्रशांत महसागर में शक्ती प्रदर्शन पर उतर आया है रूस के प्रशांत बेड़े में 46 युद्ध पोत हैं प्रशांत बेड़े में युद्ध पोतों में एंटी सम्मरीन मिसाइल शिप भी हैं और एमफेबियस युद्ध पोत भी साथ ही साथ रूस के प्रशांत बेड़े में 24 से 26 पंडूबियां है प्रशान्त बेड़े के युद्धा भ्यास का मकसद दुश्मन के मिसाइल और हवाई हमलों से रूस को सुरक्षित करना है जिसके लिए रूस की नेवी दुश्मन के पंडूबियों को पता लगा कर उन्हें समंदर के अंदर ही तबाह करने का युद्धा भ्यास कर रही है परमाडू बम लगा रखे हैं सभी परमाडू बम 150 किलो टन की ताकत के हैं यानि कोला प्रायवदीब में मवजूद रूस के एक परमाडू बम हिरोश्मा पर गिरे बम से 10 गुनाधिक शक्तिशाली है फिललेंड के नेटों में शामिल होने के बाद अब दावा किया जा रहा है कि पुति ने नेटों से भिडने की पूरी तैयारी कर ली है पोला प्रायवदीब में रूस ने बड़े पेमाने पर परमाडू हत्यार जमा कर रखे हैं पोला प्रायवदीब का एक छोटा सा इलाका रूस की परमाडू मिसाइल सेलाई सम्मरिट का पावरफुल सेंटर है यहीं से आर्गटिक के गष्ट भी की जाती है रूस की ये तैयारिया बता रही है कि उप्रेन युद्ध अभी खत भी नहीं हुआ रूस को मनमाफिक जीत भी नहीं मिली उससे पहले ही पुतिर युद्ध के कई मोची एक साथ खोले की तैयारी में है रूस बेलारूस की सेना को इसकंदर बलिस्टिक मिसाइल की चेरिंग दे चुका है इस ट्रेनी का मतलब है कि बेलारूस के सेनी का पुतिर की परमालू मिसाइल को फायर करना से गए है और अब रूस का परमालू बम ही बेलारूस पहुँच गया है अब ऐसे में ओर्डर पुतिन का होगा या फिर बेलारूस के राष्टपती अलेक्सेंडर लुकाश्रेंको का ये बड़ा सवाल है लेकिन अगर मिसाइल बेलारूस में है तो इस पर लुकाश्रेंको के ओर्डर से कौन इंकार करेगा अमेरिका के राश्टपती को क्या डर सता रहा है वाइट हाउस में खौफ का क्यूं प्रसारण हो रहा है वाइट हाउस के टीवी स्क्रीन पर बाइडन को क्या दिखाया जा रहा है बाइडन को ये क्यूं दिखाया जा रहा है क्या अमेरिका पर कोई बड़ा खत्रा आने वाला है क्या अमेरिका पर हमला होने वाला है आखिर दुनिया के सबसे बड़ी सुपर पावर के प्रेजिडेंट यू डरे हुए है बाइडन के सपने में किस बटन के डरावने सपने आ रहे है जवाब है बाइडन को डर है कि पुतिन परमानू हत्यारों का इस्तिमाल करने वाले है बाइडन का कहना है कि पुतिन के परमानू हत्यारों के इस्तिमाल का खत्रा वास्तविक है परमानू युद्ध को लेकर पुतिन क्या सोचते हैं यहों की धमकियों से साफ हो जाता है पुतिन साफ साफ शब्दों में नेटो देश को चिता चुके हैं युक्रेन को जितनी लंबी दूरी की मिसाइले मिलेंगी रूस खत्रे को अपनी सीमा से उतना ही दूर कर देगा रूस ने युक्रेन के उत्तर में बेलारूस में परमानु हत्यार उतार दिया है रूस परमाणू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ युक्रेन के पूर्व में खुद बैठा है वहीं युक्रेन के दक्षण में काला सागर में भी कुतिन की परमाणू पंडुप्या तैना थे और उनके उत्तर पश्चिम में पोलेंड के पास रूस के किलिनिन ग्राथ में भी परमाणू हत्यार मौजूद है पश्चिमी मीडिया के दावों को माने तो अमेरिका के राष्टपती बाइडन को डर सताने लगा है कि पुतिन कभी भी परमाणू हमला कर सकते हैं इसलिए पुतिन ने पडोसी देश बेलरूस में परमाणू हत्यारों को तैनात किया है ताकि वो आसानी से योरप के किसी भी देश पर परमाणू हमला कर सके पुतिन का बढ़ा परमाणू फिवर पश्चिमी मीडिया के मताबिक बाइडन को लगता है कि पुतिन की सेना हत्यारों की कमी से जूज रही है और वो युक्रेन के कई लाकों से पीछे हट रही है जिससे बौकलाए पुतिन युद खतम करने के लिए युक्रेन पर परमाणू हमला कर सकते हैं परमाणू हमले का विकल्प नम्बर एक परमाणू हमले का विकल्प नम्बर थू परमाणू हमले का विकल्प नम्बर तीर परमाणू हमले का विकल्प नम्बर चार परमाणू हमले के इन चार विकल्प में से किसी भी एक विकल्प का इस्तिमाल हुआ तो वो होगा जिसे देखकर पूरी दुनिया दहल जाएगी अगर न्यूक्लियर वार का नम्बर आया तो दुनिया की तस्वीर पूरी तरह से बदल जाएगी परमाणू बम दुनिया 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 दुनिया